हेलो स्टूडेंट, मैं दीक्षा, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। GS Pointer सीरीज को चलाया जा रहा है जो कि घटना चक्र पुनरावलोकन का एक सार के रूप में है, जिसमें वो प्रत्येक सब्जेक्ट के हिसाब से आता है, जैसे कि सब्जेक्ट आपके दिए गए हैं और इसमें आपका एक बिंदुवार संकलन दिया गया है जो कि तथ्यात्मक तौर पर है, जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये जो आज का हमारा टॉपिक है वह पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी का है। इसके अंतर्गत देखते हैं कि कौन-कौन से टॉपिक आते हैं। टॉपिक के अंतर्गत हमारा पहला आज का टॉपिक रहेगा इसके अंतर्गत कि पर्यावरण एवं सतत विकास, दूसरा आता है पारिस्थितिकी, तीसरा आता है जैव विविधता, चौथा आता है हरित गृह एवं जलवायु परिवर्तन, पांचवा आता है ओजोन परत क्षरण, छठा टॉपिक आता है वन एवं वन्यजीव, सातवां आता है अभ्यारण्य एवं जैव मंडल रिजर्व, आठवां आता है वैकल्पिक ऊर्जा, नौवां प्रदूषण, दसवां जल संरक्षण और इसके अंतर्गत विविध के टॉपिक रहेंगे। तो इसके मेजर टॉपिक आपके ग्यारह टॉपिक हैं। ग्यारह टॉपिक में आपका संपूर्ण पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी को कंप्लीट किया जाएगा, जो कि आपके एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। इस सीरीज से आपके जो बहुत सारे एग्जाम आने वाले हैं, जैसे कि अभी हाल ही में R O A R O, U P R O A R O, फिर U P P S C, M P P S C, U P S C और भी अन्य exam, state P S C exam, Bihar P S C और वनडे एग्जाम, जितने भी एग्जाम हैं इनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे, क्योंकि पर्यावरण और पारिस्थितिकी का एक तो ऐसा टॉपिक है जिससे प्रत्येक एग्जाम में पूछे जाते हैं। और ये जो आपके मेजर जीएस के टॉपिक हुए, जैसे भारतीय इतिहास, भारतीय भूगोल, भारतीय राज व्यवस्था, सामान्य विज्ञान, आर्थिक एवं सामाजिक विकास, इन सभी से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आज का जो टॉपिक है पर्यावरण पारिस्थितिकी है। चलिए तो शुरू करते हैं इस टॉपिक के बारे में, जिसके अंतर्गत हमारा पहला क्वेश्चन आता है पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी के अंतर्गत पहला आता है इसमें कि सतत विकास लक्ष्य दो हज़ार बाईस के सूचकांक का भारत का स्थान है, ये तो एक सौ इक्कीसवां स्थान है। सतत विकास लक्ष्य दो हज़ार इक्कीस के सूचकांक में भारत का स्थान एक सौ बीसवां है। जलमंडल, स्थलमंडल, जैवमंडल जीवों में से पृथ्वी का सर्वाधिक बृहद पारिस्थितिकी तंत्र कौन सा है? इसका जैवमंडल है। नेक्स्ट आता है कि नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल या एनजीटी की भारत सरकार द्वारा स्थापना की गई थी वर्ष दो हज़ार दस में। पर्यावरण से क्या अभिप्राय है? पर्यावरण भूमि, जल, वायु, पौधों तथा पशुओं की प्राकृतिक दुनिया जो इनके चारों ओर अस्तित्व में है, उन संपूर्ण दशाओं का योग जो व्यक्ति को एक समय बिंदु पर घेरे हुए होती है। भौतिक, जैवीय एवं सांस्कृतिक तत्वों की अंतःक्रियात्मक व्यवस्था जो कि अंतः संबंधित होती है, उसे पर्यावरण कहा जाता है। फिर आता है आपका पृथ्वी पर पाए जाने वाले भूमि, जल, वायु, पेड़ पौधों, जीव जंतुओं का वह समूह जो हमारे चारों ओर हो, उसे सामूहिक रूप से क्या कहा जाता है? पर्यावरण कहा जाता है। नेक्स्ट आता है पर्यावरण किसी जीव के चारों ओर तरफ घिरे भौतिक और जैविक दशाएं एवं उनके साथ अंतःक्रिया को सम्मिलित करता है। यह किसमें दिया गया? पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी की परिभाषा के अनुसार दिया गया। नेक्स्ट आता है कि पर्यावरण सुरक्षा से संबंध नहीं है गरीबी कम करने का। भारत में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम पारित हुआ है वर्ष उन्नीस सौ छियासी में। पर्यावरण बनता है जैव घटकों, भू आकृतिक घटकों एवं अजैव घटकों से। नेक्स्ट आता है कि पर्यावरण के कुछ कारक जिनमें संसाधन के रूप में कार्य करते हैं और कुछ कारक जो होते हैं वह कार्य करते हैं नियंत्रक के रूप में। धारणीय विकास के उपयोग के संदर्भ में अंतर पीढ़ीगत संवेदनशीलता इनका विषय है प्राकृतिक संसाधन। फिर आता है एनजीटी का पूर्ण नाम क्या है? नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल। कथन और कारण दिए गए हैं, जिसमें कथन दिया गया है कि सतत विकास मानव समाज के कल्याण हेतु महत्वपूर्ण है और कारण आता है कि सतत विकास से अभिप्राय ऐसे विकास से है जो भावी पीढ़ियों की जरूरतें पूरी करने की योग्यता को प्रभावित किए बिना वर्तमान समय की आवश्यकता पूरी करे। तो इसमें आपका कथन और कारण दोनों सही है, जो कि एक दूसरे की व्याख्या भी करता है। नेक्स्ट आता है कि विकास की वह अवस्था जिसके तहत वर्तमान की आवश्यकताओं के साथ साथ भविष्य की आवश्यकताओं को भी ध्यान में रखा जाता है, वह आपका धारणीय विकास है। नीति आयोग द्वारा जारी सतत विकास लक्ष्य इंडिया सूचकांक 2020-21 के अनुसार प्रथम स्थान पर आपका केरल राज्य है। वर्ष 2002 में जोहान्सबर्ग में आयोजित पृथ्वी सम्मेलन का मुख्य मुद्दा क्या था? सतत विकास। इसमें आपको जो सतत विकास लक्ष्य वो दिए गए हैं, जैसे सतत विकास जो दस है वो आपको असमानताओं में कमी के संदर्भ में है। सतत विकास जो तेरह है वह जलवायु कार्रवाई, सतत विकास चौदह जल में जीवन और पंद्रह जो है वह स्थल पर जीवन के संदर्भ में है। इसके अब आता है कि आपका संयुक्त राष्ट्र ने सतत विकास लक्ष्यों का निर्धारण किया है, वो कुल कितने हैं? वह आपके सत्रह आते हैं। सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने की प्रगति की दिशा में विभिन्न देशों द्वारा किए गए प्रयासों को जानने हेतु निर्माण किया गया सस्टेनेबल डेवलपमेंट इंडेक्स का। नेक्स्ट आता है कि प्राकृतिक संसाधनों का वर्तमान पीढ़ी द्वारा इस प्रकार से उपयोग किया जाए कि प्राकृतिक संसाधनों का न्यूनतम क्षरण हो, यह विकास कहलाता है, सतत विकास का एक प्रकार। नेक्स्ट आता है लैंगिक समानता, अंतरिक्ष अनुसंधान। लैंगिक समानता, अंतरिक्ष अनुसंधान, शून्य भूख, अच्छा स्वास्थ्य एवं भलाई में से यह सतत विकास लक्ष्य नहीं है जिसे वर्ष 2030 तक प्राप्त करने का लक्ष्य रखा गया है। वह एक आपका अंतरिक्ष अनुसंधान है। नेक्स्ट आता है विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है पाँच जून को। देश की प्राकृतिक पूंजी में सम्मिलित किए जाते हैं वन, जल एवं खनिज। वे संसाधन जो हमें प्रकृति द्वारा प्रदत्त होते हैं उन्हें प्राकृतिक पूंजी या प्राकृतिक संसाधन कहा जाता है। वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में आयोजित किया गया था, किसको आयोजित किया गया? स्टॉकहोम अंतर्राष्ट्रीय शिखर सम्मेलन को। नेक्स्ट आता है कि सौर विकिरण की महत्वपूर्ण भूमिका है जल चक्र में। वर्षा की मात्रा निर्भर करती है वायुमंडल में नमी पर। राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी शोध संस्थान या नीरी अवस्थान स्थित है कहाँ पर? नागपुर में। नीरी का कार्य क्या है? विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय के अधीन होता है। नीरी की स्थापना उन्नीस सौ अंठावन में की गई। सतत विकास के लिए आवश्यक है जैव विविधता का संरक्षण, प्रदूषण निरोध, नियंत्रण एवं निर्धनता को घटाना होता है। पृथ्वी शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया था? रियो में किया गया था। संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा पर्यावरण एवं सतत विकास पर पहला पृथ्वी शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया था वर्ष उन्नीस सौ बानवे में रियो डी जेनेरियो ब्राजील में। The limit to growth report का प्रकाशन हुआ था उन्नीस सौ बहत्तर में। बटलैंड आयोग की रिपोर्ट का प्रकाशन उन्नीस सौ सतासी में हुआ। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का प्रवर्तन उन्नीस सौ नवासी में हुआ। नेक्स्ट आता है आपका कि पृथ्वी शिखर सम्मेलन दो हज़ार इक्कीसवीं सदी के पर्यावरणीय विकास के कार्यक्रम निर्धारित किए गए। इन कार्यक्रमों को नाम दिया गया है एजेंडा 21।
नेक्स्ट आता है कि रियो ट्वेंटी घोषणा पत्र का शीर्षक क्या रहा है? The future we want. पृथ्वी के चारों ओर गैसों के समूह को क्या कहा जाता है? वायुमंडल। वायु एक है का मिश्रण है। फिर आता है कि nitrogen seventy eight percent, oxygen twenty one percent, argon zero point nine three percent, carbon dioxide zero point zero three eight percent इत्यादि गैसें पाई जाती है। कहाँ पर पाई जाती हैं? वायुमंडल में। नोबल गैसों में वह गैस जो वायु में नहीं पाई जाती उसे रेडॉन कहा जाता है। वातावरण में सर्वाधिक प्रतिशत है नाइट्रोजन का। यदि पृथ्वी पर पाई जाने वाली वनस्पतियां पेड़ पौधे समाप्त हो जाएं तो वह गैस किसकी कमी से होता है? वह ऑक्सीजन की कमी से। वह कार्य जो पेड़ पौधों का नहीं है उसे क्या कहा जाता है? वायु प्रदूषण। पृथ्वी के कार्बन चक्र में कार्बन डाइऑक्साइड जुड़ती है, जैसे श्वसन, जैव पदार्थों का अपक्षय, जैव ज्वालामुखी क्रियाओं द्वारा के द्वारा होता है। कार्बन पृथ्वी पर बहुत सारी अवस्थाओं में पाया जाता है, वह अपने मूल रूप में पाया जाता है ग्रेफाइट एवं हीरा में। पृथ्वी के कार्बन चक्र में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा को नहीं बढ़ाता है, वह होता है आपका प्रकाश संश्लेषण। अपक्षय का विचार संबंधित है एक प्राकृतिक क्रिया से जो चट्टानों को सूक्ष्म कणों में विभक्त करती है। विश्व मौसम विज्ञान संगठन का मुख्यालय अवस्थित है जेनेवा में। विश्व मौसम विज्ञान अभी समय लागू हुआ है तैंतीस मार्च उन्नीस सौ पचास को। विश्व मौसम विज्ञान संगठन के महासचिव कौन रहे हैं? पेटेरी टलास रहे हैं। विश्व मौसम विज्ञान संगठन के जो अध्यक्ष रहे हैं वह गेरहार्ड एड्रियन रहे हैं। यूएनईपी का मुख्यालय कहाँ पर है? नैरोबी में। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण सभा के छठे सत्र का आयोजन 26 फरवरी से 10 मार्च एक दो हज़ार चौबीस के मध्य प्रस्तावित है। यह कहाँ पर होगा? आपके केन्या नैरोबी में। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम की स्थापना हो गई थी वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में। यूएनईपी के कार्यकारी निर्देशक कौन है? इंगर एंडरसन। ईपीए का पूर्ण पूर्ण रूप क्या है? Environmental protection agency. Cartagena protocol biosafety से संबंधित है। स्टॉकहोम सम्मेलन अनवरत जैविक प्रदूषण से, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल आपका ओजोन परत से संबंधित है। ग्रीन वॉश इंगित करता है पर्यावरण संरक्षण का झूठा वादा करना। ईपीए एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी संयुक्त राष्ट्र अमेरिका की एक संघीय एजेंसी है जिसकी स्थापना 2 दिसंबर 1970 को की गई थी। फिर नेक्स्ट आता है एनईएए से क्या आशय है? NE national environmental appellate authority होता है। फिर नेक्स्ट आता है कि ग्रीन पीस का मुख्यालय कहाँ है? एम्स्टर्डम में। ग्रीन पीस एक इंटरनेशनल एक गैर सरकारी पर्यावरण संगठन है। इकोमार्क उन भारतीय उत्पादों को दिया जाता है जो पर्यावरण के प्रति मैत्रीपूर्ण हो। ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड द्वारा उन्नीस सौ इक्यानवे में दिया जा रहा है इकोमार्क प्रमाण पत्र। पर्यावरण अनुकूलन उपभोक्ता उत्पादों को चिन्हित करने के लिए सरकार ने आरंभ किया है इकोमार्क। धारणीय कृषि का अर्थ है भूमि का इस प्रकार से प्रयोग की उसकी गुणवत्ता अक्षुण्ण बनी रहे। भारत में टिकाऊ कृषि के लिए राष्ट्रीय मिशन चल रहा है वर्ष 2014 से 15 में। भारत में हरित गृह कृषि हरित गृह कृषि प्रारंभ करने वाला राज्य है आपका पंजाब। इसमें कथन और कारण दिए गए हैं, जिसमें कथन और कारण दोनों ही सही है और एक दूसरे का स्पष्टीकरण भी है। कथन कहता है कि प्राकृतिक वनस्पति जलवायु का सही सूचकांक है और कारण कहता है कि जलप्रिय पौधे आर्द्र जलवायु में पाए जाते हैं। नगरीकरण और औद्योगिकरण हानिकारक है किसके लिए? संतुलित विकास के लिए, पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी के लिए और जैव विविधता के संरक्षण के लिए। नेक्स्ट आता है राष्ट्रीय हरित अधिकरण ने 2010 भारतीय संविधान के जिस प्रावधान के अनुरूप अधिनियमित हुआ है या हुए थे, क्या आता है इसके अंतर्गत कि स्वस्थ पर्यावरण के अधिकार के अनुरूप जो अनुच्छेद 21 के अंतर्गत जीवन के अधिकार का अंग माना जाता है। नेक्स्ट आता है कि राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण के अध्यक्ष कौन है? जस्टिस आदर्श कुमार गोयल। तो ये अभी प्रेजेंट में आपके प्रकाश श्रीवास्तव इसके अध्यक्ष रहे हैं। नेक्स्ट आता है कि राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण की स्थापना कब की गई थी? वे 18 अक्टूबर 2010 को की गई थी। हरित विकास ग्रीन डेवलपमेंट पुस्तक के लेखक कौन रहे हैं? डब्ल्यू एम एडम्स। उन्नीस सौ बासठ में प्रकाशित साइलेंट स्प्रिंग जिसे विश्व के पर्यावरण आंदोलन की गति मिली है, उसके लेखक कौन रहे हैं? Rachel Carson. नेक्स्ट आता है कि आमतौर पर, पर समाचारों में आने वाला रियो ट्वेंटी सम्मेलन है, यह कौन सा है? धारणीय विकास सस्टेनेबल डेवलपमेंट पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन। रियो सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे का एजेंडा ट्वेंटी वन संबंधित है, किससे? सतत विकास से आपका संबंधित है। नेक्स्ट आता है कि रियो ट्वेंटी, रियो प्लस ट्वेंटी के साधारणीय विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन का लघु नाम है। यह सम्मेलन जून 2012 में संपन्न किया गया था रियो डो डी जेनेरियो ब्राजील में। नेक्स्ट है कि हरित अर्थव्यवस्था पर कार्यवाही के लिए भागीदारी भागीदारी partnership for action on green economy या पीएच का सृजन किया गया या रियो डी जेनेरियो में 2012 में संधारणीय विकास के संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन में। पृथ्वी शिखर सम्मेलन प्लस फाइव का आयोजन हुआ था वर्ष उन्नीस सौ संतानवे में। तेईस से सत्ताईस जून उन्नीस सौ संतानवे के मध्य संयुक्त राष्ट्र महासभा ने एक विशेष बैठक का आयोजन किया था जो रियो प्लस फाइव या पृथ्वी सम्मेलन प्लस फाइव के नाम से जानी जाती है। वह कहाँ है? न्यूयॉर्क में। वैज्ञानिकों, अर्थविदों, सिविल सेवकों तथा व्यवसायियों की एक संस्था जो मानवता के समक्ष उपस्थित होने वाली वैश्विक चुनौतियों के समाधान हेतु सुझाव देती है, वह कौन सी है? Club of Rome. नेक्स्ट आता है कि अर्थ समिट या पृथ्वी शिखर सम्मेलन स्टॉकहोम के सम्मेलन की बीसवीं वर्षगांठ मनाने के लिए आयोजित किया गया और इसमें सम्मिलित देशों के धारणीय विकास के लिए एक कार्यवाही योजना स्वीकृत की गई है जिसे एजेंडा 21 के नाम से जाना जाता है। कई प्रतिरोपित पौधे इसलिए नहीं बढ़ते क्योंकि प्रतिरोपण के दौरान अधिकांश मूल रोम इनके नष्ट होता है। मूल रोम की कोशिका भित्ति मुख्यतः बनी होती है, वह सेल्यूलोज की बनी होती है। मूल रोम मृदा से चिपके रहते हैं, किसके कारण? पेक्टिन के कारण। पर्यावरण अपकर्ष से क्या अभिप्राय है? पर्यावरणीय गुणों का पूर्ण रूप से निम्नीकरण, मानवीय क्रियाकलापों से विपरीत परिवर्तन लाना, पारिस्थितिकी भिन्नता के परिणामस्वरूप पारिस्थितिकी अनुसंतुलन का होना, इसके संदर्भ में पर्यावरणीय अपकर्ष का अभिप्राय होता है। नेक्स्ट आता है कि पर्यावरण संतुलन के संरक्षण से संबंधित है वन नीति, पर्यावरण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी, औद्योगिक नीति तथा शिक्षा नीति इसके अंतर्गत आता है। सही कथन दिया गया है कि एनजीटी पर्यावरणीय न्याय उपलब्ध कराता है और उच्चतम न्यायालयों के मुकदमों के भार को कम करने में सहायता करता है, जबकि सीपीसीबी झरनों और कुओं की सफाई को प्रोत्साहित करता है और देश में वायु की गुणवत्ता में सुधार लाने का लक्ष्य रखता है। तो इसके संदर्भ में आता है। नेक्स्ट आता है कि जैव विविधता पर अभिसमय या जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र ढांचा अभिसमय के साथ वित्तीय क्रियाविधि के रूप में काम करता है, वह भूमंडलीय पर्यावरण सुविधा या जीईएफ होता है। वैश्विक पर्यावरण सुविधा या ग्लोबल एनवायरमेंट फैसिलिटी की स्थापना कब की गई थी? वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में इसकी स्थापना की गई थी।
नेक्स्ट है कि U N F C C C के तहत अल्पविकसित देशों को अल्पविकसित देश निधि लीस्ट डेवलपमेंट कंट्रीज फंड उपलब्ध कराता है, ये जी ई एफ आता है। विशिष्ट जलवायु परिवर्तन निधि या the special climate change fund की स्थापना की गई है। कॉप सेवन की बैठक मराकश से प्राप्त निर्देशों के आधार पर। नेक्स्ट आता है कि वर्तमान जी ई एफ में मुख्य कार्यकारी अधिकारी का अध्यक्ष होता है कार्लोस मैनुअल रोड्रिगेज, इसके मुख्य कार्यकारी अधिकारी एवं अध्यक्ष रहे हैं। पलाची माड़ा जो कि पर्यावरण की अपार क्षति के कारण चर्चा में था, वह अवस्थित है केरल में। पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम को अन्य किस जिले से जाना जाता है? वह छाता विधान होता है। नेक्स्ट आता है कि वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में स्टॉकहोम में आयोजित संयुक्त राष्ट्र के प्रथम मानव पर्यावरण सम्मेलन के निर्णयों को कार्यान्वित करने के उद्देश्य से भारत सरकार ने पारित किया है पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी। जेनेटिक इंजीनियरिंग अनुमोदन समिति का गठन किया गया है पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के अधीन। जेनेटिक इंजीनियरिंग अनुमोदन समिति का नाम बदल दिया गया है और आनुवंशिक इंजीनियरिंग अनुमोदन समिति शब्दों के स्थान पर जहां कहीं भी आते थे शब्द रखे जाएंगे, वह आनुवंशिक इंजीनियरिंग आकलन समिति आती है। फिर आता है भारत में कृषि के पर्यावरण अनुकूलन दीर्घस्थायी विकास के लिए जो रणनीति सर्वश्रेष्ठ है उसे क्या कहा गया है? मिश्र सस्यन, कार्बनिक उर्वरक, नाइट्रोजन योग्यीकरण, पौधे और कीट प्रतिरोध सस्य किस्मों का प्रयोग इसके अंतर्गत आता है। नेक्स्ट आता है कि प्राकृतिक कृषि के अन्वेषक है, तो प्राकृतिक कृषि का अन्वेषक मसानोबू फुकुओका रहे हैं। पर्यावरण संरक्षण के लिए ग्रीन आर्मी का प्रारंभ किया गया था ऑस्ट्रेलिया ने। विकास का वो पक्ष जो बीसवीं सदी के अस्सी के दशक के मध्य विकास के नकारात्मक पक्ष का चर्चा में सम्मिलित नहीं था, वह आपका राजनीति एवं विकास रहा है। अभिकथन और कारण दिए गए हैं, जिसमें आपका अभिकथन जो है वह सत्य है, कारण आपका गलत है। कथन किया गया है कि देश के पर्यावरण को बनाए रखने के लिए जनसंख्या नियंत्रण आवश्यक है और कारण दिया गया है कि जनसंख्या की तीव्र वृद्धि के कारण पर्यावरण संतुलन बना रहता है। तो आपका कारण गलत है और आपका कथन सही आता है। नेक्स्ट आता है कथन और कारण के संदर्भ में कि संधारणीय विकास के संदर्भ में कथनों की आपको सही बताना है, जिसमें कथन पहला आता है कि वैश्विक सूचक संरचना तथा राष्ट्रीय जनसांख्यिकी व्यवस्थाओं द्वारा प्रस्तुत एवं क्षेत्रीय आधार पर संकलित सूचना के आधार पर संयुक्त राष्ट्र महासचिव एक वार्षिक संधारणीय विकास लक्ष्य रिपोर्ट प्रस्तुत करता है। इसके संदर्भ में दूसरा कथन दिया गया है कि इसमें वैश्विक संधारणीय विकास रिपोर्ट प्रत्येक चार वर्ष पर संयुक्त राष्ट्र महासभा में चतुर्वार्षिक संधारणीय विकास लक्ष्यों के विषयों के पुनरावलोकन हेतु प्रस्तुत की जाती है। तो इसमें आपके दोनों ही कथन सत्य हैं, तो पहला दूसरा दूसरा कथन सत्य है। अब आपका नेक्स्ट टॉपिक आता है पारिस्थितिकी के बारे में। पारिस्थितिकी के संदर्भ में आपका पहला आता है कि दस प्रतिशत का नियम दिया गया था, वह आपका लिंडमैन के द्वारा दिया गया था। दस प्रतिशत के नियम के तहत क्या है, एक पोषक स्तर से दूसरे पोषण स्तर में तथा ऊर्जा का दस परसेंट भाग स्थानांतरित होता है। नेक्स्ट आता है कि जीव से जैवमंडल तक जैविक संगठन को क्या कहा जाता है, इसमें जनसंख्या, फिर उसके बाद समुदाय, फिर पारिस्थितिकी तंत्र और भूदृश्य का आकलित होता है, जो कि एक चैन के रूप में कार्य करता है। नेक्स्ट आता है स्वपोषी या स्वपोषण स्तर का उत्पादन कहा जाता है, उसे प्राथमिक उत्पादक कहा जाता है। परपोषी या विषम पोषण स्तर के उत्पादन के संदर्भ में आता है, वह द्वितीय उत्पादकता होती है। नेक्स्ट आता है कि एक पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा की मात्रा एक पोषण स्तर से अन्य स्तर पर स्थानांतरण के पश्चात क्या होती है, घटती है।
नेक्स्ट है कि कुछ कारणों बस यदि तितलियों की जाति स्पीसीज की संख्या में बड़ी गिरावट होती है तो इसके जो संभावित परिणाम हो सकते हैं उन्हें कहा जाता है कि कुछ कुछ पौधों के परागण पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है। इसके कारण बर्रों, मकड़ियों और पक्षियों की कुछ प्रजातियों की समष्टि में गिरावट हो सकती है, इसके संदर्भ में आता है। पारिस्थितिकी पारस्परिक संबंधों का अध्ययन क्या कहलाता है? जीव और वातावरण के बीच का संबंध होता है। जीव विज्ञान की एक शाखा जिसमें जीव समुदायों तथा उनके वातावरण के मध्य पारस्परिक संबंधों का अध्ययन किया जाता है वह पारिस्थितिकी है। अर्नेस्ट हेकल ने पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग किया है आइकोलॉजी के नाम पर। नेक्स्ट आता है कि जीवधारियों के कार्बनिक और अकार्बनिक वातावरण और पर्यावरण पारस्परिक संबंधों के अध्ययन को पारिस्थितिकी तथा पारिस्थितिकी विज्ञान कहती है। किसने बताया? अर्नेस्ट हैकल के द्वारा बताया है। नेक्स्ट आता है कि पारिस्थितिकी प्रकृति की संरचना एवं प्रक्रिया का अध्ययन क्या कहलाता है? यह एक यूजिन ओडम ने इसके प्रक्रिया का अध्ययन किया हुआ है। नेक्स्ट आता है कि सर्वप्रथम पारिस्थितिकी तंत्र की संकल्पना प्रस्तावित की गई थी। इसकी संकल्पना वर्ष 1935 में एजे टांसले के द्वारा प्रस्तावित की गई थी। पारिस्थितिकी तंत्र की विचारधारा को बायोसिनोसिस तथा माइक्रोकोस्म कहा जाता है। यह किसने कहा था? कार्ल मोबियस एंड फोवर्स के द्वारा। प्रकृति एक कार्यात्मक इकाई के रूप में जानी जाती है, वह पारिस्थितिकी तंत्र होता है। गहरी कार्बन वेधशाला डीओसी के संबंध में सही कहा गया है कि यह वैश्विक अनुसंधान कार्यक्रम पृथ्वी पर कार्बन की भूमिका को आगे बढ़ाने के लिए कार्यरत होता है। नेक्स्ट आता है आपका कि यह गहरी माइक्रोबियल पारिस्थितिकी तंत्र के क्षेत्रीय अवलोकन के लिए भी होता है। पारिस्थितिकी तंत्र के संदर्भ में सही है। पहला है कि वह पारिस्थितिकी तंत्र किसी निश्चित स्थान, समय, इकाई के समस्त जीवों तथा भौतिक पर्यावरण का प्रतिनिधित्व करता है और इसका दूसरा आता है कि यह एक कार्यशील इकाई और इसकी अपनी उत्पादकता होती है, तो यह पारिस्थितिकी तंत्र के संदर्भ में सही है। नेक्स्ट है कि पारिस्थितिकी तंत्र के विषय में सही नहीं कौन सा है? इसके अंतर्गत आपका ये बंद पारितंत्र बंद तंत्र होता है, बल्कि यह एक खुला तंत्र होता है। पारितंत्र या इकोसिस्टम शब्द का सर्वोत्कृष्ट वर्णन किया गया है कि जीवों जो कि ऑर्गेनिज्म का समुदाय और साथ ही पर्यावरण जिसमें वे रहते हैं उसे पारितंत्र कहा जाता है। किसी प्रजाति विशेष के पौधों एवं जीवों में रहने की जगह सटीक जगह क्या होती है? वह आवास आती है। किसी क्षेत्र के सभी जीवधारियों तथा वातावरण में उपस्थित अजैविक घटक संयुक्त रूप से निर्माण करते हैं, वह पारितंत्र का निर्माण करते हैं। वन, तालाब, खेत कृत्रिम पारितंत्र है। वह कौन से कृत्रिम पारितंत्र? आपका खेत आता है। वन, झील, धान के खेत तथा घास के मैदान में कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र आपका आता है। धान के खेत, घास स्थल, वन मरुस्थल उदाहरण है किसका? स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र का। झील, नदियां, समुद्र, तालाब, ज्वार, नदमुख आदि उदाहरण है जलीय पारिस्थितिकी तंत्र के। नेक्स्ट है कि कथन और कारण दिए गए हैं जिसमें आपका कथन गलत है, कारण आपका सही है। कथन कहता है कि पारिस्थितिकी तंत्र के विविध अवयव आपस में एक दूसरे पर निर्भर नहीं करते हैं और कारण कहता है कि मानव क्रियाओं के वातावरण प्रभावित होते हैं। तो आपका कारण कथन गलत है और आपका कारण सही है। नेक्स्ट आता है कि समुदायों का पूर्ण क्रम जो क्रम से एक निश्चित स्थान पर बदलता है उसे क्या कहा जाता है? उसे सीयर कहा जाता है। किसी निश्चित क्षेत्र में प्राणियों की संख्या की सीमा जिसे पर्यावरण समर्थन कर सकता है कहलाती है, वह वहन क्षमता है।
बिना रुकावट की रुकावट के प्रजनन की क्षमता कहलाती है, वह जैविक विभव होता है। वह पद या एक पद जो केवल जीव द्वारा ग्रहण किए गए दिक स्थान का ही नहीं बल्कि जीवों के समुदाय में उसकी कार्यात्मक भूमिका का वर्णन करता है, उसे पारिस्थितिकी कर्मता कहा जाता है। पृथ्वी के सर्वाधिक क्षेत्र पर फैला हुआ पारिस्थितिकी तंत्र कौन सा होता है? सामुद्रिक पारिस्थितिकी तंत्र है। पृथ्वी पर विद्यमान जलमंडल में समुद्री जल होता है, लगभग संतानवे प्रतिशत भाग पर जलमंडल है। यदि वर्षा और वन और उष्ण कटिबंधीय वन पृथ्वी के फेफड़े हैं तो फेफड़े हैं तो वह निश्चित ही इसके गुर्दे होंगे। वह कौन सी होगी? आर्द्र भूमियां हैं। नेक्स्ट आता है कि समुद्री जल में सर्वाधिक व्याप्त है, तो समुद्री जल में सर्वाधिक व्याप्त आपका सोडियम क्लोराइड आता है। पारिस्थितिकी संतुलन बनाए रखने में मदद करता है वनारोपण, वर्षा जल प्रबंधन और जैवमंडल भंडार होता है। वन्यजीव संरक्षण पर्यावरण में व्याप्त प्रदूषण का निवारण मददगार है पर्यावरणीय संतुलन बनाए रखने में। मानव गतिविधियों में परिवर्तित पर्यावरण कहलाता है, एंथ्रोपोजेनिक पर्यावरण होता है। भारत में पारिस्थितिकी असंतुलन का प्रमुख कारण है वनोन्मूलन। वह कार्य जिससे पारिस्थितिकी संतुलन बिगड़ता है, जैसे वृक्ष काटना। रेगिस्तान में आवास करने वाले जानवर कहलाते हैं मरुद्भिद जानवर कहलाते हैं। पारिस्थितिकी तंत्र में उच्च पोषण स्तर का स्थान प्राप्त होता है सर्वाहारी को। पारिस्थितिकी तंत्र एक जैविक अपघटन संगठक नहीं है वायु का। पारिस्थितिकी निकाय में ऊर्जा का प्राथमिक स्रोत आपका सौर ऊर्जा आता है। पारितंत्र में खाद्य श्रृंखलाओं के संदर्भ में जिस प्रकार से जीव अपघटक जीव कहलाते हैं वह कवक और जीवाणु हैं। अपघटक वे जीव होते हैं जो अपक्षय या सड़न की प्रक्रिया को तेज करते हैं, वह पुनः चक्रीकरण हो सके वह पोषक तत्वों का होता है। निर्जीव कार्बनिक तत्वों को अकार्बनिक पदार्थों में या यौगिकों में जोड़ तोड़ते हैं, वह अपघटक होते हैं। सूक्ष्म जीवों की एक विस्तृत किस्म जो फफूंद, जीवाणु, गोलकृमि, प्रोटोजोआ और केचुआ भूमिका अदा करते हैं वह अपघटकों की होती है। नेक्स्ट आता है कि चींटी, हिरण, लोमड़ी और बाघ में प्राथमिक उपभोक्ता आपके कौन है? चींटी और हिरण आपके प्राथमिक उपभोक्ता हैं। किसी खाद्य श्रृंखला में मुख्यतः प्राथमिक उपभोक्ता की श्रेणी में आते हैं, वह शाकाहारी प्राणी आते हैं। चींटी, हिरण, लोमड़ी, बाघ में अपघटक तथा प्राथमिक उपभोक्ता दोनों की श्रेणी आती है, वह चींटी है। खाद्य श्रृंखला या फूड चेन में मानव है प्राथमिक या द्वितीयक उपभोक्ता। नेक्स्ट आता है कि बेजीवधारी जो अपना भोजन प्राथमिक उत्पादों या हरे पौधों से प्राप्त करते हैं कहलाते हैं प्राथमिक उपभोक्ता। खाद्य श्रृंखला या फूड चेन में पादप प्लवक, घास, वृक्ष होते हैं, वह प्राथमिक उत्पादक होते हैं। इकोसिस्टम के संबंध में सत्य दिया गया है कि उत्पादक प्राथमिक उपभोक्ता से अधिक होते हैं। जैविक या अजैविक संघटकों के मध्य बिचौलिया का कार्य कौन करता है? उत्पादक करते हैं। एक पारिस्थितिकी तंत्र के खाद्य श्रृंखला में जंतु प्लवक, टिड्डे और गाय हैं, एक प्राथमिक उपभोक्ता के अंतर्गत आते हैं। एक पारिस्थितिकी तंत्र के खाद्य श्रृंखला में पक्षी, मछलियां एवं भेड़िया है एक एक द्वितीय उपभोक्ता के अंतर्गत आते हैं। समुद्री वातावरण में मुख्य प्राथमिक उत्पादक होते हैं फाइटोप्लैंक्टन आते हैं। पारिस्थितिकी तंत्र में जैव घटकों के उत्पादक संगठन हरे पौधे होते हैं। हरे पौधे सूर्य का प्रकाश का उपयोग करके अपना आहार स्वयं निर्मित करते हैं प्रकाश संश्लेषण विधि द्वारा। प्रथम पोषक स्तर के अंतर्गत आते हैं हरित पादप। पौधे हरे रंग के लवक क्लोरोफिल की सहायता से करते हैं प्रकाश संश्लेषण। जैविक घटकों में शामिल होने के कारण पारिस्थितिकी तंत्र से संबंधित है आपका हरे पौधे आते हैं। एक घास स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र में खाद्य श्रृंखला के विभिन्न घटकों का सही क्रम दिया गया, इसमें घास होती है वह उत्पादक होती है। टिड्डा आपका प्राथमिक उपभोक्ता, मेढक द्वितीय उपभोक्ता और सर्प आपका तृतीय उपभोक्ता आता है। नेक्स्ट आते हैं आपके कि ऐसे पदार्थ जो ऑक्सीकरण के पश्चात जीवधारियों के ऊर्जा प्राप्त करते हैं कहे जाते हैं, वह खाद्य या फ़ूड कहलाते हैं। जीवों द्वारा ऊर्जा का प्रवाह एक एक दिवसीय होता है जो यूनी डायरेक्शनल होता है। आहार श्रृंखला का निर्माण करते हैं घास, बकरी तथा मानव। जीवभार का पिरामिड जिस पारिस्थितिकी तंत्र में उलट जाता है वह कौन सा पारिस्थितिकी तंत्र होता है? वह तालाब अथवा समुद्र या जलीय पारिस्थितिकी तंत्र होता है। पारिस्थितिकी तंत्र के विभिन्न स्तरों के प्रति इकाई क्षेत्र में उपस्थित जीवभार के रेखाचित्रों निरूपण को कहा जाता है जीवभार का पिरामिड। स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र में जीवभार का पिरामिड होता है वह एक सीधा होता है। एक घास स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र जिसमें घास, टिड्डा, मेंढक, सर्प में डीडीटी का समावेश होने के बाद जिस एक जीव में उसका संभवतः अधिकतम सांद्रण प्रदर्शित होता है वह क्या कहलाता है? वह सांप होता है। नेक्स्ट आता है कि जब कुछ प्रदूषक आहार श्रृंखला के साथ सांद्रता में बढ़ते जाते हैं और ऊतकों में जमा हो जाते हैं तो इस घटना को जैविक आवर्धन या बायोमैग्निफिकेशन कहा जाता है। डीडीटी कैसे प्रदूषक होते हैं? जैव अनिम्नीकरण होते हैं या बायो नॉन बायोडिग्रेडेबल होते हैं। नीम, अमलतास, पीपल, यूकेलिप्टस में वह जो पारिस्थितिकी मित्र नहीं है वह यूकेलिप्टस है। यूकेलिप्टस तो को उसकी अत्यधिक जल ग्रहण शक्ति के आधार पर घोषित किया गया है पर्यावरण शत्रु के रूप में। वृक्ष जो पर्यावरण संकट को माना जाता है वह यूकेलिप्टस होता है। लेंटिक आवास का उदाहरण है तालाब एवं दलदल। लेमिनेट क्षेत्र जो पादप पल्लव की अधिकता में होता है वह वृद्धि होता है। लेमिनेटिक क्षेत्र होता है पानी का एक खुला क्षेत्र होता है। नेक्स्ट आता है कि स्थिर जल के आवास लेंटिक आवास के अंतर्गत आते हैं। इनके उदाहरण हैं जिनमें आता है आर्द्रभूमि, तालाब, झील, जलाशय। बहते जल के आवास लोटिक कहलाते हैं वह जिसमें आती है नदी। दो भिन्न समुदायों के बीच संक्रांति क्षेत्र कहलाता है इकोटोन। सर्वाधिक स्थायी पारिस्थितिकी तंत्र महासागर है। वन, घास के मैदान, रेगिस्तान। समुद्र के स्थायी सबसे स्थायी पारिस्थितिकी तंत्र आपका समुद्री है। जलमंडल, जीवोम, स्थलमंडल, जैवमंडल में से कौन सा पृथ्वी का सबसे बृहद पारिस्थितिकी तंत्र है? जैवमंडल। पारिस्थितिकी तंत्र में तत्वों तत्वों के चक्रण को कहा जाता है जैव भू रासायनिक चक्र। जल चक्र को ओडम में सम्मिलित किया गया है गैसीय चक्र में। पारिस्थितिकी संतुलन संबंधित नहीं है औद्योगिक प्रबंधन से। पारिस्थितिकी स्थायी मितव्ययिता है और यह जिस आंदोलन से जुड़ा हुआ है वह एक चिपको आंदोलन है। नर्मदा नदी के ऊपर बनाई जा रही बहुउद्देशीय बाँध परियोजना को रोकने के लिए चलाया गया आंदोलन नर्मदा बचाओ आंदोलन है। दक्षिण भारत का पर्यावरण संरक्षण से संबंधित आंदोलन एपिको आंदोलन, चिपको आंदोलन संबंधित है पादप संरक्षण से। जीवमंडल उदाहरण है एक खुले विवृत तंत्र का। स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र के प्रमुख भाग होते हैं पर्वत पारिस्थितिकी तंत्र, निम्न स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र और अर्ध सूक्ष्म पारिस्थितिकी तंत्र आदि इसके अंतर्गत आते हैं। सर्वाधिक स्थिर पारिस्थितिकी तंत्र आपका आता है सागरीय पारिस्थितिकी तंत्र। पारिस्थितिकी तंत्र से संबंधित प्रमुख कथन है जिसमें पारिस्थितिकी तंत्र शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम एजी टांसले ने किया था, जो जीव अपना भोजन स्वयं उत्पादित करते हैं उन्हें स्वपोषित करते हैं। उन्नीस सौ पैंतीस में पारिस्थितिकी तंत्र का सर्वप्रथम प्रयोग एजी टांसले के द्वारा किया गया।
सूक्ष्म जीव जो मृत पौधों, जंतुओं और अन्य जैविक पदार्थों को सड़ा गलाकर वियोजित करते हैं, उन्हें वियोजक या अपघटक कहा जाता है। झील, घास स्थल, मैंग्रोव तथा महासागर पारितंत्रों की घटकीय उत्पादकता का सही क्रम देखा जाए तो सबसे पहले आपका मैंग्रोव, फिर घास स्थल, झील, फिर महासागर आते हैं। नेक्स्ट आता है कि अधिक विविधता वाले पारितंत्र की उत्पादकता भी अधिक होती है। खाद्य श्रृंखला उस क्रम का निर्देशन करती है जिसमें जीवों का एक श्रृंखला से एक दूसरे के आहार द्वारा होता है, वह पोषित कहलाता है। पोषक स्तर बनते हैं एक खाद्य श्रृंखला में जीवों के संबद्ध होने से। नेक्स्ट आपका आता है कि पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का अंतरण क्रमबद्ध स्तरों का एक श्रृंखला में होता है जिसे खाद्य श्रृंखला कहा जाता है। जैवमंडलीय पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह होता है, वह एक दिशी होता है। ऊर्जा का ना तो सृजन हो सकता है, ना ही उसे नष्ट किया जा सकता है। यह एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित हो सकती है, वह ऊष्मागतिकी के पहले नियम के अनुसार होता है। प्रथम पोषण स्तर से द्वितीय पोषण स्तर तथा द्वितीय पोषण स्तर से तृतीय पोषण स्तर में ऊर्जा की मात्रा घटती जाती है। नेक्स्ट आता है कि विभिन्न पारिस्थितिकी तंत्रों में उत्पादकों की सकल उत्पादकता का वह भाग जो शाकाहारियों द्वारा सर्वांगीकृत हो जाता है, वह लगभग दस प्रतिशत भाग होता है। सर्वप्रथम गहन पारिस्थितिकी या डीप इकोलॉजी शब्द का प्रयोग किया गया है अर्नीज नेस के द्वारा। नेक्स्ट आता है कि पारिस्थितिकी संक्रमण अवधारणा का सर्वप्रथम प्रयोग किया गया था बेनेट के द्वारा। पारिस्थितिकी निके या आला की संकल्पना प्रतिपादित की गई थी ग्रीनेल के द्वारा। पारिस्थितिकी पदछाप की माप की इकाई है वह भूमंडलीय हेक्टेयर है। एक मनुष्य जीवन के पूर्ण रूप धारणीय करने के लिए आवश्यक न्यूनतम भूमि को कहा जाता है, वह पारिस्थितिकी पदछाप होता है। अविवेकशील जीवन शैली जिसमें पारिस्थितिकी तंत्र के घटकों तथा जल ऊर्जा इत्यादि का आवश्यकता से अधिक दोहन किया जाता है, बढ़ा देता है पदछाप के आकार को। कार्बन के सामाजिक मूल्य के पद से आशय होता है, वह प्रदत्त वर्ष में एक टन सीओ टू में उत्सर्जित होने वाले दीर्घकालीन क्षति से होता है। सही सुमेलित दिया गया है, इसमें पहला कि वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर, प्रोजेक्ट टाइगर उन्नीस सौ तिहत्तर, प्रोजेक्ट हाथी उन्नीस सौ बानवे, जैव विविधता अधिनियम दो हज़ार दो के अंतर्गत आता है। भारतीय वन्य जीव संरक्षण अधिनियम लागू किया गया था वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में। पर्यावरण अधिनियम, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम पर्यावरण के संरक्षण एवं सुधार के लिए पारित किया गया था उन्नीस सौ छियासी में। जनजातियों एवं अन्य पारंपरिक वन निवासियों के वन अधिकारों में मान्यता अधिनियम पारित किया गया था दिसंबर 2006 में। वन संरक्षण अधिनियम पारित किया गया उन्नीस सौ अस्सी में। मिलेनियम इकोसिस्टम असेसमेंट पारिस्थितिकी तंत्र की सेवाओं के प्रमुख वर्णों का वर्गों का वर्णन करता है। इसमें व्यवस्था, समर्थन, नियंत्रण, संरक्षण और सांस्कृतिक इसमें शामिल होता है। वह जो समर्थन सेवा है वह पोषण चक्र और फसल परागण होता है। एक साधारण समुद्री आहार श्रृंखला का सही क्रम देखा जाए तो पहले नंबर पर डाइटम या स्वपोषी आते हैं, दूसरे नंबर पर क्रिटेसियस या शाकाहारी उपभोक्ता और तीसरे नंबर पर हेरिंग या मांसाहारी उपभोक्ता आते हैं। तो ये श्रृंखला एक दूसरे के एक क्रम में नियोजित की गई है। नेक्स्ट आता है जैव वानिकी के संबंध में सही है। जैव वानिकी में आता है कि यह पारिस्थितिकी पर्याय है और यह प्राकृतिक तंत्रों के न्यून पर बल देता है जो मानव तंत्रों को प्रभावित करता है। जैव वानिकी के संदर्भ में कि जैव वानिकी या बायोनॉमिक्स शब्द बायो और नॉमिक्स शब्दों से मिलकर बना है। बायो शब्द का आशय जीवों एवं जीवन से होता है, जबकि नॉमिक्स ग्रीक शब्द नोमोस से उत्पन्न होता है जिसका अर्थ नियम होता है। बायोनॉमिक्स शब्द का शब्दार्थिक अर्थ आपका जीवन के नियम से होता है।
किसी जल निकाय में घनत्व प्रवणता को दर्शाती है, पिक्नोक्लाइन को दर्शाती है। किसी जल निकाय में लवणता प्रदर्शित की गई जाती है, हेलोक्लाइन को। किसी जल निकाय में गहराई के साथ तापमान परिवर्तन को दर्शाती है, वह थर्मोक्लाइन है। पारितंत्र उत्पादकता के संदर्भ में समुद्री उत्प्रवाह या अपवेलिंग क्षेत्र इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि ये समुद्री उत्पादकता को बढ़ाते हैं, वह पोषकों के स्तर पर लाकर। वह वायु प्रवाह द्वारा समुद्र की सतह पर विद्यमान गर्म पोषक रहित जल को सघन ठंडे पोषक तत्वों से भरपूर जल द्वारा स्थानांतरित कर दिया जाता है समुद्री उत्प्रवाह के द्वारा। पारिस्थितिकी संवेदी क्षेत्र वे क्षेत्र होते हैं जिन्हें पोषित किया, जिन्हें घोषित किया जाता है पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के तहत। पारिस्थितिकी संबंधी क्षेत्रों में कृषि को छोड़कर सभी मानव क्रियाओं का निषेध नहीं है, बल्कि कुछ पर प्रतिबंध लगाया जाता है और कुछ को विनियमित किया जाता है। नेक्स्ट आता है कि घास स्थलों में वृक्ष पारिस्थितिकी अनुक्रमण के अंश के रूप में जिसे घासों के प्रतिस्थापन नहीं करते हैं वह होता है जल की सीमाओं एवं आग के कारण। भौतिक पर्यावरण में कृषि समुदाय का समय के साथ रूपांतरण कहलाता है, पारिस्थितिकी अनुक्रमण होता है। जैविक अनुक्रमण की अपरावस्था का सही क्रम होता है नगनीकरण, प्रवास, आस्थापन, प्रतिक्रिया और स्थिरीकरण होता है। वर्ष उन्नीस सौ बारह और सोलह में पौधों की विभिन्न प्रजातियों के अध्ययन किया, अनुक्रमण की सर्वमान्य परिभाषा दी एफ क्लीमेंट के द्वारा। मोनोक्लोमाइक्स सिद्धांत का प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया? एफ क्लीमेंट के द्वारा। नेक्स्ट आता है आपका कि वह प्राकृतिक विधि जिसके अंतर्गत एक ही निहित तथा निश्चित स्थान का विशेष समूह या दूसरे समूह को विस्थापित होता है वह अनुक्रमण है। लोटिक पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण आपका नदी आता है। नेक्स्ट आता है आपका जैव विविधता, जो कि Ecology and Environment का मेजर टॉपिक है। जैव विविधता के संदर्भ में या बायोडाइवर्सिटी के संदर्भ में आपका पहला आता है कि राष्ट्रीय उद्यानों में आनुवंशिक विविधता का रखरखाव किया जाता है इन सीटू संरक्षण के द्वारा। ट्रैफिक मिशन यह सुनिश्चित करता है कि वन्य पादपों और जंतुओं के व्यापार को खतरा न हो, प्रकृति के संरक्षण को। ट्रैफिक की स्थापना उन्नीस सौ छिहत्तर में की गई थी। यह एक रणनीतिक गठबंधन है डब्ल्यू डब्ल्यू एफ एवं आई यू सी एन का। जैव विविधता इस प्रकार से परिभाषित की गई है कि किसी पर्यावरण में विभिन्न प्रजातियों की श्रेणी के अंतर्गत जैव विविधता अल्फा, बीटा, गामा नामक श्रेणियों में विभाजित किया जाता है ब्यूटी करने के द्वारा। जैव विविधता मापने का वह गणितीय सूचकांक जो स्थानीय स्तर पर किसी समुदाय या आवासीय क्षेत्र के माध्य प्रजाति विविधता को दर्शाता है वह अल्फा सूचकांक है। जैव विविधता मापने का वह गणितीय सूचकांक जो स्थानीय तथा क्षेत्रीय विविधता का अनुपात होता है वह बीटा सूचकांक होता है। नेक्स्ट आता है कि जैव विविधता का वह सूचकांक जो किसी भूदृश्य की संपूर्ण विविधता को दर्शाता है वह गामा सूचकांक है। जैव विविधता का अर्थ होता है कि एक निर्धारित क्षेत्र में विभिन्न प्रकार के पादप एवं जंतु होते हैं। जैव विविधता का सबसे महत्वपूर्ण पहलू पारिस्थितिकी तंत्र का निर्वहन होता है। आनुवंशिक जाति, समुदाय व पारिस्थितिकी तंत्र के स्तर पर विभिन्न प्रकार के कार्य कार्य के पारिस्थितिकी तंत्र का निर्वहन कहलाता है जैव विविधता। जैव विविधता के नाश का कारण है जीवों की प्राकृतिक आवास की कमी, पर्यावरणीय प्रदूषण, वनों का नाश होना है। जैव विविधता के ह्रास का मुख्य कारण है प्राकृतिक आवासीय विनाश का होना। प्राकृतिक संसाधनों के दोहन तथा औद्योगिक उत्पादन एवं नगरीकरण को बढ़ावा देने के उद्देश्य से प्राकृतिक वास का विनाश किया जा रहा है, जो कि महत्वपूर्ण कारक है जैव विविधता के ह्रास के लिए। जैव विविधता के ह्रास के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारक प्राकृतिक वास का विनाश का होना है।
जैव विविधता में कम होने का मुख्य कारण आता है आवासीय विनाश का। संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा जैव विविधता दिवस मनाया जाता है बाईस मई को। किसी प्रजाति के जीनोम में विद्यमान डीएनए की मानक लघुखंड के विशिष्ट अनुक्रम पर उस प्रजाति की पहचान करने की तकनीक होती है, डीएनए बारकोडिंग कहलाती है। नेक्स्ट आता है कि संयुक्त राष्ट्र संघ ने दशक 2011 से 2020 को घोषित किया था संयुक्त राष्ट्र जैव विविधता दशक। भौगोलिक क्षेत्र में जैव विविधता के लिए संकट हो सकते हैं वैश्विक तापन, आवास का विखंडन, विदेशी जाति का संक्रमण। जैव विविधता के लिए बड़ा खतरा है प्राकृतिक आवासों और वनस्पति का विनाश एवं तथा झूम खेती का होना। देश के पूर्वी और उत्तर पूर्वी हिस्सों में यह खेती प्रचलित है, जो कि खेती का एक अवैज्ञानिक तरीका है, उसे झूम खेती कहा जाता है। जैव विविधता हॉटस्पॉट स्थलों में शामिल है पूर्वी हिमालय। जैव विविधता हॉटस्पॉट केवल उष्णकटिबंधीय प्रदेशों में ही नहीं बल्कि पाए जाते हैं, उच्च अक्षांशीय प्रदेशों में भी ये पाए जाते हैं। भारत में चार जैव विविधता हॉटस्पॉट स्थित हैं, जिसमें आते हैं पूर्वी हिमालय जो कि हिमालय का हॉटस्पॉट भाग है, पश्चिमी हिमालय जो कि पश्चिमी घाट तथा श्रीलंका का हॉटस्पॉट भाग है, अधिकांश पूर्वोत्तर भारत तथा अंडमान द्वीप समूह जो कि इंडो बर्मा या इंडो म्यांमार हॉटस्पॉट का भाग है और निकोबार द्वीप समूह जो कि सुंडालैंड हॉटस्पॉट के भाग के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट आता है भारत में जैव विविधता की दृष्टि से पूर्वी घाट, पश्चिमी घाट, थार का रेगिस्तान, बंगाल का खाड़ी संतृप्त क्षेत्र है, यह पश्चिमी घाट है। गंगा का मैदान पश्चिमी घाट मध्य भारत में सबसे अधिक जैव विविधता संपन्न होती है पश्चिमी घाट में। जैव विविधता के संदर्भ में भारत के अंडमान निकोबार द्वीप समूह, गंगा का मैदान मध्य भारत में से वह क्षेत्र जिसे हॉटस्पॉट माना जाता है वह अंडमान निकोबार द्वीप समूह आता है। नेक्स्ट है कि हॉटस्पॉट शब्दों का सर्वप्रथम प्रयोग किया गया था उन्नीस सौ अट्ठासी में नॉर्मन मायर्स के द्वारा, जहां पर प्रजातियों की पर्याप्तता और स्थानीय जातियों की अधिकता पाई जाती है, लेकिन साथ ही इन जीव जंतुओं या जीव जातियों के अस्तित्व पर निरंतर संकट बना रहता है, उसे हॉटस्पॉट कहा जाता है। सबसे लंबा जीवित वृक्ष आपका सिकोया है। किसी प्रजाति को विलुप्त माना जाता है जब वह अपने प्राकृतिक आवास में देखी नहीं गई है पचास वर्ष तक। किसी प्रजाति के विलोपन के लिए उत्तरदायी है उसके बड़े आकार का शरीर, संकुचित निच या कर्मता, आनुवांशिक भिन्नता की कमी का होना। किसी प्रजाति के विलोपन के लिए उत्तरदायी नहीं है व्यापक निच का होना। प्रकृति या प्राकृतिक संसाधन अंतर्राष्ट्रीय संरक्षण संघ द्वारा विलुप्ति के कगार पर खड़े संकटग्रस्त पौधों और पशु जातियों की सूचियां सम्मिलित की जाती है रेड डाटा बुक में। रेड डाटा बुक अथवा रेड लिस्ट संबंधित संगठन है, आईयूसीएन का एक संबंधित संगठन है। इसके बाद नेक्स्ट आता है कि प्राणी समूह में जो संकटापन्न जातियों के संवर्ग के अंतर्गत आता है उसमें महान भारतीय सारंग, कस्तूरी मृग, लाल पांडा और एशियाई वन्य गधा आता है। सोनचिड़ैया या महान भारतीय सारंग, साइबेरियन साइरस, सलेटी टिटहरी अति संकटग्रस्त श्रेणी में, कस्तूरी मृग संकटग्रस्त श्रेणी में, एशियाई वन्य गधा संकट की श्रेणी में, जबकि लाल पांडा आपका शामिल है संकटग्रस्त श्रेणी के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट आता है कि golden oriole, great Indian bustard, Indian fantail pigeon, Indian sunbird भारतीय पक्षियों में से अत्यधिक संकटापन्न है, वह ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है। यद्यपि भारत में जनसंख्या की तीव्र गति से बढ़ रही है, किंतु पक्षियों की संख्या तेजी से घट रही है। उसका कारण क्या है कि पक्षियों के वास स्थान बड़े पैमाने पर कटौती हुई है और कीटनाशक, रासायनिक उर्वरक तथा मच्छर भगाने वाली दवाओं के बड़े पैमाने के उपयोग में होने के कारण। नेक्स्ट आता है कि उत्तराखंड में जैव विविधता के ह्रास का कारण नहीं है बंजर भूमि का वनीकरण होना।
सड़कों का विस्तार, नगरीकरण, झूम कृषि उत्तरदायी है जैव विविधता के ह्रास के लिए। वर्ष 1975 में भारत का अभिन्न अंग बन गया है, अभिन्न अंग बन गया है और इसे वनस्पति शास्त्रियों का स्वर्ग माना जाता है, वह आपका सिक्किम है। जैव विविधता के साथ साथ मनुष्य के परंपरागत जीवन के संरक्षण के लिए सबसे महत्वपूर्ण रणनीति जिस एक की स्थापना करने में निहित है वह होती है जीव मंडल निचय या रिजर्व होता है। जैव विविधता के संरक्षण के लिए महत्वपूर्ण रणनीति है जैव मंडल रिजर्व। वह स्थल जो वनस्पति संरक्षण हेतु स्व स्थान पद्धति नहीं है, इन सीटू नहीं है, वह वानस्पतिक उद्यान है। क्रायो बैंक एक्स सीटू संरक्षण के लिए जो गैस सामान्यतः प्रयोग होती है वह नाइट्रोजन होती है। वनस्पतियों और जानवरों विलुप्तप्राय प्रजातियों का संरक्षण उनके प्राकृतिक आवास से पृथक किया जाता है, वह एक्स सीटू, एक्स सीटू संरक्षण के द्वारा होता है। बाह्यवासन या एक्स सीटू संरक्षण रणनीति का उदाहरण है, उसमें आता है जीन बैंक, ऊतक संवर्धन केंद्र, वानस्पतिक उद्यान, एक्वेरियम, चिड़ियाघर आता है। सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है उष्णकटिबंधीय वर्षावनों में सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है। गहरे समुद्र, उष्णकटिबंधीय वर्षावन, कोरल रीफ, मरुस्थल में वह पारिस्थितिकी तंत्र जिसमें पाई जाती है विविधता काफी अधिक होती है, वह उष्णकटिबंधीय वर्षावन या कोरल रीफ आता है। उष्णकटिबंधीय वर्षावनों का मुख्य विस्तार होता है माइनस दस डिग्री उत्तर से दस डिग्री दक्षिणी अक्षांश के मध्य यह पाया जाता है। इन क्षेत्रों में पादप और प्राणियों के विकास एवं वृद्धि के लिए अनुकूलतम दशाएं पाई जाती है क्योंकि इनमें वर्ष भर रहता है उच्च वर्षा एवं तापमान। किसी निश्चित भौगोलिक क्षेत्र में पाए जाने वाले जीवों की संख्या एवं उनकी विविधता को कहलाता है जैव विविधता कहलाती है। असत्य कथन दिया गया है कि भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर जैव विविधता में वृद्धि होती है। प्राणियों और प्रजातियों की पादपों की जातियों में अधिकतम विविधता मिलती है उष्णकटिबंध के आर्द्र वनों में। सत्य कथन दिया गया है कि उष्णकटिबंध शीतोष्ण क्षेत्रों की अपेक्षा अधिक जातियों को आश्रय देते हैं। दूसरा आता है कि विशालतम जैव विविधता अमेजनी वर्षा वनों में पाई जाती है और तीसरा आता है कि जाति विविधता भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर घटती जाती है। तो इसके प्रमुख रीजन है जो कि आपके सत्य कथन दिए गए हैं। नेक्स्ट आता है कि शांत घाटी ये कश्मीर, सुरमा घाटी, फूलों की घाटी में से सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है आपकी शांत घाटी में। शांत घाटी अवस्थित है आपकी केरल में अवस्थित है। साइलेंट वैली परियोजना किस राज्य से संबंधित है? केरल राज्य से संबंधित है। फूलों की घाटी आपकी उत्तराखंड में स्थित है। आर्द्रभूमि जिसे रामसर का दर्जा दिया गया है, जिसमें चिल्का झील, लोकटक, केवलादेव और बुलर झील आती है। रामसर सूची अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्रभूमियों की सूची और इस सूची में वर्तमान में भारत के शामिल स्थल आपके कुल पचहत्तर स्थल है। रामसर कन्वेंशन के अंतर्गत रामसर स्थल भोज आर्द्रभूमि स्थल है। रामसर सम्मेलन संरक्षण संबंधित है नमभूमि से। वेटलैंड दिवस मनाया जाता है दो फरवरी को। विश्व वेटलैंड दिवस 2023 की मुख्य थीम रही है it's time for wetland restoration. Bharat की सबसे बड़ी अंतर्देशीय लवणीय आर्द्रभूमि आपकी गुजरात में स्थित है। बिहार का प्रथम रामसर क्षेत्र कहाँ स्थित है? बेगूसराय कबरताल आर्द्रभूमि में। जैवमंडल आरक्षण परिरक्षण क्षेत्र है आनुवांशिक विभिन्नता के क्षेत्र के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट आता है आपका कि प्रवाल विरंजन का सबसे अधिक प्रभावी कारक है सागरीय जल के सामान्य तापमान में वृद्धि का होना। प्रवाल विरंजन समुद्री तापमान अम्लता में वृद्धि, वैश्विक उष्ण सहित पर्यावरण दबाव के कारण होता है, जिसमें सहजीवी शैवाल मोचन और साथ ही घटित होता है। प्रवालों की मृत्यु, जिनमें प्रवाल भित्तियां पाई जाती है, वह अंडमान निकोबार द्वीप समूह, कच्छ की खाड़ी और मन्नार की खाड़ी है। सर्वप्रथम बायोडायवर्सिटी शब्द का प्रयोग किया गया है वाल्टर जी रोसेन के द्वारा। जैव विविधता जिन माध्यमों और माध्यमों द्वारा अब मानव अस्तित्व में आधार बनी हुई है, वह मृदा निर्माण, मृदा अपरदन की रोकथाम, अपशिष्ट का पुनः चक्रण और सस्य परागण के अंतर्गत आता है। संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा 2011 से 2020 के लिए दशक निर्दिष्ट किया गया है, वह जैव विविधता दशक है। भारत का प्रथम national centre for marine biodiversity NCMB स्थित है आपके जामनगर में स्थित है। पारिस्थितिकी तंत्र की जैव विविधता की बढ़ोतरी के लिए उत्तरदायी नहीं है पोषक स्तरों की कम संख्या का होना। पारिस्थितिकी तंत्र होता है, एक गतिकीय तंत्र होता है। हिमालय पर्वत जाति विविधता की दृष्टि से अत्यंत समृद्ध है और इस समृद्धि के लिए जो कारण है वह सबसे उपयुक्त है, वह विभिन्न जैव भौगोलिक क्षेत्रों का संगम होता है। जैव विविधता अधिनियम को पारित किया गया है लोकसभा द्वारा 2 दिसंबर 2002 को तथा राज्यसभा के द्वारा 11 दिसंबर 2002 तक ये इसको लागू पारित किया गया। नेक्स्ट आता है भारतीय राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण स्थापित किया गया वर्ष 2003 में चेन्नई तमिलनाडु में। राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण भारत में कृषि संरक्षण में सहायक है। वह आता है आपकी जैव चोरी को रोकता है, देसी और परंपरागत आनुवांशिक संसाधनों का संरक्षण करता है। एनबीए की अनुशंसा के बिना आनुवांशिक या जैविक संसाधनों से संबंधित बौद्धिक संपदा अधिकार हेतु आवेदन नहीं किया जाता। सी सीबकर्थोन में के विश्वव्यापी मार्केट की बड़ी संभावनाएं और इस पेड़ के बेर में विटामिन और पोषक तत्व प्रचुर होते हैं। चंगेज खान ने इसका प्रयोग अपनी सेना की ऊर्जस्वीता को उत्पन्न उन्नत करने के लिए किया था और रूसी कॉस्मोनाटो ने इस तेल को कॉस्मिक विकिरणों से बचाव के लिए किया था। और भारत में यह पौधा कहाँ पाया जाता है? यह लद्दाख में पाया जाता है। नेक्स्ट आता है कथन और कारण दिए गए। कथन कहता है कि उष्णकटिबंधीय देशों में तितलियों की प्रजातियां सर्वाधिक संख्या में पाई जाती हैं। कारण कहता है कि तितलियां कम तापमान में नहीं रह सकती। तो कथन और कारण आपके सही है, जो कि एक दूसरे की व्याख्या भी कर रहे हैं। नेक्स्ट आता है कि भारत सरकार सी सीबकर्थोन की खेती को प्रोत्साहित कर रही है। इसमें पादप का महत्व होता है। यह मृदा संरक्षण के नियंत्रण में सहायक और मरुस्थलीकरण को रोकता है। इसमें पोषकीय मान और यह उच्च तुंगता वाले ठंडे क्षेत्रों में जीवित रहने के लिए भली भांति अनुकूलित होता है। भारत में लेहबेरी के नाम से लोकप्रिय पर्णपाती झाड़ी है सीबाकर्थोन, ये आपकी पर्णपाती झाड़ी है। पिछले दस वर्षों में गिद्धों की संख्या में एकाएक गिरावट आई और इसके लिए उत्तरदायी कारक एक साधारण सी दर्द निवारक दवा, जिसका उपयोग किसानों द्वारा पशुओं के लिए दर्द निवारक के रूप में बुखार के इलाज के लिए किया गया है। वह दवा कौन सी आती है? डिक्लोफेनेक सोडियम आती है। भारत में गिद्धों की कमी की अत्यधिक प्रमुख कारण है जानवरों को दर्द निवारक या डिक्लोफेनेक सोडियम देना। वह कुछ वर्ष पहले तक गिद्ध भारतीय देहातों में आमतौर पर दिखाई देते थे, किंतु आजकल वह कभी कभार ही नजर आते हैं। इस स्थिति के लिए उत्तरदायी है गो पशु मालिकों द्वारा रुग्ण पशुओं के लिए उपचार हेतु प्रयुक्त एक औषधि या डिक्लोफे डिक्लोफेनेक का देना। मॉरिशस में एक प्रजाति प्रजनन में असफल रही है, किंतु एक फसल फल खाने वाला पक्षी विलुप्त हो गया। वह पक्षी कौन था? वह एक डोडो पक्षी था। डोडो पक्षी के संदर्भ में और देखा जाए कि मॉरिशस में टम्बला कुक, जिसे डोडो वृक्ष के नाम से जाना जाता है, प्रजनन में असफल रहा, जिसकी वजह से यह लगभग विलुप्त हो रहा है। इसका मुख्य कारण है डोडो पक्षियों की विलुप्ति। भारतीय वन्य जीवन के संदर्भ में उड्डयन बलगुन या फ्लाइंग फॉक्स है, एक चमगादड़ होता है। ग्रेटर इंडियन फ्रूट बैट के नाम से जाना जाता है, इंडियन फ्लाइंग फॉक्स को जाना जाता है। डुगोंग नामक समुद्री जीव जो कि विलोपन की कगार पर है, वह एक स्तनधारी या मैमल होता है। प्रोसोफिस जूलीफोरा नामक पादप होती हैं, जिस क्षेत्र में उगता है वहां की जैव विविधता को कम करने लगता है, तो इसके संदर्भ में है। नेक्स्ट आता है आपका कि भारत में पाए जाने वाले स्तनधारी ड्यूगोंग के संदर्भ में सही है कि यह एक शाकाहारी समुद्री जानवर है और इसे वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर की अनुसूची एक में विधिक संरक्षण दिया गया। भारत की जैव विविधता के संदर्भ में Ceylon frog mouth, coppersmith barbet, grey chinned minivet, white throated redstart क्या है? यह एक पक्षी है। यह एक समुद्री स्तनधारी है जो घास खाने की इनकी आदत के कारण इन्हें समुद्री गाय कहा जाता है। वह ड्यूगोंग है। नीले मीन वृक्ष वाली महसीर मछली पाई जाती है कावेरी नदी में। मोर बाफ रस्टी या चित्तीदार बिल्ली पाई जाती है पूर्वी घाट भारत या श्रीलंका में। इरावती डॉल्फिन मिलती है बंगाल की खाड़ी में। जिन तीन मानकों के आधार पर पश्चिमी घाट, श्रीलंका और इंडो बर्मा क्षेत्रों की जीव विविधता के प्रखर स्थलों हॉटस्पॉट के रूप में मान्यता प्राप्त हुई है, वह होते आपकी जाति बहुतायतता और स्थानिकता एवं आशंका बोध के आधार पर इसको मान्यता दी गई है। नेक्स्ट आता है कि वर्ल्ड लाइफ इंटरनेशनल नामक संगठन के संदर्भ में आपका सही है कि यह संरक्षण संगठनों की विश्वव्यापी भागीदारी है। यह महत्वपूर्ण पक्षी एवं जैव विविधता क्षेत्र के रूप में ज्ञात निर्दिष्ट स्थलों की पहचान करता है। जैव विविधता हॉटस्पॉट की संकल्पना के बारे में कि यह ब्रिटिश पर्यावरणविद नॉर्मन मॉयर्स के द्वारा किया गया है। जैव सुरक्षा पर कार्टाजेना उपसंधि प्रोटोकॉल के पक्षकारों की प्रथम बैठक मॉप तेईस से सत्ताईस फरवरी दो हज़ार सात चार को मध्य संपन्न हुई। यह मलेशिया की राजधानी कुआलालंपुर में हुई थी। भारत ने जैव सुरक्षा उपसंधि या जैव विविधता पर समझौते पर हस्ताक्षर किया है तेईस जनवरी दो हज़ार एक को। जैव सुरक्षा उपसंधि या प्रोटोकॉल संबंधित है आनुवांशिक रूपांतरण रूपांतरण जीवों से। जैव सुरक्षा उपसंधि या जैव विविधता पर समझौते का सदस्य नहीं है, वह संयुक्त राज्य अमेरिका है। जैव सुरक्षा का कार्टाजेना प्रोटोकॉल कार्यान्वित करता है पर्यावरण एवं वन मंत्रालय को। बलुई और लवणीय क्षेत्र जो कि एक भारतीय पशु जाति की प्राकृतिक आवास है, उस क्षेत्र में उस पशु के कोई पक्षी नहीं है, किंतु आवास ध्वस्त होने के कारण उसका अस्तित्व खतरे में है। वह पशु कौन सा है? वह भारतीय वन्य गधा आता है। नेक्स्ट आता है कि जैव विविधता पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन के दलों का दसवां सम्मेलन आयोजित किया गया है नागोया में। जैव विविधता पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन के दलों का ग्यारहवां सम्मेलन 18 से 19 अक्टूबर 2012 के मध्य आयोजित किया गया था। यह हैदराबाद, भारत में। जैव विविधता पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन के दलों की चौदहवीं बैठक जो कि 17 से 29 नवंबर 2018 को मध्य हुई थी, वह कौन सा है? शर्म अल शेख मिस्र का है। 15 से 22 फरवरी 2020 के मध्य C M S COP thirteen आयोजित किया गया गांधीनगर, भारत में।
यूएन रेड प्लस प्रोग्राम की समुचित अभिकल्पना और प्रभावी कार्यान्वयन महत्वपूर्ण रूप से योगदान दे सकती हैं जैव विविधता के संरक्षण करने में और वन्य पारिस्थितिकी की समुत्थानशीलता के तथा गरीबी कम करने में। दो महत्वपूर्ण नदियों, जिनमें एक का स्रोत झारखंड में है और जो उड़ीसा में दूसरे नाम से जानी जाती है तथा दूसरा जिसका स्रोत उड़ीसा में है, समुद्र में प्रवाह करने में पूर्व एक से स्थान पर संगम करती है जो बंगाल की खाड़ी के कुछ ही दूर है। यह वन्य जीव तथा जैव विविधता का प्रमुख स्थल है और सुरक्षित है। वह क्षेत्र क्या कहलाता है? भीतरकनिका। प्रकृति तथा प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण के लिए अंतर्राष्ट्रीय संघ International Union for Conservation of Nature and Natural Resources तथा तथा वन्य प्राणी जात वनस्पति जात की जो संकटापन्न स्पीसीज के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार पर convention convention on international trade in endangered species of wild fauna and flora CITES के संदर्भ में सही है। इसके अंतर्गत आता है कि आयुषीन प्राकृतिक पर्यावरण के बेहतर प्रबंधन के लिए विश्व भर में हजारों क्षेत्र परियोजनाएं चलाता है। साइट्स उन राज्यों पर वैध रूप से आबद्ध कर है जो कि इसमें शामिल है और इसमें यह कन्वेंशन राष्ट्रीय विधियों के स्थान नहीं लेता है। इसके संदर्भ में ये सही है। नेक्स्ट आता है कि आयुसीएन एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जो प्रकृति संरक्षण एवं प्राकृतिक संसाधनों के सतत प्रयोग के लिए कार्यरत है। यह अंग नहीं है संयुक्त राष्ट्र का। पारिस्थितिक एवं जैव विविधता का अर्थतंत्र जैसे the economics of ecosystem and biodiversity या टीप के नाम से जाना जाता है, यह पहल किसके संदर्भ में है? यह एक विश्वव्यापी पहल है जो कि जैव विविधता के आर्थिक लाभों के प्रति ध्यान आकर्षित करने पर केंद्रित है। यह एक ऐसा उपागम प्रस्तुत करती है जो पारितंत्रों और जैव विविधता के मूल्य की पहचान, निर्देशन और अभिग्रहण में निर्णयकर्ताओं की पहचान के लिए सहायता करती है। नेक्स्ट आता है आपका कि टीप जो कि the economics of ecosystem and biodiversity संयुक्त राष्ट्र कार्यक्रम के अंतर्गत कार्य करने वाली संस्था है। इसका कार्यालय आपका जेनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित है। सिंहपुच्छ वानर या मैकॉक अपनी प्राकृतिक आवास में पाए जाते हैं। तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक में। भारत में प्राकृतिक रूप से पाए जाते हैं काली गर्दन वाला सारस, कृष्णगीव सारस, उड़नगिरी गिलहरी या कंदरी या हिमतौंदिया इसके अंतर्गत पाया जाता है। चीता को भारत में विलुप्त घोषित कर दिया गया है वर्ष उन्नीस सौ बावन में। समुद्र तल से तीन हजार से पैंतालीस सौ मीटर की ऊंचाई पर पाया जाता है आपका हिमतौंदिया। लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश का राजकीय पक्षी है। काली गर्दन वाला सारस आता है। शीत निष्क्रियता की परिघटना का परीक्षण किया जाता है चमगादड़, भालू, कृदंत या रोडेंट में। समशीतोष्ण या शीत प्रधान देशों में रहने वाले जीवों की उस निष्क्रिय या अवसन्न अवस्था को जिसमें वहां के अनेक प्राणी जाड़े की मृत्यु बताते उन्हें कहा जाता है शीत निष्क्रियता या हाइब्रेनेशन कहा जाता है। गिलहरियां, छचूंदर, चूहे, मूषक आदि स्तनधारी प्राणी होते हैं, उसमें कृदंत या कृदंत गण के या रोडेंट गण के होते हैं। उच्चतर अक्षांशों की तुलना में जैव विविधता सामान्यतः अधिक होती है निम्नतर अक्षांशों में। पर्वतीय प्रवणताओं या ग्रेडियंट में उच्चतर उन्नतांशों की तुलना में जैव विविधता सामान्यतः अधिक होती है निम्नतर उन्नतांशों के अंतर्गत।
नेक्स्ट आता है कि अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह के समुद्री समुद्री जीव जंतुओं में dugong, dolphin, whale, salt water, समुद्री कछुआ, समुद्री सांप आदि सामान्य रूप से बहुतायत में पाए जाते हैं। हिमालय श्रृंखला में पाए जाते हैं, उसे सू या टेपिर कहा जाता है। भारत में उत्तर पूर्व के सघन वनों में रहता है, स्लो लॉरिस आता है। वृक्षों में रहने वाला वह स्तनधारी जिसका जूलॉजिकल नाम एडलूरस फिलेगेंस होता है, वह रेड पांडा है। नेक्स्ट आता है, भारत में रेड पांडा प्राकृतिक रूप से पाया जाता है उत्तर पूर्वी भारत के उप हिमालयी क्षेत्रों में। यह ज्ञान के विकास ग्रहण के लिए व्यवहारिक अनुभव का बेहतर नीतियों हेतु पर समर्थन, पक्ष समर्थन करने के लिए क्षेत्र स्तर का कार्य करता है, वह वेटलैंड इंटरनेशनल के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट आता है आपका वेटलैंड इंटरनेशनल के संदर्भ में, जो कि एक गैर सरकारी एक और गैर लाभकारी वैश्विक संगठन है, जो आर्द्र भूमियों एवं उनके संसाधनों को बनाए रखने और उन्हें पुनः स्थापित करने हेतु एक कार्यरत है। इसका मुख्यालय आपका नीदरलैंड में स्थित है। भारत रामसर अभिसमय का एक पक्षकार है और इसने बहुत से क्षेत्रों में रामसर स्थल घोषित किया है। इसमें कथन जो इस समय अभिसमय के संदर्भ में सर्वोत्तम रूप बताता है, इन स्थलों के अनुरक्षण कैसे किया जाना चाहिए। इसके अंतर्गत इन सभी स्थलों का पारिस्थितिकी तंत्र के उपागम से संरक्षण किया जाए, जो कि साथ साथ उनके धारणीय उपयोग की अनुमति दी जाए। भारत में आर्द्रभूमियों के संरक्षण हेतु प्रथम बाध्यकारी कदम उठाया गया राष्ट्रीय पर्यावरण नीति 2006 के द्वारा। आर्द्रभूमि संरक्षण प्रबंधन नियम घोषित किया गया है 2010 में। भारत रामसर अभिसमय का एक पक्षकार है और उसने बहुत से क्षेत्रों को रामसर स्थल घोषित किया है, ताकि इन सभी स्थलों का पारिस्थितिकी तंत्र उपागम से संरक्षण किया जाए और साथ साथ अनुमति दी जाए तो वह उनके धारणीय उपयोग के लिए होता है। नेक्स्ट आता है कि यदि अंतर्राष्ट्रीय महत्व के किसी आर्द्रभूमि को मॉन्ट्रियल रिकॉर्ड के अधीन लाया जाता है तो इसका अभिप्राय होता है कि मानव हस्तक्षेप के परिणामस्वरूप आर्द्रभूमि में पारिस्थितिकी स्वरूप में परिवर्तन हो रहा है या हो गया है या होना संभावित है। पारिस्थितिकी निकाय के रूप में आर्द्रभूमि के संदर्भ में देखा जाए तो यह पोषक पुनर्प्राप्ति, चक्रण हेतु पौधों द्वारा अवशोषण के माध्यम से भारी धातुओं को अवमुक्त करने हेतु तलछट रोक कर नदियों के गादीकरण कम करने हेतु होता है। जलीय तथा सूक्ष्म स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र के बीच के क्षेत्र को क्या कहा जाता है? आर्द्रभूमि क्षेत्र कहा जाता है। भारत में तटीय आर्द्रभूमि तथा कुल भौगोलिक क्षेत्र या आंतरिक आर्द्रभूमि के कुल भौगोलिक क्षेत्र होता है, वह कम होता है। जैव द्रव्यमान का वार्षिक उत्पादन न्यूनतम होता है गहरे सागर में। जैव द्रव्यमान के उत्पादन की दृष्टि से प्रथम स्थान पर आता है आपका उष्णकटिबंधीय वर्षावन। टुमारोज बायोडायवर्सिटी पुस्तिका की लेखक कौन रही हैं? वंदना शिवा। जैव विविधता के संबंध रखते हैं खाद्य एवं कृषि हेतु पादप आनुवांशिक संसाधनों के विषय में अंतर्राष्ट्रीय संधि मरुभवन का का सामना करने हेतु संयुक्त राष्ट्र अभिसमय विश्व विरासत अभिसमय इसके अंतर्गत आता है। अब आता है आपका नेक्स्ट टॉपिक हरित गृह प्रभाव और जलवायु परिवर्तन के संदर्भ में। इसमें पहला आता है कि वर्ष उन्नीस में विश्व पर्यावरण सम्मेलन आयोजित किया गया क्योटो में। जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र संघ का कन्वेंशन ढांचा ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में कमी से संबंधित है। यूरोपीय संघ द्वारा विकासशील देशों में वातावरण तथा साथ वार्तालाप तथा सहयोग से वर्ष 2007 में स्थापित किया गया भूमंडलीय जलवायु परिवर्तन संधि को यह लक्ष्याधीन विकासशील देशों को उनकी विकास नीतियों और बजटों में जलवायु परिवर्तन के एकीकरण हेतु प्रदान करती है तकनीकी एवं वित्तीय सहायता। भारत में जलवायु परिवर्तन से सामाजिक तनाव हो रहे हैं, जिनमें वृद्धि हो रही है।
मौसम की चरम दशा की बारंबारता एवं तीव्रता से खाद्य सुरक्षा पर प्रभाव पड़ता है, वह नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। वायुमंडल में प्राकृतिक संतुलन के लिए कार्बन डाइऑक्साइड की उपयुक्त सांद्रता है 0.03 परसेंट। जलवायु परिवर्तन के प्रमुख कारक होते हैं जीवाश्मिक ईंधन का अधिकाधिक प्रज्वलन, तेल चालित सौर चालितों की संख्या, विस्फोटन और अत्यधिक वनोन्मूलन इसके अंतर्गत आता है। कार्बन डाइऑक्साइड के मानवोद्भवी उत्सर्जनों के कारण आसन्न भूमंडलीय तापन के न्यूनीकरण के संदर्भ में कार्बन प्रच्छादन हेतु संभावित स्थान होते हैं। वह परित्यक्त और गैर लाभकारी कोयला, संस्तर तेल, गैस भंडार, निशेष और भूमिगत गंभीर लवणीय शैल समूह इसके अंतर्गत आते हैं। झारखंड राज्य ने जलवायु केंद्र में स्थापित किया हुआ है वह संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूएनडीपी के सहयोग से। जलवायु परिवर्तन पर झारखंड कार्य योजना प्रकाशित की गई है वर्ष 2013 से 2014 में। झारखंड जलवायु परिवर्तन कार्य योजना रिपोर्ट के अनुसार सबसे संवेदनशील जिला आपका सरायकेला खरसावां है। नेक्स्ट आता है कि जलवायु परिवर्तन का कारण है ग्रीन हाउस गैस है, ओजोन परत का क्षरण तथा प्रदूषण का होना। जीवाश्म ईंधन के जलने से वायुमंडल में ग्रीन हाउस गैसों में वृद्धि तथा ओजोन परत का अवक्षय का प्रमुख कारण है जलवायु परिवर्तन का होना। नेक्स्ट आता है कि वर्ष 2015 में इक्कीसवां जलवायु सम्मेलन हुआ था पेरिस में। 2019 में पच्चीसवां जलवायु सम्मेलन मैड्रिड स्पेन में हुआ। 2021 में छब्बीसवां जलवायु परिवर्तन ग्लासगो यूनाइटेड किंगडम में हुआ। अब आता है ग्रीन हाउस इफेक्ट से क्या अभिप्राय है, ग्रीन हाउस की क्या प्रक्रिया है। ग्रीन हाउस जिसमें वायुमंडलीय कार्बन डाइऑक्साइड द्वारा इंफ्रारेड विकिरण शोषित कर लिए जाने से वायुमंडल का तापमान बढ़ता है। वह प्राकृतिक प्रक्रिया जिसके द्वारा किसी ग्रह या उपग्रह के वातावरण में कुछ मौजूद गैसें उस ग्रह या उपग्रह के वातावरण के तापमान को अपेक्षाकृत अधिक बनाने में मदद करती है, वह ग्रीन हाउस प्रभाव होता है। ग्रीन हाउस प्रभाव के बारे में गैसों के वायुमंडल में जमा होने से पृथ्वी के वातावरण पर गर्म होना है। ग्रीन हाउस गैसों की संकल्पना की गई थी जोसेफ फोरियर के द्वारा। क्योटो प्रोटोकॉल संबंधित है आपका जलवायु परिवर्तन से। क्योटो प्रोटोकॉल एक अंतर्राष्ट्रीय समझौता है जो कि संबद्ध है यूएनएफसीसी से, United Nation Framework Convention on Climate Change से। क्या सही कथन दिया गया है कि क्योटो उपसंधि वर्ष 2005 में लागू हुई। मैथेन कार्बन डाइऑक्साइड की तुलना में ग्रीन हाउस गैसों के रूप में अधिक हानिकारक होती है। किसी गैस के अणुओं की दक्षता उस गैस के वायुमंडलीय जीवन काल पर निर्भर करती है। वह गैस का वैश्विक तापन विभव होता है जिसे ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल कहा जाता है। पर्यावरण में ग्रीन हाउस गैसों के प्रभाव में वृद्धि होती है कार्बन डाइऑक्साइड के कारण। Nitrogen oxide, carbon dioxide, methane, ozone कौन सी ग्रीन हाउस गैसों में प्राकृतिक रूप से वायुमंडल में नहीं पाई जाती, वह नाइट्रोजन ऑक्साइड होती है। वायुमंडल में उपस्थित वह गैस जो तापीय अवरक्त विकिरण की रेंज के अंतर्गत विकिरणों को अवशोषण एवं उत्सर्जन करती है वह ग्रीन हाउस गैस होती है। Oxygen, carbon monoxide, chlorofluorocarbon, methane के ग्रीन हाउस गैस नहीं होता है, तो इसमें ओजोन में आपके ऑक्सीजन में ग्रीन हाउस गैस नहीं होते हैं। जो गैस समूह जो ग्रीन हाउस गैस प्रभाव को योगदान देती है वह जल वाष्प, कार्बन डाइऑक्साइड तथा मीथेन आता है। वायुमंडल के अंदर मीथेन एक या दो दशक में ऑक्सीकृत हो जाता है सुएटो में। ग्रीन हाउस गैसों के मुख्य घटक आते हैं कार्बन डाइऑक्साइड, जल वाष्प, नाइट्रस ऑक्साइड, मीथेन और ओजोन आता है। प्राकृतिक रूप से पाई जाने वाली ग्रीन हाउस गैसों में सर्वाधिक ग्रीन हाउस इफेक्ट जलवाष्प में होता है। नेक्स्ट आता है आपका कि मीथेन, जलवाष्प, आर्गन, कार्बन डाइऑक्साइड में वैश्विक उष्णमन के लिए उत्तरदायी नहीं है, आर्गन आता है। मई 2011 में विश्व बैंक के साथ हुए उत्सर्जन ह्रास क्रय समझौते के बारे में सही है। क्या समझौता दस वर्ष के लिए लागू रहेगा और यह समझौता हिमाचल प्रदेश की एक परियोजना के लिए कार्बन क्रेडिट सुनिश्चित करने के लिए समझौते के अनुसार एक टन कार्बन डाइऑक्साइड को क्रेडिट इकाई के रूप में समतुल्य होगा। एक गैस जो धरती पर जीवन के लिए हानिकारक और लाभदायक होता है वह दोनों कार्बन डाइऑक्साइड है। वर्तमान में कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन में सर्वाधिक योगदान देने वाला देश आपका चीन आता है। वह देश जिसे दुनिया में कार्बन नेटिव देश के रूप में जाना जाता है वह भूटान है। दो वर्ष दो हज़ार बाईस में ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में भारत किस स्थान पर रहा है? वह नौवें स्थान पर रहा है। वह पदार्थ जो सार्वत्रिक तापमान उत्पन्न करने में योगदान देते हैं वह मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड और जलवाष्प आता है। Methane, nitrous oxide, chlorofluorocarbon, hydrogen में ग्रीन हाउस गैस नहीं है, हाइड्रोजन आता है। Carbon dioxide, methane, nitrous oxide तथा नाइट्रोजन में हरित गैस नहीं है, नाइट्रोजन आती है। मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड, जलवाष्प वह गैस जो ग्लोबल वार्मिंग के लिए जिम्मेदार है उसमें कार्बन डाइऑक्साइड आता है। Carbon dioxide gas global warming में सबसे ज़्यादा जिम्मेदार है क्योंकि वायुमंडल में इसकी सांद्रता अन्य ग्रीन हाउस गैसों की तुलना में बहुत अधिक होती है। भूमंडलीय उष्णता या ग्लोबल वार्मिंग के परिणाम स्वरूप होता है। हिमनदी द्रवीभूत होने लगी है, समय से पूर्व आम में बौर आने लगे हैं तथा स्वास्थ्य पर कुप्रभाव पड़ा है। वह भूमंडलीय उष्णता या ग्लोबल वार्मिंग के कारण होता है। नेक्स्ट आता है कि वैश्विक ताप के असर को इंगित करता है हिमानी का पिघलना, सागरी तल में उत्थान, मौसमी दशाओं में परिवर्तन, ग्लोबलीय तापमान में वृद्धि का होना। वैश्विक ताप वृद्धि के प्रभाव के संदर्भ में देखा जाए तो समुद्र जल का बढ़ना, हिम नदी का पिघलना, बीमारियों का फैलना, विवाल भित्ति का विरंजन होना इसका प्रमुख कारण है। भूमंडलीय ऊष्मन की आशंका वायुमंडल में जिसकी बढ़ती हुई सांद्रता के कारण बढ़ रही है वह होता है कार्बन डाइऑक्साइड। एक सर्वाधिक भंगुर पारिस्थितिकी तंत्र है जो कि जैव वैश्विक तापन द्वारा सबसे पहले प्रभावित होता है वह आर्कटिक तथा ग्रीनलैंड हिमचादर के रूप में। वायु में कार्बन डाइऑक्साइड की बढ़ती हुई मात्रा में वायुमंडल का तापमान धीरे धीरे बढ़ रहा है क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड सौर विकिरण के अवरक्त अंश को अवशोषित करती है। हरित गृह प्रभाव जो होता है वैश्विक तापमान में वृद्धि करता है। वैश्विक उष्ण के फलस्वरूप जिसकी बारंबारता तथा प्रचंडता बढ़ रही है वह चक्रवात, तूफान और बवंडर आता है। नेक्स्ट आता है आपका कि गैस जो धान के खेतों के लिए उत्सर्जित होती है उसमें भूमि के तापमान में वृद्धि होती है वह मीथेन है। मीथेन जल में अणुओं में घिरकर निम्न ताप तथा उच्च दाब पर क्रिस्टलीय संरचना के रूप में बर्फ के समान जम जाती है उसे मीथेन हाइड्रेट कहा जाता है। मीथेन हाइड्रेट के विशाल निक्षेप पाए जाते हैं उत्तर ध्रुवीय टुंड्रा और समुद्र अर्धस्थल में पाए जाते हैं। मीथेन उत्सर्जित होती है धान के खेतों में दीपक की बाम्बी से। प्रमुख ग्रीन हाउस गैस मीथेन के स्रोत हैं जैसे धान के खेत, कोयले की खान, पालतू पशु, दीमक की बाम्बी और आर्द्रभूमि आता है। मीथेन के उत्सर्जन के प्राकृतिक स्रोत आते हैं आर्द्रभूमि, समुद्र और हाइड्रेट। मानव की क्रिया में जलवायु से सर्वाधिक प्रभावित होती है कृषि से। जुगाली करने वाले पशुओं से जिस प्रकार की प्रमुख ग्रीन हाउस गैसों का निष्करण होता है वह मीथेन है। मीथेन सी एच फोर गैस को कहते हैं मार्स गैस कहा जाता है।
एक आंदोलन जिसमें प्रतिभागी प्रतिवर्ष एक दिन निश्चित दिन एक घंटे बिजली बंद कर देते हैं तो यह जलवायु परिवर्तन और पृथ्वी को बचाने की आवश्यकता के बारे में जागरूकता लाने का आंदोलन है, वह पृथ्वी काल होता है। जलवायु परिवर्तन और पृथ्वी को बचाने की आवश्यकता के बारे में जागरूकता लाने के लिए World Wide Fund for Nature द्वारा आयोजित किया जाने वाला एक विश्वव्यापी आंदोलन है, वह एक पृथ्वी काल या अर्थ आवर होता है। पचास से अधिक देशों द्वारा समर्थित संयुक्त राष्ट्र का मौसम परिवर्तन समझौता प्रभावी हुआ है मार्च 2021 मार्च 21 से उन्नीस सौ चौरानवे में। यह सरकार तथा व्यवसाय को नेतृत्व देने वाले व्यक्तियों के लिए ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन को समझने, परिमाण निर्धारित करने और प्रबंधन हेतु अंतर्राष्ट्रीय लेखाकरण साधन है ग्रीन हाउस गैस प्रोटोकॉल के संदर्भ में। वर्ल्ड रिसोर्स इंस्टीट्यूट तथा World Business Council on Sustainable Development द्वारा किया जाता है ग्रीन हाउस गैस प्रोटोकॉल का विकास करना। क्योटो प्रोटोकॉल प्रभावी हुआ है तो वर्ष 2005 में। जापान के क्योटो शहर में हुए यूएनएफसीसी के तीसरे सम्मेलन में क्योटो प्रोटोकॉल को स्वीकार किया गया है ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ संतानवे को। क्योटो प्रोटोकॉल समझौते के अनुसार अधिक ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन करने वाले देशों के लिए उत्सर्जन में वर्ष 2008 से 2012 तक की जो कटौती का प्रावधान किया गया है वह पाँच दशमलव दो परसेंट की कटौती है। वर्ष 2015 में यूएनएफसीसी में बैठकों में विकसित देशों में वैश्विक तापन में अपनी जिम्मेदारी स्वीकार की है। साथ ही कई देशों की सहायता से वर्ष 2020 में जलवायु निधि जमा करने की जो प्रतिबद्धता जताई है वह सौ अरब डॉलर रही है। नेक्स्ट आता है आपका कि विश्व के तापमान के आंकड़ों को इकट्ठा करने के लिए वैश्विक वायुमंडल चौकसी स्टेशन स्थापित किए गए हैं अल्जीरिया, ब्राजील और केन्या में। सीडीएम के लिए सत्य नहीं है। सीडीएम के लिए विकसित देशों को विकासशील देशों की परियोजना में पूंजी लगाने का निषेध करता है। नेक्स्ट आता है कि सीडीएम या क्लीन डेवलपमेंट मैकेनिज्म ग्लोबल वार्मिंग की कमी के लिए हरित गृह गैस के उत्सर्जन को नियंत्रित करने की प्रणाली है जो सामने आई है क्योटो प्रोटोकॉल के तहत। सीओ टू उत्सर्जन तथा भूमंडलीय तापमान के संदर्भ में यूएनएफसीसी के अंतर्गत उस बाजार संचालित युक्ति का नाम जो विकासशील देशों को विकसित देशों में निधियां प्रोत्साहन उपलब्ध कराती है ताकि वे अच्छी प्रौद्योगिकियां अपनाकर ग्रीन हाउस गैसों को उत्सर्जन कम कर सके, वह स्वच्छ विकास युक्ति है। ग्रामीण सड़क निर्माण पर्यावरणीय दीर्घोपयोगिता को सुनिश्चित करने, कार्बन पदचिन्ह को हटाने के प्रयोग किया जाता है। ताम्र स्लैग, शीत मिश्रित एसफाल्ट, जियो टेक्सटाइल इसके अंतर्गत आता है। कार्बन जमाओं या कार्बन क्रेडिट्स के बारे में स्वच्छ विकास युक्ति है क्योटो नवाचार युक्तियों में से एक। एनेक्स फर्स्ट के विकसित देश गैर एनेक्स फर्स्ट देशों में स्वच्छ विकास युक्ति परियोजनाओं में कार्यान्वित कर प्राप्त कर सकते हैं कार्बन क्रेडिट। सीडीएम के अंतर्गत कार्यान्वित होने वाली परियोजनाओं में एनेक्स फर्स्ट देशों के द्वारा कार्यान्वित की जाती है, परंतु इन परियोजनाओं को गैर एनेक्स फर्स्ट विकासशील देशों में किया जाता है, वह क्रियान्वित होता है। यूएनएफसीसी के क्योटो प्रोटोकॉल की धारा 12 के अंतर्गत आपका स्वच्छ विकास युक्ति आता है जिसे क्लीन डेवलपमेंट मैकेनिज्म कहा जाता है। एक टन कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा को घटाने से प्राप्त होती है एक सीईआर होता है।
जैव विविधता अभिक्षमा या कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी का पूरक प्रोटोकॉल जो कि जैव विविधता, जैव प्रौद्योगिकी द्वारा उत्पन्न जीवित संशोधित जीवों द्वारा उत्पन्न संभावित खतरों में जैव विविधता की रचना करने हेतु प्रतिबद्ध है, वह कार्टाजेना प्रोटोकॉल है। आनुवांशिक संसाधनों को प्राप्त करने और उनसे मिले लाभों को समुचित या निष्पक्ष बंटवारे के संदर्भ में आपका नागोया प्रोटोकॉल आता है। सही सुमेलित दिए गए हैं, जैसे प्रथम विश्व जलवायु सम्मेलन उन्नीस सौ नवासी, प्रथम पृथ्वी शिखर सम्मेलन एजेंडा 21 और पृथ्वी शिखर सम्मेलन प्लस फाइव उन्नीस सौ संतानवे इसके अंतर्गत आता है। जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन दो कॉप ट्वेंटी वन आयोजित हुआ है पेरिस में। जलवायु परिवर्तन संयुक्त राष्ट्र कॉप ट्वेंटी फाइव मैड्रिड स्पेन में आयोजित हुआ है। जलवायु परिवर्तन संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन कॉप ट्वेंटी सिक्स आपका ग्लासगो यूनाइटेड किंगडम में आयोजित हुआ है और कॉप ट्वेंटी सिक्स में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा पंचरमत की चर्चा की गई है। नेक्स्ट आता है कि वर्ष 2030 के लिए भारत अपने कार्बन उत्सर्जन में कमी करेगा एक अरब टन की। वर्ष 2030 में भारत अपनी ऊर्जा आवश्यकताओं को 50 परसेंट पूरा करेगा नवीनीकरण ऊर्जा से। वर्ष 2030 तक भारत द्वारा गैर जीवाश्म ऊर्जा क्षमता को बढ़ाया जाएगा 500 गीगावाट तक। भारत द्वारा अपनी अर्थव्यवस्था की कार्बन तीव्रता को पचास पैंतालीस प्रतिशत से कम कर दिया गया है 2030 तक। भारत द्वारा सकल मूल्य कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य प्राप्त किया गया है 2070 तक। भारत सरकार द्वारा प्रथम जलवायु परिवर्तन में राष्ट्रीय कार्य योजना जारी की गई है 30 जून 2008 को। एन ए पी सी सी में कुल मिशन आपके आठ आते हैं। कार्बन निषेचन में सर्वोत्तम वर्णित करता है वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की बढ़ी हुई सांद्रता के कारण बढ़ी हुई पादप वृद्धि को। क्योटो प्रोटोकॉल के तहत पर्यावरण में कार्बन उत्सर्जन की कमी करने के लिए लागू की गई है कार्बन क्रेडिट प्रणाली। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कार्बन क्रेडिट का क्रय विक्रय किया जाता है उनके वर्तमान बाजार के मूल्य के अनुसार। कार्बन क्रेडिट का दृष्टिकोण शुरू हुआ है क्योटो प्रोटोकॉल से। Bio carbon and fund initiative for sustainable forest landscape का प्रबंधन किया गया है विश्व बैंक के द्वारा। Bio carbon fund initiative for sustainable forest landscape एक बहुपक्षीय कोष है और यह कोष स्थलीय क्षेत्रों में कमी को बढ़ावा देता है ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन से। नेक्स्ट आता है कि यह सरकारों, व्यवसायों, नागरिक समाज और देसी जनों इंडिजिनस पीपल्स की एक वैश्विक भागीदारी और यह देशों के उनके वनोन्मूलन, वन निम्नीकरण, उत्सर्जन को कम करने, reducing emissions from deforestation and forest degradation REDD plus प्रयासों में वित्तीय एवं तकनीकी सहायता प्रदान करने में मदद करता है। वह आपका कार्बन कार्बन भागीदारी सुविधा फॉरेस्ट कार्बन पार्टनरशिप फैसिलिटी के अंतर्गत आता है। वन कार्बन भागीदारी सुविधा विश्व बैंक का एक कार्यक्रम है जो जून 2008 में प्रारंभ किया गया है। वैज्ञानिक दृष्टिकोण यह बताता है कि विश्व तापमान पूर्व औद्योगिक स्तर पर दो डिग्री सेल्सियस से अधिक नहीं बढ़ना चाहिए और यदि विश्व तापमान पूर्व औद्योगिक स्तर से तीन डिग्री सेल्सियस पर पारी पर बढ़ता है तो वह विश्व भर को संभावित असर होगा। कि स्थलीय जीवमंडल एक नेट कार्बन स्रोत की ओर प्रवृत्त होगा और विस्तृत प्रवाल मृतता घटित होगी। मूवमेंट फॉर चेंज या क्लाइमेट न्यूट्रल नाउ नामक पहल लॉन्च की गई है यूएनएफसीसी के सचिवालय के द्वारा। आईपीसीसी या intergovernmental panel on climate change द्वारा प्रकाशित एसेसिंग की vulnerability and the risk from climate change नामक रिपोर्ट यदि रिपोर्ट के अनुसार यदि विश्व तापमान पूर्व औद्योगिक स्तर से दो डिग्री सेल्सियस बढ़ जाता है तो पृथ्वी के पारिस्थितिकी तंत्र का रूपांतरण हो जाएगा एक बटे छः भाग का। यदि विश्व की तापमान पूर्व औद्योगिक स्तर में तीन डिग्री सेल्सियस से अधिक बढ़ जाता है तो स्थलीय जीवमंडल का नेट कार्बन स्रोत की ओर प्रवृत्त होगा, साथ ही विलुप्त होने की कगार पर पहुंच जाएगा। वह तीन परसेंट तीस परसेंट तक ज्ञात प्रजातियां। उन्नीस सौ ईस्वी के बाद पृथ्वी के औसत तापमान में वृद्धि देखी गई है एक सौ आठ डिग्री, एक दशमलव आठ डिग्री फ़ारेनहाइट की। नेक्स्ट आता है कि मानव गतिविधियों को प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष आलंबन प्रदान करने में उत्पन्न ग्रीन हाउस गैसों की कुल मात्रा को कहा जाता है कार्बन पदचिन्ह। यूएनईपी द्वारा समर्थित कार्बन कॉमन कार्बन मैट्रिक को विकसित किया गया है संपूर्ण विश्व में निर्माण कार्यों के कार्बन पदचिन्ह के आकलन करने के लिए। हाल के वर्षों में मानव गतिविधियों के कारण वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता में बढ़ोतरी हुई, किंतु उसमें बहुत सी वायुमंडल में निचले भाग में नहीं रहती क्योंकि समुद्र में पादप प्लवक प्रकाश संश्लेषण कर लेते हैं। नेक्स्ट आता है कि यदि किसी महासागर का पादप प्लवक किसी कारण से पूर्णतः नष्ट हो जाए तो इसका प्रभाव पड़ता है। कार्बन सिंक के रूप में महासागर पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा, जो कि महासागर की खाद्य श्रृंखला को प्रतिकूल प्रभाव पड़ाएगा। फिर जलवायु परिवर्तन में खगोलीय सिद्धांत से संबंधित है पृथ्वी की कक्षा की उत्केंद्रता, जो कि अंडाकार कक्षीय मार्ग का होना, पृथ्वी के घूर्णन अक्ष की त्रियका या झुकाव का होना और विषुव आयन जो कि पृथ्वी की सूर्य से अपसौर या उपसौर की स्थिति का होना, इसके संदर्भ में खगोलीय सिद्धांत से संबंधित होता है। नेक्स्ट आता है आपका कि जलवायु परिवर्तन से संबंधित सिद्धांत दिए जो कि पृथ्वी की लंबी अवधि में कक्षीय स्थिति से संबंधित है, उसे मिलुटिन मिलानकोविच कहा जाता है। पृथ्वी की ध्रुवीय परावस्था बदलना जलवायु परिवर्तन के लिए कारक होता है, जिसमें मिलुटिन मिलानकोविच का है। जलवायु परिवर्तन का क्रायोजेनिक संकेतक प्राप्त किया जाता है आइस कोर से। किसी ग्लेशियर या बर्फ की चादर में छेद कर प्राप्त किया गया एक बेलाकार नमूना होता है, एक हिमतत्व है। नेक्स्ट आता है कि भारत की जलवायु परिवर्तन पर प्रथम राष्ट्रीय क्रिया योजना प्रकाशित होती है वर्ष 2008 में। भारत सरकार की जलवायु कार्य योजना क्लाइमेट एक्शन प्लान के आठ मिशन में सम्मिलित नहीं है। आणविक ऊर्जा ग्लोबलीय ताप वृद्धि का सबसे महत्वपूर्ण परिणाम यह है कि इससे ध्रुवीय बर्फ की टोपियों के पिघलने के ताप में वृद्धि होती है समुद्र की सतह में। ग्लोबलीय ताप वृद्धि में विश्व के समस्त द्वीप जो डूब जाते हैं मूंगे के कारण। यह संभावना है कि 2044 तक फिजी द्वीप डूब जाएगा और समुद्र तल के बढ़ने से इसी वर्ष में एक गंभीर संकट छा जाएगा। यह नीदरलैंड पर है। फिर आता है कि आईपीसीसी की वर्ष दो हज़ार उन्नीस सौ से इक्कीस सौ के बीच समुद्री सतह पर वृद्धि का अनुमान है जीरो पॉइंट थ्री थ्री से जीरो पॉइंट फोर फाइव मीटर की वृद्धि का होता है। नेक्स्ट आता है आपका कि मैनचेस्टर विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों ने हाल ही में भू अभियंत्रण द्वारा पैसिफिक महासागर के ऊपर चमकीले बादल उत्पन्न कर ग्लोबल वार्मिंग के बढ़ने पर रोक लगाने का सुझाव दिया है और इसकी पूर्ति के लिए वातावरण में छिड़का जाता है समुद्री जल को। जुलाई 2018 में सफल वायु गुणवत्ता और मौसम पूर्वानुमान प्रणाली का उद्घाटन किया गया है डॉक्टर हर्षवर्धन तत्कालीन पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री के द्वारा। नेक्स्ट आता है कि वैश्विक जलवायु परिवर्तन के संदर्भ में जो पद्धतियां मृदा में कार्बन प्रच्छादन या संग्रहण में सहायक हैं वह समुच्च बांध, अनुपात सस्यन या शून्य जुताई होती हैं। United Nation Framework Convention on Climate Change एक अंतर्राष्ट्रीय संधि है जिसका गठन हुआ था रियो डी जेनेरियो में उन्नीस सौ बानवे में संयुक्त राष्ट्र संघ के पर्यावरण व विकास सम्मेलन UN Conference on Environment and Development के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट आता है कि अभी राष्ट्रीय निर्धारण निर्धारित अनुसंधान पद को कभी कभी समाचारों में देखा जाता है। इस संदर्भ है जलवायु परिवर्तन का सामना करने के लिए विश्व के देशों द्वारा बनाई गई कार्य योजना के अंतर्गत। भारत की कार्य योजना के तहत वृक्ष लगाकर कार्बन सिंक को बढ़ावा देना, प्रदूषण उपशमन, स्वच्छ ऊर्जा विशेषकर नवीनीकरण ऊर्जा को बढ़ावा देना, ऊर्जा दक्षता को बढ़ाना इत्यादि शामिल है। आई ए I N D C C के उपलक्ष्यों से कानकुन सम्मेलन में प्रावधान किया गया एक हरित जलवायु कोष का। नेक्स्ट आता है डरबन में आयोजित जलवायु परिवर्तन सभा की स्थापना हुई थी हरित जलवायु कोष में, जो कि जीसीएफ के विकासशील देशों को जलवायु परिवर्तन का सामना करने हेतु अनुकूलन और न्यूनीकरण पद्धतियों को सहायता देने के लिए आशय है कि हरित जलवायु निधि होती जो कि क्लाइमेट, ग्रीन क्लाइमेट फंड के अंतर्गत है। ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी, जापान, न्यूजीलैंड में से विश्व का पहला देश जिसने भूमंडलीय तापमान के प्रतिकरण के लिए कार्बन टैक्स लगाने का प्रस्ताव लगा है, रखा है, वह न्यूजीलैंड है। थाईलैंड, चीन, सिंगापुर, मलेशिया में से वह देश जिसने ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में कमी लाने हेतु 2019 में कार्बन टैक्स लगाने की घोषणा की है, वह सिंगापुर है। आर्गन गैस एक नॉन ग्रीन हाउस गैस है। बड़े पैमाने पर चावल की खेती के लिए कुछ क्षेत्र संभवतः वैश्विक तापमान में योगदान दे रहे हैं और इसके कारण उनके उत्तरदायी हटाया जा रहा है। चावल की खेती में यह संबद्ध अवायवीय परिस्थितियां मीथेन के उत्सर्जक का कारक है। जब नाइट्रोजन आधारित उर्वरक प्रयुक्त किए जाते हैं तब कृष्ण मृदा में नाइट्रस ऑक्साइड का उत्सर्जन होता है, इसके संदर्भ में आता है। नेक्स्ट आता है आपका कि एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कोऑपरेशन या एपेक के संबंध में सही है कि विश्व की कुल ऊर्जा उपयोग के लगभग 60 परसेंट ऊर्जा का उपयोग करते हैं और विश्व की कुल हरित गैसों में निस्सारण में लगभग 60 परसेंट के लिए उत्तरदायी होती है और ये क्योटो प्रोटोकॉल के समर्थन देना चाहते हैं। नेक्स्ट आता है ओजोन परत क्षरण के बारे में। ओजोन परत क्षरण जो कि विश्व ओजोन दिवस 2021 में मुख्य थीम जो रही है वह Montreal protocol keeping us our food and vaccine cool रहा है। फिर नेक्स्ट आता है कि सूर्य के प्रकाश में पराबैंगनी विकिरण की अभिक्रिया पैदा होती है ओजोन में। ओजोन परत मुख्यतः जहां अवस्थित रहती है वह स्ट्रेटोस्फीयर है। स्ट्रेटोस्फीयर या समतापमंडल के निचले हिस्से में पृथ्वी से लगभग 10 किलो से 50 किलोमीटर की ऊंचाई में, में पर अवस्थित होती है आपकी ओजोन परत। ओजोन परत का सर्वाधिक संकेंद्रण पृथ्वी से करीब पंद्रह से तीस किलोमीटर पर है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन के लिए सत्य नहीं है कि यह ग्रीन हाउस प्रभाव में योगदान नहीं देती है। क्लोरीन, फ्लोरीन कार्बन के मानव निर्मित यौगिक है सीएफसी। ओजोन क्षेत्र के लिए उत्तरदायी है आपका सीएफसी। वायुमंडल में उपस्थित ओजोन द्वारा जो विकिरण अवशोषित किया जाता है वह पराबैंगनी है। ओजोन के तीन परमाणुओं से मिलकर बनने वाली ये गैस आती है आपका ओजोन। ऊपरी वायुमंडल में ओजोन परत के रूप में पृथ्वी पर जीवन को बचाती है अल्ट्रावायलेट किरणों से। ओजोन परत मानव के लिए उत्तरदायी है क्योंकि यह सूर्य की अल्ट्रावायलेट किरणों को पृथ्वी पर आने नहीं देती है। वायुमंडल में उपस्थित ओजोन परत का अवशोषित करती है अल्ट्रावायलेट किरणों को। सूर्य से आने वाली हानिकारक पराबैंगनी किरणें का कारण होता है त्वचीय कैंसर का। अधिक समय तक सूर्य की पराबैंगनी किरणों के शरीर पर पड़ने से हो सकता है डीएनए के अनुवांशिक उत्परिवर्तन का। ओजोन परत संरक्षण दिवस मनाया जाता है 16 सितंबर को। क्लोरीन, फ्लोरीन, ऑक्सीजन से बना मानव निर्मित गैसीय और ध्रुवीय पदार्थ जो कि रेफ्रिजरेटर तथा वातानुकूलित यंत्रों में शीतकारक के रूप में कार्य करता है वह क्लोरोफ्लोरोकार्बन होता है। वायुमंडल में ध्रुवीय मार्गों में ओजोन का निर्माण धीमी गति से होता है तथा ओजोन के क्षरण का प्रभाव सर्वाधिक परिलक्षित होता है वह ध्रुवों के ऊपर।
नेक्स्ट आता है कि ओजोन परत को सर्वाधिक नुकसान पहुंचाने वाला प्रदूषक है आपका क्लोरोफ्लोरोकार्बन। वायुमंडल में जिसकी उपस्थिति से ओजोनोस्फीयर में ओजोन परत का क्षरण होता है वह क्लोरोफ्लोरोकार्बन है। ऊपरी वायुमंडल की ओजोन परत के क्षरण का कार्बन कारण आपका क्लोरोफ्लोरोकार्बन होता है। ओजोन परत की क्षीणता के लिए उत्तरदायी नहीं है विलायक के रूप में प्रयुक्त मैथिल क्लोरोफॉर्म। ओजोन की सर्वाधिक सांद्रता मिलती है स्ट्रेटोस्फीयर में। ओजोन परत की क्षीणता के लिए उत्तरदायी गैस आती है CFC, halogens, nitrous oxide, trichloroethylene, halons one two one one और thirteen one three one zero zero one आता है। नेक्स्ट आता है कि वह ग्रीन हाउस गैस जिसके द्वारा ट्रोपोस्फीयर में ओजोन प्रदूषण नहीं है वह कार्बन मोनोऑक्साइड है। ओजोन क्षेत्र का निर्माण सर्वाधिक होता है अंटार्कटिका के ऊपर। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जिसके संरक्षण में संबंधित है वह ओजोन परत है। एक जनवरी उन्नीस सौ नवासी को प्रभावी हुआ था मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। नेक्स्ट आता है कि मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल से संबंधित है ओजोन परत के क्षय को रोकने से। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल से संबंधित है आपका क्लोरोफ्लोरोकार्बन। संताप मंडल में ओजोन के स्तर को प्राकृतिक रूप से विनियमित किया जाता है नाइट्रोजन डाइऑक्साइड द्वारा। ओजोन परत की मोटाई मौसम के हिसाब से बदलती रहती है। बसंत ऋतु में इसकी मोटाई सबसे ज़्यादा होती है और वर्षा ऋतु में इसकी रहती है सबसे कम। ओजोन परत को मापा जाता है, ओजोन परत को डॉब्सन इकाई के रूप में मापा जाता है। जीरो डिग्री सेल्सियस से एक एटीएम ताप पर शुद्ध ओजोन की zero point zero one millimetre की मोटाई लग बराबर होती है एक डॉब्सन यूनिट के। क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो कि ओजोन ह्रासक पदार्थों के रूप में चर्चित है, उनका प्रयोग होता है सुघट्ट फॉर्म के निर्माण में, एरोसोल कैन के दाबकारी एजेंट के रूप में तथा कुछ विशिष्ट इलेक्ट्रॉनिक अवयवों की सफाई करने में होता है। एक अत्यधिक स्थायी यौगिक जो वायुमंडल में 80 से 100 वर्षों तक बना रहता है वह क्लोरोफ्लोरोकार्बन है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन, हेलोन्स, कार्बन टेट्राक्लोराइड तीनों ही पदार्थ होते हैं ओजोन रिक्तिकारक के। सीएफसी, हेलोन्स और अन्य ओजोन रिक्तिकारक रसायनों जैसे कार्बन टेट्राक्लोराइड के उत्पादन पर रोक लगाई गई है, वह मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के अनुसार होता है। नेक्स्ट आता है आपका कि अंटार्कटिका क्षेत्र में ओजोन क्षेत्र का बनना चिंता का विषय है। इस क्षेत्र के बनने का संभावित कारण है विशिष्ट ध्रुवीय वाताग्र, समताप मंडलीय बादलों की उपस्थिति, क्लोरोफ्लोरोकार्बन का अंतर्प्रवाह होना। ऐसा माध्यम जहां क्लोरीन यौगिक ओजोन परत का विनाश करने वाले क्लोरीन कणों में परिवर्तित हो जाते हैं वह ध्रुवीय समताप मंडलीय बादल होता है। इसमें सुमेलित करने के लिए दिया गया है जिसमें उष्णकटिबंधीय वन जो है आपके साइलेंट वैली, शंकु वृक्ष जो पाए जाते हैं हिमाचल प्रदेश में, कक्ष वनस्पति सुंदरबन और पतझड़ वन राजस्थान में पाए जाते हैं। फ्रिजों में जो गैस भरी जाती है वह कौन सी गैस है? वह मेफ्रॉन गैस है। प्रशीतक के रूप में बड़े संयंत्रों में प्रयुक्त होती है आपकी अमोनिया गैस। वर्ष उन्नीस सौ पचासी में total ammonium total ozone mapping spectrometer की मदद से अंटार्कटिका के ऊपर ओजोन छिद्र का पता लगाया गया है ब्रिटिश दल ने। तिब्बत के पठार के ऊपर वर्ष 2005 में ओजोन आभामंडल या ओजोन हेलो का पता लगाया गया था जी डब्ल्यू केंट मूर के द्वारा। मनुष्य में खांसी, सीने में दर्द उत्पन्न करने के साथ साथ फेफड़ों को भी क्षति पहुंचा सकता है ओ थ्री का उच्च सांद्रण। कथन और कारण दिया गया है जिसमें कथन कहता है कि ओजोन जैविक जीवन के लिए परमावश्यक है और कारण कहता है कि ओजोन परत पृथ्वी को उच्च ऊर्जा विकिरण में संरक्षित करती है। तो इसमें आपका दोनों ही सही है, जो कि दोनों एक दूसरे की व्याख्या भी करते हैं। सूर्य की उच्च आवृत्ति की पराबैंगनी प्रकाश की तिरानवे से निन्यानवे प्रतिशत मात्रा अवशोषित कर ली जाती है, जो पृथ्वी पर जीवन के लिए हानिकारक है, वह ओजोन परत है।
ओजोन का अवक्षय करने वाले पदार्थों के प्रयोग का नियंत्रण करने और उन्हें चरणबद्ध रूप से प्रयोग बाह्य करने या फ्यूजिंग आउट के मुद्दे में मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल संबद्ध है। नेक्स्ट आता है आपका वन एवं वन्यजीव के संदर्भ में। चमोली के रेडी गांव में वन कटाई के विरोध में आंदोलन चलाया गया है गौरी देवी के नेतृत्व में। जिस पारिस्थितिकी तंत्र में पौधे के जैविक पदार्थ अधिकतम होते हैं वह उष्णकटिबंधीय वर्षा वन होता है। नेक्स्ट आता है कि अधिकतम पादप विविधता पाई जाती है उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनों में। सर्वाधिक पादप एवं जंतु विविधता पाई जाती है उष्णकटिबंधीय वर्षा वन में। नेक्स्ट आता है आपका कि यदि हम घड़ियाल को उनके प्राकृतिक आवास में देखना चाहते हैं तो जिस स्थान पर जाना होगा वह चंबल चंबल नदी होगी। भारत में यदि कछुए की एक प्रजाति वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के अनुसूची एक के अंतर्गत संरक्षित घोषित किया गया है तो वह इसका निहितार्थ है कि इसमें संरक्षण का वही स्तर प्राप्त होता है जैसा कि बाघ को। वन्यजीव सुरक्षा अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के अनुसार किसी व्यक्ति द्वारा विधि द्वारा किए गए कतिपय उपबंधों के अधीन होने के सिवाय जिस प्राणी का शिकार नहीं किया जाता है वह आता है आपका घड़ियाल, भारतीय जंगली गधा और वह जंगली भैंसा। जलवायु के प्रमुख घटक जो झारखंड राज्य के वन क्षेत्र की जलवायु को प्रभावित करते हैं वह जंगल की आग है। झारखंड राज्य के जंगलों को सुरक्षित वन के रूप में वर्गीकृत किया गया है, जिसका उद्देश्य है बिना अनुमति सभी गतिविधियों पर प्रतिबंध का होना। भारत का वह राज्य जहां सर्वप्रथम मुख्यमंत्री जन वन योजना का प्रारंभ किया गया है, झारखंड है। जनवरी 2018 में भारत ने जिस राज्य ने लोगों के वृक्षों के साथ मानवीय रिश्ता बनाने की मंजूरी प्रदान की है वह सिक्किम है। सदाबहार वन पाए जाते हैं पश्चिमी घाट में। उत्तर पूर्वी भारत और उत्तर निकोबार द्वीप समूह के 200 सेंटीमीटर से अधिक औसत वार्षिक वाले क्षेत्रों को पाया जाता है उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनों का विस्तार। विषुवतीय वनों की अद्वितीय विशेषताएं विशेषताएं हैं जैसे ऊंचे घन वृक्षों की विद्यमानता जिनके किरीट निरंतर वितान बनाते हों, बहुत सी जातियों का सह अस्तित्व हो, अधिपावकों की असंख्य किस्मों की विद्यमानता हो। नेक्स्ट आता है आपका कि विषुवतीय वन ऐसे उष्ण क्षेत्र होते हैं जहां वर्षा होती है 200 सेंटीमीटर से अधिक। विश्व भर में लगभग 80 परसेंट जैव विविधता पाई जाती है विषुवतीय वनों में। भारत में उपयुक्त पारिस्थितिकी संतुलन बनाए रखने के लिए वनाच्छादन हेतु न्यूनतम संस्तुत भूमि क्षेत्र तैंतीस परसेंट होता है। राष्ट्रीय वन नीति में भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्र में जितने प्रतिशत वन रखने का लक्ष्य आता है वह आपका एक तिहाई है। नेक्स्ट आता है कि राष्ट्रीय वन नीति उन्नीस सौ बावन के अनुसार जो वन संवर्ग नहीं है वह राष्ट्रीय उद्यान है। वनों को वर्गीकृत किया गया है संरक्षित वन, राष्ट्रीय वन, ग्राम वन और वृक्ष भूमि के अंतर्गत, जो कि राष्ट्रीय वन नीति के उन्नीस सौ बावन के अनुसार आता है। नेक्स्ट आता है आपका कि वर्ष 2016 में कार्यान्वित नवीन राष्ट्रीय वन सूची डिजाइन के अंतर्गत वन सूची समीक्षा का समय घटाकर 20 से वर्ष से पाँच वर्ष कर दिया गया है। देहरादून स्थित भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग उपग्रह चित्रण के माध्यम से वन स्थिति रिपोर्ट जारी करता है प्रत्येक दो वर्ष में। भारत में निर्वनीकरण का प्रभाव नहीं है नगरीकरण में। ये जो एक बार प्रयोग होने पर पुनः उपयोग में लाए जाते हैं उसे नवीनीकरण संसाधन कहा जाता है। वनों से पर्यावरण की गुणवत्ता बढ़ती है क्योंकि पर्यावरण से कार्बन डाइऑक्साइड का अवशोषण कर मुक्त करते हैं ऑक्सीजन। विकास के चरण के आधार पर प्राकृतिक संसाधनों को निम्न समूहों में विभाजित किया जाता है। संभाव्य संसाधन, वास्तविक संसाधन, आरक्षित संसाधन, स्टॉक संसाधन आता है। निम्नलिखित में से कथन और कारण दिए गए हैं जिसमें कारण नहीं कथन आपका कारण जो है वह कथन का नहीं है। कि पहला दिया गया है कि प्राकृतिक संसाधन वे होते हैं जो कि किसी क्षेत्र में स्थित हैं तथा भविष्य में प्रयोग में लाए जाते हैं, और कारण दिया गया है कि किसी वास्तविक प्राकृतिक संसाधन का विकास प्रौद्योगिकी एवं उत्पादन पर निर्भर करता है। तो इसमें कथन सत्य है परंतु आर ए की व्याख्या नहीं है, तो इसमें दोनों ही एक दूसरे से सत्य हैं। नेक्स्ट आता है कि जो एक क्षेत्र में स्थित है तथा भविष्य में प्रयोग में लाए जाते हैं वह संभाव्य संसाधन है, जिनका सर्वेक्षण किया जाता है और उनकी मात्रा एवं गुणवत्ता का पता लगाया जाता है, जिनका वर्तमान समय में प्रयोग किया जा रहा है वह वास्तविक संसाधन है। राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान केंद्र स्थित है झांसी उत्तर प्रदेश में। वन्य प्राणियों के विलुप्तीकरण का प्रमुख कारण नहीं है जनसंख्या की तीव्र वृद्धि होना। राष्ट्रीय सुदूर संवेदन अभिकरण प्रणाली से चित्रित वह भू क्षेत्र जो वास्तव में वनाच्छादित होता है वह वनावरण कहलाता है। मैंग्रोव वनस्पतियों के विकास अधिकांशतः होता है तटों के सहारे। भारत में मैंग्रोव वनस्पति मुख्यतः पाई जाती है सुंदरबन में। ये डेल्टा प्रदेशों तथा समुद्र के ज्वार वाले भागों में होते हैं तथा इन्हें गैंग्रोव वनस्पति के नाम से जाना जाता है। वह ज्वारीय वन है। मैंग्रोव वनस्पति का सर्वाधिक क्षेत्र सुंदरबन डेल्टा में पाया जाता है और यहाँ वनों के विशेष रूप से उल्लेखनीय है सुंदरी वृक्ष। एक संरक्षित कक्ष वनस्पति क्षेत्र आता है आपका गोवा में। भारत में मैंग्रोव वन, सदापर्णी वन, पर्णपाती वनों का संयोजन है। एक अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के अंतर्गत आता है। नागालैंड में पर्वत क्रमशः बंजर होते जा रहे हैं, उसका प्रमुख कारण आपका झूम कृषि आता है। नेक्स्ट आता है वह राज्य जिसके द्वारा अपना वन अपना धन योजना प्रारंभ की गई है, वह हिमाचल प्रदेश है। भारत में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम लागू किया गया उन्नीस सौ बहत्तर में। वन्यजीव सुरक्षा अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर की अनुसूची छह के अंतर्गत किसी पौधे को रखने का तात्पर्य है कि उस पौधे की खेती के लिए लाइसेंस आवश्यक होना। वन्य जीवों की तस्करी, अवैध शिकार से रक्षा संरक्षण के लिए भारत सरकार द्वारा पारित किया जाना यह वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के अंतर्गत आता है। भारत में वन संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया? उन्नीस सौ अस्सी में। भारत में वन संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ अस्सी के लागू होने की तिथि आपकी पच्चीस अक्टूबर उन्नीस सौ अस्सी रही है। भारतीय वन्यजीव संस्थान आपका देहरादून में, वन अनुसंधान संस्थान आपका देहरादून में स्थित है। वन अनुसंधान संस्थान की स्थापना उत्तराखंड के देहरादून में जिले में की गई उन्नीस सौ छह में। पर्यावरण से संबंधित है विज्ञान और पर्यावरण केंद्र, भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण संस्थान, भारतीय वन्यजीव संस्थान आता है। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग के अधीन राष्ट्रीय सर्वेक्षण मानचित्रण के लिए भारत सरकार का एक प्राचीनतम विभाग है, वह भारतीय सर्वेक्षण विभाग आता है। नेक्स्ट आता है कि जे आर बी अल्फ्रेड की पुस्तक फॉन फॉनल डाइवर्सिटी इन इंडिया के अनुसार विश्व के कुल जंतु प्रजातियों की संख्या में भारत में पाया गया सात दशमलव अट्ठाईस प्रतिशत भाग। भारत की सबसे बड़ी मछली आपकी व्हेल शार्क है। यह भारत की ही नहीं बल्कि पूरे विश्व की सबसे बड़ी मछली और यह पचास फुट लंबी है। यह व्हेल शार्क आती है। नेक्स्ट आता है वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड का प्रतीक जानवर है ज्वाइंट पांडा आता है। इसका वैज्ञानिक नाम दिया गया है एलुरोपोडा मेलानोल्यूका है, जिसका निवास स्थान मुख्यतः शीतोष्ण चौड़ी पत्ती वाले मिश्रित वनों में मिलता है। यह ज्वाइंट पांडा आता है। ग्रेवी एलिस या घड़ियाल बहुतायत में पाया जाता है गंगा और इसकी सहायक नदियों में। नेक्स्ट आता है आपका कि घड़ियाल एक प्रजाति है मगरमच्छ कुल की। भारत में पाई जाने वाली मगरमच्छ तथा हाथी एक संकटापन्न जातियां हैं। चिपको आंदोलन में मूल रूप से विरुद्ध होता है वन कटाई के। चिपको आंदोलन का नेता माना जाता है सुंदरलाल बहुगुणा को। देश भर में वनों के विनाश के विरुद्ध हुए संगठित प्रतिरोध को चिपको आंदोलन का नाम दिया गया उन्नीस सौ सत्तर के दशक में। चिपको आंदोलन के प्रेरिता चंडी प्रसाद भट्ट को कहा गया। नेक्स्ट आता है आपका कि भारत में वन्यजीव सप्ताह मनाया जाता है दो से आठ अक्टूबर के मध्य में। विश्व संयुक्त राष्ट्र महासभा के अड़सठवें वार्षिक सत्र के दौरान प्रतिवर्ष विश्व वन्यजीव दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया गया तीन मार्च को। पगमार्क तकनीक का प्रयोग किया जाता है विभिन्न वन्यजीवों की जनसंख्या के आकलन के लिए। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए जिसमें कथन और कारण दिए गए हैं। कथन कहता है कि भारत में वन क्षेत्र का ह्रास भारत में जननांकी संक्रमण से प्रत्यक्षता संबंधित, और कारण कहता है कि वन क्षेत्र जनसंख्या वृद्धि में प्रायः नकारात्मक संबंध है। तो इसमें कथन और कारण दोनों आपके सही हैं जो कि एक दूसरे की व्याख्या भी करते हैं। नेक्स्ट आता है कि राजीव गांधी वन्य जीव संरक्षण पुरस्कार दिया जाता है शैक्षणिक तथा शोध संस्थानों, वन एवं वन्य जीव अधिकारियों तथा वन्य जीव संरक्षकों को यह पुरस्कार प्रदान किया जाता है। राष्ट्रीय वनीकरण एवं पारिस्थितिकी विकास बोर्ड की स्थापना भारत सरकार द्वारा की गई उन्नीस सौ बानवे में। पेड़ पौधों जंतुओं की सर्वाधिक विविधता की विशेषता है उष्णकटिबंधीय आर्द्र वन का होना। भारत में वन प्रारूप जिसमें सागौन टीक एक प्रभावी वृक्ष स्पीसीज है वह उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन का। उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन ऐसे क्षेत्रों में पाए जाते हैं जहाँ वर्षा सौ सेंटीमीटर से दो सौ सेंटीमीटर के मध्य होती है। बांस, शीशम, चंदन इत्यादि अन्य व्यावसायिक रूप से महत्वपूर्ण वृक्ष प्रजातियां पाई जाती है उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वनों में। नेक्स्ट आता है कि ये चौड़ी पत्तियों वाले नमी युक्त वन है जो कि दक्षिण अमेरिका के अमेजन बेसिन के एक बड़े भूभाग पर फैले हुए हैं, वह अमेजन वर्षा वन है। अमेजन वर्षा वन पृथ्वी के ग्रह के फेफड़ों के रूप में जाना जाता है क्योंकि इनकी वनस्पति लगातार कार्बन डाइऑक्साइड को अवशोषित कर मुक्त करती है ऑक्सीजन को। पृथ्वी की 20 प्रतिशत से अधिक ऑक्सीजन उत्पादित होती है अमेजन वर्षा वनों के द्वारा। वह महाद्वीप जिसमें उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों का विस्तार है वह एशिया है। नेक्स्ट आता है मानसूनी वन कहलाते हैं उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन को। समाचारों में कभी कभी दिखाई देने वाला रेड सैंडर्स है, यह दक्षिण भारत की एक भाग में पाई जाने वाली एक वृक्ष की जाति आती है। नेक्स्ट आता है कि इसका वैज्ञानिक नाम टेराकॉर्पस सेंटिलिनस है, जो कि यह पेड़ आंध्र प्रदेश की पालकोंडा व शेषाचलम पर्वत श्रेणियों में मुख्यतः पाया जाता है। इसकी लकड़ी सफेद होती है जो कालांतर में लाल रंग के चिपचिपे रक्त के स्राव के रस के स्राव के कारण लाल हो जाती है। इसे रेड सैंडर्स या रक्त चंदन कहा जाता है। नेक्स्ट आता है कथन और कारण के संदर्भ में। कथन कहता है पहला कि संकट संकटपूर्ण वन्यजीव पर्यावास या क्रिटिकल वाइल्ड लाइफ हैबिटेट की परिभाषा वन अधिकार अधिनियम 2006 में समाविष्ट है। दूसरा आता है कि भारत में पहली बार बैगा जनजाति को पर्यावास या हैबिटेट का अधिकार दिया गया, जिसमें सही कथन आपके दोनों ही हैं। नेक्स्ट आता है कि अनुसूचित जनजाति तथा अन्य पारंपरिक वनवासी वन अधिकारों के अधिनियम 2006 के अनुसार बांस एक है, आपका गौण वनोपज है। भारतीय वन संशोधन अधिनियम दो द्वारा वृक्ष को श्रेणी से बाहर किया गया है बांस को। महीने भर चलने वाले अभियान त्यो या त्योहार हरी जरोती के दौरान फलदार वृक्षों का रोपण करता है गोंड या कोरकू जनजाति। आयुर्वेद व सिद्धा दवाइयों को बनाने में, पूजा सामग्री में, पारंपरिक खिलौनों को बनाने में किया जाता है रेंड सेंटर्स का प्रयोग। राष्ट्रीय वन नीति का मुख्य उद्देश्य क्या है? सामाजिक वानिकी को प्रोत्साहित देना, देश की कुल भूमि का एक तिहाई वनाच्छादित करना है। मरुस्थलीकरण को रोकने के लिए संयुक्त राष्ट्र अभिसमय या United Nation Convention to Combat Desertification के अंतर्गत इसका क्या महत्व है? इसका उद्देश्य नव प्रवर्तनकारी राष्ट्रीय कार्यालयों और समर्थ को अंतरराष्ट्रीय भागीदारियों के माध्यम से प्रभावकारी कार्यवाही को प्रोत्साहित करना है और यह मरुस्थलीकरण को रोकने में स्थानीय लोगों को भागीदारी को प्रोत्साहित करने हेतु एक ऊर्ध्वगामी उपागम के लिए एक प्रतिबद्ध होता है। नेक्स्ट आता है आपका कि भारत द्वारा भूमि क्षरण तटस्थता का लक्ष्य रखा गया है 2030 तक। मरुस्थलीकरण को रोकने के लिए संयुक्त राष्ट्र अभिसमय की स्थापना की गई थी वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में। यह एक अकेला कानूनी बाध्यकारी समझौता है जो संयुक्त रूप से पेश करता है पर्यावरण एवं विकास, टिकाऊ भूमि प्रबंधन को। भारत जो नगर वृक्षारोपण में विशिष्टता रखता है वह बालपराई है। बालपराई नगर स्थित है आपका कोयम्बटूर जिले में स्थित है। चीन, भारत, इंडोनेशिया, जापान में से किस भौगोलिक क्षेत्र का उच्चतम प्रतिशत वनाच्छादित है? वह जापान का है। कुल भौगोलिक क्षेत्रफल में साठ प्रतिशत भाग पर वन बनाए रखने का संवैधानिक प्रावधान आपका भूटान में है। नेक्स्ट आता है कि एल्यूमिनियम को इसके पर्यावरणीय हितैषी स्वरूप और नवीनीकरण योग्य होने के कारण कहा जाता है हरी धातु को। पूर्वी दक्कन पठार में मुख्यतः पाया जाता है, सूक्ष्म सदाबहार वन इसके अंतर्गत पाया जाता है। नेक्स्ट आता है आपका कि वाणिज्यिक दृष्टि से लाभप्रद वृक्षों की एक पादप कृषि की अनुपम प्राकृतिक छटा को नष्ट कर रही है। इमारती लकड़ी को विचार शून्य दोहन, ताड़ रोपण के बिहाल विचार विशाल भूखंडों का निर्वनीकरण, मैंग्रोव का विनाश, आदिवासियों द्वारा लकड़ी की अवैध कटाई और अनाधिकार आखिर समस्या को अधिक ही जटिल बनाते हैं। आलवण जल कोटिका कोटरिकाएं जो कि फ्रेश वाटर पॉकेट्स त्वरित गति से सूख रही है क्योंकि निर्वनीकरण और मैंग्रोव का विनाश हो रहा है। यह उद्धरण किसको निर्देशित करता है? तो यह आपके सुंदरबन को निर्दिष्ट करता है। नेक्स्ट आता है आपका कि वर्ष 2004 में सुनामी ने लोगों को यह महसूस करा दिया है कि गरान या मैंग्रोव तटीय आपदाओं के विरुद्ध विश्वसनीय सुरक्षा बाड़े का कार्य कर सकते हैं। गरान सुरक्षा बाड़े के रूप में जिस प्रकार से कार्य करते हैं उसमें गरान के वृक्ष अपनी सघन जड़ों के कारण तूफान और ज्वार भाटी से नहीं उखड़ते हैं। नेक्स्ट आता है कथन और कारण के संदर्भ में, जिसमें कथन कहता है कि उड़ीसा तट भारत में सर्वाधिक चक्रवात प्रवण क्षेत्र है और कारण कहता है कि महानदी डेल्टा क्षेत्र में भारी मात्रा में मैंग्रोव का निर्वनीकरण हुआ है। तो इसमें कथन और कारण दोनों सही है जो कि एक दूसरे की व्याख्या है। नेक्स्ट आता है कि चक्रवात अवरोधक के रूप में कार्य करते हैं मैंग्रोव वन। उड़ीसा के केंद्रपाड़ा जिले में ब्राह्मणी बैतरणी महानदी डेल्टा स्थित है भीतरकनिका मैंग्रोव में। यह मैंग्रोव वनों के लिए प्रसिद्ध है। यह एक रामसर स्थल है भीतरकनिका मैंग्रोव में। सही कथन दिया गया है कि टेक्सोस वृक्ष हिमालय में प्राकृतिक रूप से पाया जाता है। टेक्सोस वृक्ष रेड कार्टा बुक में सूचीबद्ध है और टेक्सस वृक्ष में टैक्सोल नामक औसत प्राप्त की जाती है जो पार्किंसंस रोग के विरुद्ध प्रभावी होती है। नेक्स्ट आता है कि विश्व वन्यजीव कोष की स्थापना 1961 में इकसठ में हुई और जुलाई 2000 में उड़ीसा में नंदन कानन नंदनवन अभ्यारण्य में तेरह शेरों की मृत्यु का कारण ट्राइपैनोसोमियासिस रोग रहा है। भारत का सबसे बड़ा जीवनशाला जीवनशाला कोलकाता में अवस्थित है। तो ये संदर्भ में इसके चारों पूरे कथन सही हैं। यूकेलिप्टस वृक्ष को कहा जाता है, पारिस्थितिकी आतंकवाद कहा जाता है। ये उष्णकटिबंधीय जलवायु क्षेत्रों में पाई जाती है, मुख्यतः मध्य एवं दक्षिणी अमेरिका के सदाबहार वनों में पाई जाती है। इसे स्पाइडर स्पाइडर बानर कहा जाता है। भारतीय प्राणीजात जो संकटापन्न है उसे चरमपीठ, कुर्म या लेदरबैक टर्टल या अनूप मृग कहा जाता है। भारत में प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले हैं जैसे तारा कछुआ, मॉनिटर छिपकली और बामन सुअर आता है। मियावाकी पद्धति होती है शहरी क्षेत्रों में लघु वनों के सृजन हेतु। मियावाकी पद्धति के प्रेरणाता कौन रहे हैं? जापानी वनस्पति वैज्ञानिक अकीरा मियावाकी इसके प्रेरणा रहे हुए हैं। नेक्स्ट आता है कि भारत में पाई जाने वाली खराई ऊँट के बारे में अनूठा क्या है? यह ऊँट समुद्री जल में तीन किलोमीटर तक तैरने में सक्षम होती है और यह मैंग्रोव की चराई पर जीता है। ये ऊँट कच्छ में पाए जाते हैं, खराई ऊँट होते हैं। इन ऊँटों को संकटग्रस्त प्रजाति घोषित किया गया है खराई ऊँट के लिए। कथन और कारण दिए गए हैं कि कोई मैंग्रोव कुछ समुद्री तटों में सीमावर्ती उष्णकटिबंधीय और उपोष्णकटिबंधीय क्षेत्रों के अति विशिष्ट वन पारिस्थितिकी तंत्र निकाय है और कारण आता है कि ये तट रेखा को स्थिर रखते हैं और समुद्र द्वारा सीमा उल्लंघन के विरुद्ध प्राचीर को कम करते हैं। तो इसमें कथन और कारण सही है जो कि एक दूसरे की व्याख्या है। नेक्स्ट आता है कि ये वन जैव विविधता के संरक्षक होने के साथ साथ समुद्र तटों के बीच महत्वपूर्ण कड़ी का काम करते हैं और तट के समुद्र की ओर आने वाली तीव्र लहरों लहरों को विनाश से बचाते हैं। तो ये आपके मैंग्रोव होते हैं। अमृता देवी पुरस्कार दिया जाता है वन एवं वन्य जीवों की सुरक्षा के लिए। विश्व बाघ शिखर सम्मेलन 2010 में आयोजित किया गया पीटर्सबर्ग में। विश्व का प्रथम बाघ शिखर सम्मेलन सेंट पीटर्सबर्ग में रूस में आयोजित किया गया था। यह कब आयोजित किया गया था? इक्कीस से चौबीस नवंबर 2010 को। नेक्स्ट आता है कि नेपाल एवं भारत में वन जीवन संरक्षण प्रयासों के रूप में सेव नामक एक नया संगठन प्रारंभ किया गया था। सेब का क्या उद्देश्य है? टाइगर का संरक्षण करना है। टाइगर के खाल का प्रयोग आसान लगाने और सौंदर्यीकरण के लिए किया जाता है या किसके द्वारा? तिब्बती बौद्धों के द्वारा। नेक्स्ट आता है कि यदि आप हिमालय से होकर यात्रा करते हैं तो आपको वहाँ जिन पादपों में प्राकृतिक रूप से उगने हुए दिखने की संभावना है वह बांज और बुरुंस है। चीड़ इन वनों का मुख्य वृक्ष है, परंतु अधिक आर्द्रता वाले भागों में बाज या ओक जैसी चौड़ी पत्ती वाले वृक्ष देखे जाते हैं। यह उपोष्ण कटिबंधीय बनाते हैं। प्रत्येक वर्ष कतिपय विशिष्ट समुदाय या जनजाति पारिस्थितिकी रूप से महत्वपूर्ण मास भर चलने वाले अभियान त्योहारों के दौरान फलदार वृक्षों की पौध का रोपण करते हैं। ये समुदाय या जनजाति होती है, गोंड या कोंडकू होती है। भारत के एक विशेष क्षेत्र में स्थानीय लोगों लोग जीवित वृक्षों की जड़ों का अनुवर्धन कर इन्हें जलधारा के आर पार सुदृढ़ पुलों में रूपांतरित कर देते हैं। जैसे जैसे समय गुजरता है ये पुल अधिक मजबूत होते हैं और ये अनोखे जीवित जड़ पुल पाए जाते हैं आपके मेघालय में। अगर किसी पेड़ को काटे बिना उसे पुल बना दिया जाए तो उस पुल को कहा जाता है जीवित पुल या प्राकृतिक पुल कहा जाता है। नेक्स्ट आता है आपका कि भारतीय पशु कल्याण बोर्ड देश में पशुओं के कल्याण को बढ़ावा देने के लिए तथा पशु कल्याण कानूनों के लिए एक सांविधिक सलाहकार निकाय के रूप में है। वन्यजीव एकमात्र संपत्ति है सरकार की। जब किसी वन्यजीव को संरक्षित घोषित कर दिया जाता है तो वह जीव समान संरक्षक का हकदार होता है, तो इसे संरक्षित क्षेत्र में या उसके बाहर भी होता है। राष्ट्रीय बाघ प्राधिकरण एक सांविधिक निकाय होता है। यह पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के अंतर्गत आता है। भारत की पहली राष्ट्रीय वन नीति प्रकाशित हुई है अठारह सौ चौरानवे में। भारत स्वतंत्र भारत की पहली वन नीति उन्नीस सौ बावन में तैयार हुई और देश में एक तिहाई तथा तैंतीस दशमलव तैंतीस परसेंट वन क्षेत्रों में, पहाड़ी क्षेत्रों में दो तिहाई अथवा छियासठ दशमलव सड़सठ प्रतिशत क्षेत्र में वन एवं वृक्षावरण का आवरण जो है वह राष्ट्रीय वन नीति उन्नीस सौ अट्ठासी के अनुसार है। जिनका वृक्ष छत्र घनत्व सत्तर प्रतिशत से अधिक होता है वह अति सघन वन है। जिनका वृक्ष छत्र घनत्व चालीस से सत्तर प्रतिशत के बीच होता है वह मध्यम सघन वन आते हैं। वृक्ष छत्र इसका दस से चालीस प्रतिशत के मध्य होता है वह खुले वन है। दस प्रतिशत से कम वृक्ष छत्र घनत्व वाली निम्न स्तरीय वनभूमि वातावरण में शामिल नहीं किया जाता है, इन्हें कहा जाता है घाड़ी, झाड़ी या स्क्रब की श्रेणी के अंतर्गत। I S F R दो हज़ार इक्कीस के अनुसार देश में झाड़ियों का क्षेत्रफल छियालीस हजार पाँच सौ उनतालीस वर्ग किलोमीटर है, जो कि भौगोलिक क्षेत्र का एक दशमलव इकतालीस प्रतिशत है। I S F R दो हज़ार उन्नीस के अनुसार देश में झाड़ियों का भौगोलिक क्षेत्रफल छियालीस हजार दो सौ संतानवे वर्ग किलोमीटर, जो कि भौगोलिक क्षेत्र का एक दशमलव बयालीस परसेंट होता है। नेक्स्ट आता है भारतीय वन स्थिति रिपोर्ट 2019 के अनुसार देश की इक्कीस दशमलव सड़सठ प्रतिशत भाग पर वनावरण, दो दशमलव नवासी प्रतिशत भाग पर वृक्षारोपण पाया जाता है। I S F R दो हज़ार इक्कीस के अनुसार कितने राज्यों या केंद्र शासित प्रदेशों में उनके भौगोलिक क्षेत्र का तैंतीस प्रतिशत से अधिक क्षेत्र वनाच्छादित है, उसमें सत्रह राज्य आते हैं। नेक्स्ट आता है कि I S F R दो हज़ार इक्कीस के अनुसार आपको कुछ डेटा दिया गया है कि यह देश में कुल वनावरण एवं वृक्षावरण का जो क्षेत्र है आठ लाख नौ हजार नौ सौ पाँच सौ छत्तीस वर्ग किलोमीटर है। देश में कुल वनावरण तथा वृक्षावरण की जो प्रतिशतता है चौबीस दशमलव बासठ प्रतिशत है। देश में कुल वनावरण प्रतिशतता इक्कीस दशमलव इकहत्तर प्रतिशत, कुल वृक्षावरण प्रतिशतता दो दशमलव इक्यानवे प्रतिशत है। क्षेत्रफल की दृष्टि से सर्वाधिक वनावरण वाले जिले आते हैं मध्य प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और महाराष्ट्र आता है। नेक्स्ट आता है आपका कि प्रतिशतता की दृष्टि से सर्वाधिक वनावरण वाले पांच जिले हैं, जिसमें मिजोरम आपका चौरासी दशमलव तिरपन परसेंट, अरुणाचल प्रदेश उन्यासी दशमलव तैंतीस परसेंट, मेघालय छिहत्तर परसेंट, मणिपुर चौहत्तर दशमलव चौंतीस परसेंट, नागालैंड तिहत्तर दशमलव नब्बे परसेंट होता है। नेक्स्ट आता है आपका कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सर्वाधिक वनीकरण वनावरण वाले तीन संघीय क्षेत्र आते हैं, जिसमें जम्मू कश्मीर, अंडमान निकोबार द्वीप समूह और लद्दाख आता है। क्षेत्रफल की दृष्टि से न्यूनतम वनावरण वाले पांच राज्य आते हैं, जिसमें हरियाणा, पंजाब, गोवा, सिक्किम, बिहार है। क्षेत्रफल की दृष्टि से न्यूनतम वनावरण वाले पांच राज्य आते हैं हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, गुजरात का आता है। क्षेत्रफल की दृष्टि से सर्वाधिक वृक्षावरण वाले पांच राज्य में आता है महाराष्ट्र, राजस्थान, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, उत्तर प्रदेश। क्षेत्रफल की दृष्टि से प्रतिशत प्रतिशतता की दृष्टि से सर्वाधिक वृक्षावरण वाले पांच राज्य आते हैं, जैसे केरल, गोवा, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, कर्नाटक। प्रतिशतता की दृष्टि से सर्वाधिक वृक्षावरण वाले तीन संघीय जिले क्षेत्र आते हैं, जैसे चंडीगढ़, दिल्ली, जम्मू कश्मीर। प्रतिशतता की दृष्टि से सर्वाधिक वातावरण वनावरण वाले तीन संघीय क्षेत्र आते हैं, जिसमें लक्षद्वीप, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, जम्मू कश्मीर है। कुल वृक्षावरण तथा वनावरण के क्षेत्रफल की दृष्टि से सर्वाधिक क्षेत्रफल वाले पांच राज्य आते हैं मध्य प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, उड़ीसा है। सर्वाधिक वनावरण प्रतिशतता वाला राज्य या संघीय क्षेत्र लक्षद्वीप है। सर्वाधिक वनावरण प्रतिशतता वाला राज्य आपका मिजोरम आता है। गैर वन क्षेत्र में विकसित किया गया वह पादप जिसे भारतीय वन संशोधन अधिनियम 2017 में वृक्षों की परिभाषा को विलोपित किया गया है, बांस में। लवण सहिष्णु वनस्पति समुदाय जो विश्व के ऐसे उष्णकटिबंधीय एवं उपोष्णकटिबंधीय अंतर्ज्वारीय क्षेत्रों में पाए जाते हैं जहां वर्षा का स्तर 1000 से 3000 मिलीमीटर के मध्य तथा ताप का स्तर 26 से 35 डिग्री सेल्सियस के मध्य होता है, वह मैंग्रोव वन होते हैं। I S F R 2021 के अनुसार भारत में सर्वाधिक भौगोलिक आच्छादित चार संघीय और राज्य क्षेत्र हैं पश्चिम बंगाल दो हज़ार एक सौ ग्यारह दशमलव सतहत्तर वर्ग किलोमीटर, गुजरात एक हज़ार एक सौ पचहत्तर दशमलव जीरो सात वर्ग किलोमीटर, अंडमान निकोबार द्वीप समूह आपका छह सौ सोलह दशमलव पैंतालीस वर्ग किलोमीटर और आंध्र प्रदेश चार सौ चार दशमलव अठहत्तर वर्ग किलोमीटर के अंतर्गत आता है। I S F R 2021 के अनुसार चार सर्वाधिक बना मैंग्रोव आच्छादित जिले में क्रमशः दक्षिण चौबीस परगना पश्चिम बंगाल, कच्छ गुजरात, उत्तरी अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह तथा जामनगर गुजरात आता है। I S F R 2019 के अनुसार भारत में मैंग्रोव आच्छादित चार राज्य आते हैं, तो ये 2019 का रहने देते हैं क्योंकि हमारे अभी 2021 का पढ़ लिया है जिससे रिलेटेड आपके क्वेश्चन आते हैं। फिर नेक्स्ट आता है आपका विश्व में मैंग्रोव का सर्वाधिक क्षेत्र आपका एशिया में है। I S F R 2021 के अनुसार उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक वनावरण क्षेत्र वाले जिले आते हैं सोनभद्र, खीरी और मिर्जापुर। और न्यूनतम वनावरण वाले जिलों में आते हैं संत रविदास नगर, भदोही, मऊ, मैनपुरी और संत कबीर नगर आते हैं। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक वनावरण प्रतिशत वाले जिले आते हैं सोनभद्र, चंदौली, चित्रकूट। न्यूनतम वनावरण वाले जिलों में आता है संत रविदास नगर, भदोही, मैनपुरी, देवरिया आता है। उत्तर प्रदेश में कुल वनावरण चौदह हजार आठ सौ अट्ठारह वर्ग किलोमीटर है, जो कि राज्य के कुल भौगोलिक क्षेत्र का छह दशमलव पंद्रह प्रतिशत है। उत्तर प्रदेश में कुल वृक्षावरण सात हजार चार सौ इक्कीस वर्ग किलोमीटर है, जो कि राज्य के कुल भौगोलिक क्षेत्र का तीन दशमलव जीरो आठ परसेंट है। राज्य में कुल वनावरण एवं वृक्षावरण जो है वह बाईस हजार दो सौ अड़तीस दशमलव नवासी वर्ग किलोमीटर है, जो कि राज्य के कुल भौगोलिक क्षेत्र का नौ दशमलव तेईस परसेंट आता है। यहाँ पर भी ये 2019 का डेटा है, उसको भी रहने देते हैं। अब आता है वैश्विक वन संसाधन आकलन रिपोर्ट के बारे में, जिसके तहत जो कि ग्लोबल फॉरेस्ट रिसोर्स असेसमेंट के अनुसार विश्व के वनों एवं उनके प्रबंधन की नियमित निगरानी संयुक्त राष्ट्र एवं खाद्य एवं कृषि संगठन के द्वारा की जाती है। बिहार में गिद्ध संरक्षण योजना प्रारंभ की गई है वाल्मीकि टाइगर रिजर्व द्वारा। उत्तर प्रदेश के संदर्भ में सही कथन दिया गया है कि राज्य के कुल भौगोलिक क्षेत्र का यह छह दशमलव पंद्रह परसेंट भाग पर वनावरण है और राज्य के सभी जिलों में कुल भूमि, कुल वन भूमि है।
अब आता है आपका नेक्स्ट टॉपिक अभ्यारण्य जैव मंडल रिजर्व के बारे में। अभ्यारण्य के संदर्भ में देखते हैं, पहला आता है कि आपका प्रथम डॉल्फिन वेधशाला बनाई जा रही है विक्रमशिला गंगेटिक डॉल्फिन अभ्यारण्य भागलपुर बिहार में। भारत की स्थापित प्रथम राष्ट्रीय उद्यान जिम कार्बेट नेशनल पार्क है। उत्तराखंड राज्य में जिस राष्ट्रीय पार्क को 2016 में प्रोजेक्ट टाइगर में सम्मिलित किए जाने की परियोजना थी वह राजाजी राष्ट्रीय पार्क था। भारत सरकार द्वारा शुरू किए गए प्रोजेक्ट एलिफेंट के संदर्भ में सही है कि उन्नीस सौ इक्यानवे से बानवे में शुरू किया गया था। यह मानव तथा हाथी के बीच टकराव की समस्या पर काम करता है। इसे केंद्र द्वारा प्रायोजित योजना के रूप में आरंभ किया गया था। प्रोजेक्ट एलिफेंट के संदर्भ में गलत कथन दिया गया है कि यह केवल जंगली हाथियों के कल्याण पर केंद्रित है। उत्तराखंड के जिस वन्यजीव विहार समूह की स्थिति को पश्चिम से पूर्व की ओर सही क्रम लगाया जाए तो इसमें केदारनाथ, नंदा देवी, बिनसर और अस्कोट आता है। इसमें सुमेलित दिए गए हैं जैसे राष्ट्रीय उद्यान जो आपका इताना की है वह नागालैंड में है, बेतला झारखंड में, सिरोही मणिपुर में और गुइंदी जो है तमिलनाडु में स्थित है। एम स्ट्रिप्स शब्द कभी कभी समाचारों में जिस संदर्भ में देखा जाता है वह आता है आपका बाघ अभ्यारण्यों के रखरखाव के लिए। पारिस्थितिकी दृष्टिकोण से पूर्वी घाटों और पश्चिमी घाटों के बीच के एक अच्छा संपर्क होने के रूप में जिसका महत्व अधिक होता है वह आता है आपका सत्यमंगलम बाघ आरक्षित क्षेत्र, सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट आता है कावेरी बेसिन में स्थित संरक्षित क्षेत्र है नागरहोती राष्ट्रीय उद्यान, वायनाड वन्यजीव अभ्यारण्य सत्यमंगलम बाघ असंरक्षित क्षेत्र में आता है। झारखंड सरकार ने राज्य के विभिन्न वन्यजीव अभ्यारण्य में वन्य जीवों की प्रबंधन योजना शुरू की है दस वर्ष की अवधि के लिए। महुआ ढाट भेड़िया अभ्यारण्य झारखंड के जिस जिले में है वह लातेहार है। अंतर्राष्ट्रीय टाइगर रिजर्व मनाया जाता है उनतीस जुलाई को। भारत के अधिकांश वन्य जीव संरक्षित क्षेत्र घिरे हुए हैं घने जंगलों से। नेक्स्ट आता है आपका NV centre on wild life and protected areas से प्राप्त आंकड़ों के अनुसार मार्च 2023 में भारत का राष्ट्रीय उद्यान है वह एक सौ छह है। सर्वाधिक राष्ट्रीय उद्यानों वाला राज्य आपका मध्य प्रदेश है जहां पर ग्यारह है। सर्वाधिक वन्यजीव अभ्यारण्यों वाला राज्य या केंद्र शासित प्रदेश अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह है जो कि छियानवे संख्या है। सरकार की बाघ परियोजना का उद्देश्य आता है भारतीय बाघ को समाप्त होने से बचाना। भारतीय टाइगरों को बचाने के लिए प्रोजेक्ट टाइगर शुरू किया गया वर्ष उन्नीस सौ तिहत्तर में। भारत का राष्ट्रीय जैविक उद्यान स्थित है नई दिल्ली में। भारत में स्थापित पहला राष्ट्रीय उद्यान जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान है। राजीव गांधी नेशनल पार्क अवस्थित है आपका कर्नाटक में। पेरियार गेम अभ्यारण्य आपका जंगली हाथियों के लिए है। फिर आता है आपका भारतीय हाथियों के संदर्भ में सही कथन दिया गया है कि हाथियों के समूह का नेतृत्व मादा करती है और हाथी की अधिकतम गर्भावधि जो होती है आपकी बारह महीने की होती है। फिर आता है आपके जैवमंडल क्षेत्र, उनके क्षेत्रफल और स्थापना के बारे में। तो सबसे पहले आपका आता है अचानक मार अमरकंटक में है जो इसका स्थापना 2005 में हुई थी। नेक्स्ट आता है अगस्त मलाई जो कि 2001 में इसकी स्थापना हुई थी और इन्हें यूनेस्को में एम ए बी में कार्यक्रम के तहत जैव मंडल रिजर्व की सूची में भी शामिल किया हुआ है।
देहांग दिबांग जो है आपका उन्नीस सौ अंठानवे में, डिब्रू साइखोवा उन्नीस सौ संतानवे में, ग्रेट निकोबार उन्नीस सौ नवासी में, इसे भी इसकी मैप सूची में शामिल किया गया। मन्नार की खाड़ी को भी शामिल किया गया और कंचनजंगा को भी शामिल किया गया। उन्नीस सौ नवासी में मन्नार की खाड़ी, कंचनजंगा आपका दो हज़ार में। फिर आता है आपका मानस जो है उन्नीस सौ नवासी, नंदा देवी आपका उन्नीस सौ अट्ठासी। नेक्स्ट आता है नीलगिरी उन्नीस सौ छियासी, जिसमें स्टार लगा गया है वह आपका मैप की जैवमंडल रिजर्व के विश्व तंत्र सूची में शामिल किया गया। नौकरेक जो है आपका उन्नीस सौ अट्ठानवे अट्ठासी में, पचमढ़ी उन्नीस सौ निन्यानवे, सिमलीपाल उन्नीस सौ चौरानवे, सुंदरबन आपका उन्नीस सौ नवासी, कच्छ जो है दो हज़ार आठ में। फिर आता है आपका शीत रेगिस्तान जो दो हज़ार नौ में स्थापित किया गया और आपका शेषाचलम पहाड़ियाँ जो है दो हज़ार दस में, और लेटेस्ट जो है आपका पन्ना जो आपके ग्यारह दो हज़ार ग्यारह में स्थापित किया गया और इसे मैप सूची यूनेस्को की मैप सूची में भी शामिल किया गया है। तो आपका लेटेस्ट वाला पन्ना है और जो आपका पहला वाला जो आता है वह नंदा देवी आता है जिसको उन्नीस सौ अट्ठासी में स्थापना हुई थी। नेक्स्ट आता है आपका क्वेश्चन कि हंगुलिया कश्मीर स्टेक के लिए प्रसिद्ध है। हंगुलिया कश्मीर स्टेज के लिए आपका डाचीग्राम राष्ट्रीय उद्यान प्रसिद्ध है। नेक्स्ट आता है कि बेतला राष्ट्रीय पार्क की स्थापना उन्नीस सौ छियासी में तत्कालीन बिहार के वर्तमान झारखंड में स्थित है, यहाँ पर हुई थी। पाखुई वन्यजीव अभ्यारण्य स्थित है अरुणाचल प्रदेश में। कच्छ वनस्पति का सुंदरवन स्थित है पश्चिम बंगाल में। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान बाघों के लिए प्रसिद्ध है। भारतीय अनूप मृग बारहसिंघा की उस प्रजाति जो कि पक्की भूमि पर फलती फूलती है और केवल घास पक्षी के संरक्षण के लिए प्रसिद्ध है, वह कान्हा राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में है। भारत का सबसे बड़ा बाघ आवास पाया जाता है आंध्र प्रदेश में। एशियाटिक बब्बा शेर का निवास स्थान गिरबन है। क्षेत्रफल की दृष्टि से जीव मंडल संरक्षण क्षेत्र का घटता क्रम आता है। मन्नार की खाड़ी, सुंदरबन, पचमढ़ी, कंचनजंगा आता है। अगस्त मलाई, नन्नामलाई, नीलगिरी, पचमढ़ी में से जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र नहीं है, वह नन्नामलाई है। नेक्स्ट आता है कि केवलादेव घाना राष्ट्रीय उद्यान जिसे पूर्व में भरतपुर पक्षी अभ्यारण्य के रूप में जाना जाता था, वह भरतपुर राजस्थान में स्थित है। यहाँ की संरक्षित प्रजाति नहीं है, शेर है। जैवमंडल आरक्षित परिरक्षण क्षेत्र आनुवंशिक विविधता के कारण है। जैवमंडल रिजर्व और उनकी अवस्थिति दी गई है, जिसके अंतर्गत आपका नौकरीक जो है मेघालय में है, मानस असम में है, देहांग दिबांग अरुणाचल प्रदेश में, अगस्त मलाई केरल तमिलनाडु में, नंदा देवी उत्तराखंड में, कंचनजंगा सिक्किम में, शीत मरुस्थल या कोल्ड डेजर्ट हिमाचल प्रदेश में स्थित है। भारत सरकार ने अब तक अठारह जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र स्थापित किए है, जिसे यूनेस्को ने जैवमंडल आरक्षित क्षेत्रों में विश्व के संजाल में सम्मिलित किया गया है, वह बारह है। भारत के विभिन्न जैव भंडारों में से गारो पहाड़ियों में फैला हुआ है नौकरेक। नंदा देवी जीवमंडल जिस राज्य में स्थित है वह आपका उत्तराखंड है। विश्व धरोहर स्थल वर्ल्ड हेरिटेज साइट घोषित किया गया है नंदा देवी जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र को। अगस्तमाला जैवमंडल रिजर्व आता है आपका कालाकड़ मुंथुथुराई बाघ रिजर्व नैयार पेमपारा सेदुर्ने वन्यजीव अभ्यारण्य में। अगस्तमाला वन्यजीव विहार फैला हुआ है केरल तमिलनाडु में। भारत के जैवमंडल रिजर्व की सूची दो हज़ार नौ में जोड़ी गई कोल्ड डिजर्ट शीत रेगिस्तान में।
नेक्स्ट आता है कि राष्ट्रीय उद्यान की सीमा रेखा परिभाषित करता है विधान से। वन्य प्राणी अभ्यारण्य में अनुमति होती है सीमित जीवीय हस्तक्षेप की, जिस वर्ग के आरक्षित क्षेत्रों में स्थानीय लोगों को जीव भार एकत्रित करने और उनके उपयोग की अनुमति नहीं होती है वह राष्ट्रीय उद्यान है। कार्बेट टाइगर रिजर्व उत्तराखंड का बफर क्षेत्र अमानगढ़ टाइगर रिजर्व है। जिस राष्ट्रीय उद्यान या अभ्यारण्य को विश्व प्राकृतिक धरोहर के रूप में जाना जाता है वह केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान भरतपुर आता है। नेक्स्ट आता है आपका हाथी परियोजना कब शुरू की गई? फरवरी उन्नीस सौ बयानवे में। जंगली गधों का अभ्यारण्य आपका गुजरात में है। भारत का वह राज्य जहां एक सींग वाला गैंडा पाया जाता है वह पश्चिम बंगाल एवं असम है। वह अभ्यारण्य या सेंचुरी जो मुख्यतः एक सींग वाले गैंडों के लिए जानी जाती है कांजीरंगा है। गोमर्डा वन्यजीव अभ्यारण्य आपका रायगढ़ छत्तीसगढ़ में है। गैंडों के पुनर्वास करने के कार्य को जिस राष्ट्रीय उद्यान में चल रहा है वह दुधवा राष्ट्रीय उद्यान है। उधव झील पक्षी विहार आपका साहिबगंज झारखंड में। राष्ट्रीय उद्यान और राज्य दिए गए हैं जिसमें राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत आता है आपका बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान जो कि आपके मध्य प्रदेश में, बांदीपुर कर्नाटक में, ग्रेट हिमालयन राष्ट्रीय पार्क हिमाचल प्रदेश में और गिर राष्ट्रीय उद्यान गुजरात में स्थित है। सर्वाधिक राष्ट्रीय पार्कों की संख्या मध्य प्रदेश में ग्यारह है। इसमें आपके पक्षी विहार दिए गए हैं नेक्स्ट में और जिलों के नाम दिए गए हैं, जैसे नवाबगंज पक्षी विहार जिसे वर्तमान में शहीद चंद्रशेखर आजाद के नाम से जाना जाता है उन्नाव में है। ओखला पक्षी विहार गाजियाबाद वर्तमान में गौतम बुद्ध नगर में, समरसपुर पक्षी विहार रायबरेली में है, पार्वती अर्घा पक्षी विहार जयप्रकाश नगर गोंडा में स्थित है। साइबेरियन सारस के लिए आदर्श प्राकृतिक निवास आपका राजस्थान में है। राष्ट्रीय उद्यानों और उनके राज्यों में सही सुमेल दिया गया है, जिसमें राजाजी राष्ट्रीय उद्यान उत्तराखंड में, पिनबेली जो आपका राष्ट्रीय उद्यान है वह हिमाचल प्रदेश में स्थित है। और भी अन्य राष्ट्रीय पार्क हैं जिन्हें वन्य जीवों की सूची में इस प्रकार से सुमेलित किया गया है, जैसे बांदीपुर जो है वह बाघ अभ्यारण्य के अंतर्गत है, कांचीरंगा एकल रंग गैड़ा अभ्यारण्य है, सुंदरबन जैवमंडल या बाघ अभ्यारण्य है और सिमलीपाल हाथी अभ्यारण्य के अंतर्गत आता है। सरिस्का एवं रणथंभौर जीव जिस जानवर के लिए संरक्षित है वह बाघ आता है। कार्बेट, रणथंभौर, नागार्जुन सागर, श्रीशैलम, सुंदरबन में से कौन सबसे बड़ा क्रांतिक बाघ अभ्यास है या क्रिटिकल टाइगर हैबिटेट है? वह नागार्जुन सागर श्रीशैलम आता है। बाघों का प्रमुख रिजर्व सरिस्का जिस राज्य में अवस्थित है वह राजस्थान अलवर जिले में है। सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान स्थित है जम्मू कश्मीर में। नेक्स्ट आता है आपका चंद्रप्रभा वन्यजीव अभ्यारण्य आपका अठहत्तर वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में विस्तारित है उत्तर प्रदेश के चंदौली जिले में। करेरा वन्यजीव अभ्यारण्य दो सौ दो वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में है मध्य प्रदेश के शिवपुरी जिले में। बावन वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला जयसमंद वन्यजीव अभ्यारण्य राजस्थान के उदयपुर जिले में है। नाहरगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य एक लघु अभ्यारण्य है जो स्थित है राजस्थान के जयपुर जिले में। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान में से वह कौन सा राज्य जो राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य का हिस्सा नहीं है? वह हरियाणा आता है। सुमेलित करने के लिए दिया गया जिसमें टाइगर रिजर्व और राज्य है, जिसमें कार्बेट आपका उत्तराखंड में, अमानगढ़ बफर उत्तर प्रदेश में, बांदीपुर कर्नाटक, मानस असम, पलामू झारखंड, रणथंभौर राजस्थान, सिमलीपाल उड़ीसा और आपका सुंदरबन पश्चिम बंगाल, कान्हा मध्य प्रदेश, मेलघाट महाराष्ट्र, पेरियार केरल, सरिस्का राजस्थान, नामदफा अरुणाचल प्रदेश, नागार्जुन सागर श्री सेलम आंध्र प्रदेश, अमराबाद तेलंगाना, इंद्रावती छत्तीसगढ़, बुक्सा पश्चिम बंगाल, दुधवा कतरनिया घाट ये आपका उत्तर प्रदेश में, कालाकड़ मुथनथुरई तमिलनाडु, वाल्मीकि बिहार, पेंच जो है वह मध्य प्रदेश में, बांधवगढ़ आपका मध्य प्रदेश में, पन्ना मध्य प्रदेश में, दम्फा मिजोरम में, ताडोबा अंधेरी महाराष्ट्र में, भद्रा कर्नाटक में, नामेरी असम में। फिर नेक्स्ट आता है आपका पेंच जो है महाराष्ट्र में आता है। इसके बाद आता है बोरी सतपुड़ा मध्य प्रदेश में, पक्के पाखुई अरुणाचल प्रदेश में, अन्नामलाई तमिलनाडु में, उदंती सीता नदी जो है आपका छत्तीसगढ़ में स्थित है। तो आप अगर ये राष्ट्रीय पार्क इस तरीके से याद कर लेते हैं तो आपको कहीं भी क्वेश्चन आपके कोई भी क्वेश्चन अगर राष्ट्रीय पार्क से आता है तो इससे बाहर नहीं जाएगा। सतकोशिया आपका उड़ीसा में, कांजीरंगा आपका आता है असम में, अचानक मार छत्तीसगढ़ में, डंडेली अंसी कर्नाटक में, संजय धुबरी मध्य प्रदेश में, क्योंकि इनसे रिलेटेड हमेशा क्वेश्चन पूछे जाते हैं और यही क्वेश्चन रिपीटेबल होते हैं कि आपके एक ऑप्शन में चार दे दिए जाते हैं या फिर किसी एक का नाम पूछते हैं। एक एक का नाम तो रेयर ही पूछा जाता है, लेकिन चार में मिलाने के लिए दे देते हैं। अगर आप इस तरीके से इन सबको नाम और इनके प्रदेश के नाम आप याद कर लेते हैं तो आपका इनसे राष्ट्रीय पार्क से जो भी क्वेश्चन आएगा वो कहीं भी बाहर नहीं जाएगा। मुदुमलाई जो है तमिलनाडु में, नागरहोल कर्नाटक में, पराम्बिकुलम केरल में। नेक्स्ट आता है आपका सह्याद्री महाराष्ट्र में, कावल जो है वह तेलंगाना में, बिलगिरी संगनाथ मंदिर बीआरटी कर्नाटक में, सत्यमंगलम तमिलनाडु में, मुकुंदरा हिल राजस्थान में, नवेगांव नागजीरा महाराष्ट्र में, पीलीभीत उत्तर प्रदेश में, बोर आता है आपका महाराष्ट्र में, राजाजी उत्तराखंड में, ओरंग जो आपका आता है वह असम में, कामलांग अरुणाचल प्रदेश में, श्री बिल्ली पुथूर मेघामलाई तमिलनाडु में, रामगढ़ विस्तारी टाइगर रिजर्व राजस्थान में, रानीपुर टाइगर रिजर्व आपका उत्तर प्रदेश में आता है। फिर आता है आपका बाघ आरक्षित क्षेत्र घोषित किया गया है बांदीपुर मानस सुंदरबन को। भारत के टाइगर रिजर्व में जो मिजोरम में अवस्थित है वह दम्फा आता है। अब आते हैं बाघ आरक्षित क्षेत्र राज्य के बारे में। बुक्सा जो है वो आपका पश्चिम बंगाल में, दम्फा मिजोरम में, नमेरी असम में, दामदफा अरुणाचल प्रदेश में। बाघ आरक्षित क्षेत्रों को दो राज्यों में विभाजित किया गया है, जो जो कि आपका पेंच है, जो कि मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में है। ब्याग अभ्यारण्य आता है आपका कान्हा, रणथंभौर और बांधवगढ़ में। कांजीरंगा आता है आपके गेंडा के लिए, फिर वो भी अन्य सम्मिलित है। अभ्यारण्य और राज्य दिए गए हैं, जैसे गर्म पानी अभ्यारण्य जो है आपका असम में, पाखल तेलंगाना में, सरिस्का राजस्थान में, मूकाम्बिका कर्नाटक में, डालमा झारखंड में, नैयर केरल में, कोटी गांव आपका गोवा में आता है। असम में मानस अभ्यारण्य के जाना जाता है, बाघों के लिए यह जाना जाता है। नेक्स्ट आता है आपका राष्ट्रीय उद्यान और इसमें जिले हैं, जिसमें कान्हा राष्ट्रीय उद्यान आपका मंडला जिला बालाघाट में है मध्य प्रदेश में, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान उमरिया मध्य प्रदेश में, माधव राष्ट्रीय उद्यान शिवपुरी मध्य प्रदेश में, इंद्रावती आपका बीजापुर छत्तीसगढ़ में आता है। नेक्स्ट आता है कि गिर राष्ट्रीय उद्यान आपके गुजरात में है, भरतपुर पक्षी विहार राजस्थान में, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में, कांजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम में आता है। पार्क वन्यजीव अभ्यारण्य आते हो राज्य केंद्र शासित प्रदेश, जिसमें दाचीग्राम वन्यजीव अभ्यारण्य जम्मू कश्मीर में, केवलादेव घाना पक्षी अभ्यारण्य राजस्थान में, कान्हा राष्ट्रीय पार्क मध्य प्रदेश में, पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य केरल में आता है। नेक्स्ट और राष्ट्रीय उद्यान है इताना की नागालैंड में, बेतला झारखंड में, गुइंदी तमिलनाडु में।
जैसे आप अगर वो सीक्वेंस ही आप याद कर लेते हैं जो कि आपको लिस्ट बताई गई है, उसमें से ही आपके क्वेश्चन पूछे गए, कहीं अलग से नहीं पूछे गए, तो आपको वो जो लिस्ट दी गई है उसको बार बार देख लेना है, जैसे आपके जितने भी राष्ट्रीय उद्यान से क्वेश्चन आए वो पूरे सॉल्व हों। इसमें राष्ट्रीय पार्क जैसे दाचीग्राम जम्मू कश्मीर में, पापीकोंडा आंध्र प्रदेश में आता है, सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान आंध्र प्रदेश में है। अब इसके स्थापना वर्ष के बारे में दिया गया, जैसे जिम कार्बेट की जो स्थापना है वह 1936 में हुई थी, कान्हा की 1955 में, कांजीरंगा उन्नीस सौ चौहत्तर, साइलेंट वैली उन्नीस सौ चौरासी में। बीजापुर जिले में स्थित है इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान। भीम बांध वन्यजीव अभ्यारण्य मुंगेर बिहार में है। मध्य प्रदेश में शहडोल मंडल में उमरिया जिले में स्थित है बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान आता है। डांडेली अभ्यारण्य स्थित है कर्नाटक में। उत्तराखंड के तीन जिलों जिनमें देहरादून, हरिद्वार, पौड़ी गढ़वाल में स्थित है राजाजी राष्ट्रीय उद्यान। सही सुमेलित दिया गया है राष्ट्रीय उद्यान और राज्य है जिसमें अंशी राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटक में, बेतला राष्ट्रीय उद्यान झारखंड में, इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान छत्तीसगढ़ में और गुगामल राष्ट्रीय उद्यान आपका महाराष्ट्र में आता है। फिर नेक्स्ट आता है आपका अभ्यारण्य राष्ट्रीय उद्यान और मुख्य संरक्षित या वन्य पशु है। कांजीरंगा आपका गेंडा में है, गिर जो है आपका शेर के लिए है, सुंदरबन बाघ के लिए, पेरियार हाथी के लिए। राजाजी राष्ट्रीय उद्यान हाथी में है, मानस राष्ट्रीय उद्यान हाथी में, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान टाइगर में। पॉइंट कैलीमरी वन्यजीव और पक्षी अभ्यारण्य तमिलनाडु राज्य में है, चंद्रप्रभा वन्यजीव अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश में चंदौली जनपद में आता है। सही सुमेलित दिया गया केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान आपके भरतपुर में है, महान हिमालय राष्ट्रीय उद्यान हिमाचल प्रदेश के कुल्लू क्षेत्र में, राजाजी राष्ट्रीय उद्यान उत्तराखंड के देहरादून में, हरिद्वार और पौड़ी गढ़वाल में, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान के भरतपुर जिले में तथा वन्य विहार राष्ट्रीय उद्यान आपका मध्य प्रदेश राज्य के भोपाल जिले में स्थित है। येलो स्टोन नेशनल पार्क स्थित है संयुक्त राज्य अमेरिका में। सागरीय राष्ट्रीय उद्यान आपका मन्नार की खाड़ी में आता है। यूनेस्को ने वर्ष 2018 में भारत के जिस जीवमंडल रिजर्व को मैप कार्यक्रम के तहत जीवमंडल रिजर्व में विश्व तंत्र की सूची में शामिल किया हुआ है वह आपका कंचनजंगा है। बायोस्फीयर रिजर्व दिया गया है ये एडवर्ड स्वेस के द्वारा। इकोसिस्टम जो शब्द दिया गया है वह ए पी डी कंडोन के द्वारा, इकोलॉजी को ए जी टांसले के द्वारा, जैव विविधता को रेमंड एफ दासमैन के द्वारा। नेक्स्ट आता है आपका सर्वाधिक संभाव्य स्थान जहां कस्तूरी मृग अपने प्राकृतिक आवास में मिल सकता है उसे अस्कोट वन्यजीव अभ्यारण्य और गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान कहा जाता है। कार्बेट और राजाजी राष्ट्रीय उद्यान में वन्य जीव प्रबंधन हेतु जिस पैमाने के लिए हवाई छायाचित्र प्रयुक्त किया गया है वह लघु पैमाने वाला छायाचित्र है। एक नेशनल पार्क इसलिए अनूठा है क्योंकि वह एक प्लवमान या फ्लोटिंग वनस्पति से युक्त अनूप होने के कारण समृद्ध जैव विविधता को बढ़ावा देता है। वह क्यूबुल लामजाओ नेशनल पार्क है। चमकीले नीले धब्बों के साथ मखमली काले पंखों वाली ब्लू मॉर्मन या ब्लू मॉर्मन तितली को सर्वप्रथम किस राज्य का, का राज्य पक्षी या राज्य तितली घोषित किया गया है? यह आपका महाराष्ट्र है। सदर्न बर्ड विंग भारत की सबसे बड़ी तितली है जिसे राज्य तितली का दर्जा दिया गया है कर्नाटक में। यूनेस्को द्वारा मैन एंड बायोस्फीयर रिजर्व या मैप की शुरुआत की गई थी उन्नीस सौ इकहत्तर में। ग्रेट हिमालयन राष्ट्रीय पार्क जिसे यूनेस्को ने विश्व धरोहर स्थल घोषित किया है वह हिमाचल प्रदेश है। नीलगिरी, नंदा देवी, सुंदरबन, मन्नार की खाड़ी में यूनेस्को द्वारा प्रमाणित भारत की बृहत्तम जैवमंडलीय निधि आती है मन्नार की खाड़ी। मेघालय स्थित गारो खासी रेंज का एक भाग आता है आपका गारो पहाड़ियाँ। नेक्स्ट आता है पार्वती अरगा रामसर स्थल स्थित है गोंडा उत्तर प्रदेश में। होकरा आंध्रभूमि बुलर झील जम्मू कश्मीर में। त्सो मोमोरी मो रिरी झील जो है वह राज रामसर स्थल है, वह लद्दाख में है। लोकटक झील भारत में ताजे जल की सबसे बड़ी झील है, वह मणिपुर में है। यह पूर्वी हिमालय हॉट जैव विविधता हॉटस्पॉट एरिया में सबसे बड़ा संरक्षित क्षेत्र है नामदफा राष्ट्रीय उद्यान का। भारत का सोलहवां जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र शीत मरुस्थल हिमाचल प्रदेश में स्थित है। पांच मौसमों का बाग मेहरौली के समीप है। भारत का एशियाई एक्स की सर्वाधिक संख्या है। आज के लगभग बीस हजार से पच्चीस हजार तक एक्स सदाबहार वनों में शुष्क कटीले वनों, अनूप क्षेत्रों, घास के मैदान फैला हुए हैं। प्राकृतिक आवासों में है, तथापि उनके प्रवास नम पड़ पाती है। भारत में एक्स की संख्या उत्तर पश्चिम भारत से लेकर जहां भी उत्तराखंड के देहरादून व नैनीताल व उत्तर प्रदेश के बिजनौर जिलों में वन विभागों में पाए जाते हैं। कर्नाटक और केरल राज्यों में पश्चिमी घाट और तमिलनाडु तक फैली हुई है। केंद्रीय भारत में उनकी संख्या दक्षिणी बिहार में, उड़ीसा में बटी हुई है और पूर्व में भी उत्तरी बंगाल, असम और कुछ अन्य राज्यों में दिखाई देते हैं। तो इसमें वर्णित एक्स है तो एक्स में आपका हाथी आता है। तो यहाँ जहाँ जहाँ एक्स है तो वहाँ पर आपका हाथी आएगा कि भारत में एशियाई हाथी की सर्वाधिक संख्या है इसके संदर्भ में। नेक्स्ट आता है कि समस्त विश्व में बाघों की आकलित संख्या जो कि तीस हजार से चार हजार के मध्य, भारत में बाघों की संख्या दो हजार बाईस की जनगणना के अनुसार आपकी तीन हजार एक सौ सड़सठ दी गई है। जिस राष्ट्रीय उद्यान ने वन्यजीव प्रबंधन के लिए ड्रोन या मानव रहित हवाई वाहन का उपयोग करना प्रारंभ किया है वह बांदीपुर टाइगर रिजर्व है। पालपुर नामक स्थल पर अवस्थित कूनो वन्यजीव अभ्यारण्य या राष्ट्रीय उद्यान को एशियाई खेरों के प्रवेश स्थल के लिए चयन किया गया है। वह श्योपुर मध्य प्रदेश जिला है। अभी कथन और कारण दिया गया है जिसमें दोनों सत्य और दोनों एक दूसरे की व्याख्या भी करते हैं। कथन दिया गया है कि फरवरी 2023 में बा, में बारह चीतों के दक्षिण अफ्रीका में भारत लाया गया। कारण दिया गया है कि चीतों की आबादी सुधारना भारत का प्राथमिकता है। नेक्स्ट दिया गया है कि संरक्षित क्षेत्र है जिनके लिए जाना जाता है भीतरकनिका उड़ीसा लवण जल मगर के लिए, मरुस्थल राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान महान भारतीय सारंग के लिए, पूर्वोत्तर भारत में राज्यों में विशेषता असम में पाए जाते हुलुक गिबन आता है। ग्रेट इंडियन हॉर्नबिल ने अपने प्राकृतिक आवास में पाए जाने का सबसे अधिक संभावना कहा है पश्चिमी घाट में। इनका प्राकृतिक आवास पश्चिमी घाट है और यह पक्षी वैज्ञानिक नाम ब्यूरेसस वाइकार्निस है। यह पक्षी एक विशेष प्रकार का घोंसला बनाता है और वनों की कटाई में होने से इस पक्षी में प्राकृतिक आवास नष्ट हो रहा है। वह एक ग्रेट इंडियन हॉर्नबिल है। नेक्स्ट आता है आपका कि राष्ट्रीय उद्यान और इसकी अवस्थिति दी गई है जिसमें कांजीरंगा जो है वह आपका गोलघाट नवागांव असम में है। फिर आता है कुद्रेमुख चिकमंगलूर कर्नाटक, साइलेंट वैली पालघाट में है। भूगर्भिक विरासत स्थल के बारे में और स्थान दिया गया है जिसमें राष्ट्रीय कास्ट जीवाश्म park Tiruchirappalli, Shivalik park Sirmaur, stromatolite park Chittorgarh और लोनार झील आपका बुल्डाना में। भारत का प्रथम तितली उद्यान बन्नरघट्टा जैविक उद्यान आपका स्थित है बेंगलुरु में। अस्कोट वन्यजीव अभ्यारण्य जिस जनपद में है वह जनपद आपकी पिथौरागढ़ आती है। बाघ आरक्षित क्षेत्र राज्य आते हैं जिसमें बांदीपुर कर्नाटक में, मेलघाट महाराष्ट्र में, बुक्सा पश्चिम बंगाल में, पक्की अपाखोई आपका अरुणाचल प्रदेश में आता है।
कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान अपना जल प्राप्त करता है रामगंगा नदी से। नेशनल पार्कों में से जिसकी जलवायु उष्णकटिबंधीय से उपोष्ण, शीतोष्ण और आर्कटिक तक परिवर्तित होती है वह नामदफा नेशनल पार्क होता है। नेक्स्ट आता है सक्तेंग वन्यजीव अभ्यारण्य स्थित है आपका भूटान में। मानस नामदफा नेओरा फूलों की घाटी नेशनल पार्क में से कौन सा पूर्णतः शीतोष्ण अल्पाइन कटिबंध में स्थित है? वह फूलों की घाटी नेशनल पार्क है। बुक्सा बाघ परियोजना भारत के किस राज्य में स्थित है? वह पश्चिम बंगाल में है। सोलकला फांटा वन्यजीव अभ्यारण्य स्थित है आपका नेपाल में। नेक्स्ट आता है दम्फा टाइगर रिजर्व मिजोरम में। गुमटी वन्यजीव अभ्यारण्य त्रिपुरा में। सारामती शिखर आपका नागालैंड में। कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान से होकर प्रवाहित होती है आपकी रामगंगा और कोशी नदी। ब्रह्मपुत्र डिफ्लू, मोरा डिफ्लू, मोरा धनसिरी नदियां प्रवाहित होती है। कांजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान से होकर प्रवाहित होती हैं। नेक्स्ट आता है साइलेंट वैली राष्ट्रीय उद्यान से होकर गुजरती है कुंती पुझा नदी। पंजाब प्रांत में ब्यास और सतलुज के संगम पर स्थित है हरिके आर्द्रभूमि। राजस्थान प्रांत के भरतपुर में स्थित गंभीर और बाणगंगा नदी के संगम पर है आपकी केलादेव घाना राष्ट्रीय उद्यान। आंध्र प्रदेश में कृष्णा और गोदावरी नदी के डेल्टा में स्थित ताजी जल की झील कोलेरू झील है। भारत में सर्वप्रथम एक समुद्री सेंचुरी जिसकी सीमाओं के अंतर्गत प्रवाल भित्तियां, मोलस्का, डॉल्फिन, कछुए और अनेक प्रकार के समुद्री पक्षी पाए जाते हैं, वह स्थापित है कच्छ की खाड़ी में। नेक्स्ट आता है आपका कि नीलगिरी की मेघ बकरियां पाई जाती हैं इराविकुलम राष्ट्रीय पार्क में। सूची एक और दो को सम्मिलित करने के लिए किया गया है, जिसमें बोडला वन्यजीव अभ्यारण्य गोवा में है, कांगेर घाट राष्ट्रीय उद्यान छत्तीसगढ़ में है, ओरंग अभ्यारण्य असम में और कोठागढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य आपका उड़ीसा में आता है। चिनार वन्यजीव विहार अवस्थित है केरल में। सुल्तानपुर बर्ड सेंचुरी स्थित है गुड़गांव गुरुग्राम में। तमिलनाडु का पक्षी विहार आपका कारीकली में स्थित है। जिस देश में उसके क्षेत्रफल में तीस प्रतिशत से अधिक क्षेत्र का राष्ट्रीय पार्क आता है वह भूटान है और विश्व का सबसे बड़ा वानस्पतिक उद्यान क्यू लैंड क्यू इंग्लैंड में है। बुंदाला जीवमंडल आरक्षित क्षेत्र जिसे यूनेस्को के मानव या जैवमंडल या मैन एंड बायोस्फीयर तंत्र में सम्मिलित किया गया है, यह क्षेत्र आता है आपका श्रीलंका में। अब आता है आपका नेक्स्ट टॉपिक वैकल्पिक ऊर्जा के संदर्भ। वैकल्पिक ऊर्जा के संदर्भ में आपका पहला आता है कि यह गैर पारंपरिक ऊर्जा के वे स्रोत होती है जो नवीनीकरण है। सबके लिए सतत ऊर्जा दशक घोषित किया गया 2014 से 2024 का। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का प्रथम शिखर सम्मेलन नई दिल्ली में संपन्न हुआ। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का सचिवालय आपका गुरुग्राम हरियाणा में है। नेक्स्ट आता है आपका कि सौ फीसदी सौर ऊर्जा से चलने वाला भारत का पहला केंद्र शासित प्रदेश दीव है। कभी कभी समाचारों में दिखाई देने वाला घरेलू अंश आवश्यकता पद का संबंध है जिसे सौर शक्ति उत्पादन के विकास से जाना जाता है। शैवाल आधारित जैव ईंधन उत्पादन को स्थापित करने और इंजीनियरिंग करने हेतु पुनर्निर्माण पूरा करने की जरूरत होती है। उच्च स्तरीय विशेषज्ञता या प्रौद्योगिकी ऊर्जा एक नवीनीकरण स्रोत है। वो सौर ऊर्जा का सौर, पवन, ज्वारीय, पनबिजली ऊर्जा आदि प्राकृतिक संसाधन का उदाहरण है नवीनीकरण ऊर्जा का। कभी न समाप्त होने वाले प्रदूषण या प्रदूषण रहित ऊर्जा है आपकी सौर ऊर्जा। वैकल्पिक ऊर्जा का सबसे बड़ा संग्रहालय आपका सौर ऊर्जा है। कोयला, पेट्रोलियम पदार्थ, बायोमास, मिट्टी के तेल में नवीनीकरण ऊर्जा का स्रोत आपका बायोमास आता है। छत्तीसगढ़ के ऊर्जा के मुख्य स्रोत आपका तापीय ऊर्जा है। वह ऊर्जा जिससे प्रदूषण उत्पन्न नहीं होता है वह सौर ऊर्जा आती है। सौर ऊर्जा को प्राप्त किया जाता है सूर्य से। जैविक मात्रा में सर्वाधिक उपयोग की जाती है आपकी सौर ऊर्जा और सूर्य के प्रकाश में सौर ऊर्जा को परिवर्तित किया जाता है फोटोवोल्टाइक तकनीक के द्वारा। अब आता है आपका नेक्स्ट इसके अंतर्गत कि पेट्रोलियम उत्पाद, वन उत्पाद, नाभिकीय विखंडन और सौर सेल में से सर्वोत्तम अनुकूल होती है आपकी सौर सेल। जीवाश्म ईंधन नहीं है यूरेनियम। पौधे के वे उत्पाद जो कि हजारों वर्षों से पृथ्वी के नीचे दबे पड़े थे या फिर पौधों के वे जीवाश्म जिनका उपयोग हम ईंधन के रूप में करते हैं वह जीवाश्म ईंधन होता है। जीवाश्म ईंधनों में एकमात्र ऊर्जा का चरम स्रोत आपका सूर्य है। नाभिकीय ऊर्जा उत्पादन हेतु कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त किया जाता है आपका यूरेनियम को। परमाणुओं के संयोजन अथवा विखंडन प्रक्रिया में उत्पन्न की जाती है नाभिकीय ऊर्जा। न्यूनतम पर्यावरणीय प्रदूषण उत्पन्न होता है हाइड्रोजन से। हाइड्रोजन के महत्व को देखते हुए भारत में वर्ष 2003 में गठन किया गया है राष्ट्रीय हाइड्रोजन बोर्ड का। नेक्स्ट आता है कि वैज्ञानिकों के अनुसार भविष्य का ईंधन है वह हाइड्रोजन है। ऊर्जा संकट से तात्पर्य होता है कोयला तथा पेट्रोल जैसे जीवाश्म ईंधनों के समाप्त होने का खतरा होता है। कोयला, खनिज तेल एवं गैस, जल विद्युत तथा परमाणु ऊर्जा में से भारत में धारणीय विकास के दृष्टिकोण से विद्युत उत्पाद का सबसे अच्छा स्रोत आपका जल विद्युत है। सौर शक्ति, जैव पुंज शक्ति, लघु जल विद्युत शक्ति, अपशिष्ट से अर्जित ऊर्जा में से भारत में जो नवीनीकरण ऊर्जा का स्रोत सर्वाधिक संभाव्य वाला है वह सौर शक्ति है। जैव ईंधन के संबंध में सत्य कथन दिया गया है कि जैव ईंधन पारिस्थितिकी अनुकूल होता है। जैव ईंधन ऊर्जा संकट के समाधान में योगदान दे सकता है और जैव ईंधन मक्का से भी बनता है। बायोडीजल की जो फसल है वह आपकी जेट्रोफा आती है। एथेनॉल एक प्रसिद्ध एल्कोहल है, इसे एथिल एल्कोहल भी कहा जाता है। इसका प्रयोग किसमें किया जाता है? हरित ईंधन के रूप में। नेक्स्ट आता है पाइन करंज फंड में से किण्वीकरण कर एथेनॉल प्राप्त किया जाता है, इसे शामिल है हरित ईंधन स्रोत के रूप में। भारत का सबसे पहला पूर्णतः जैविक खेती पर आधारित राज्य आपका सिक्किम है। जेट्रोफा, पेंगोमिया, सूरजमुखी की खेती की जाती है बायोडीजल के लिए। नेक्स्ट आता है नाभिकीय शक्ति परियोजनाओं के अंतर्गत पर्यावरणीय प्रभाव जिनका अध्ययन किया जाना तथा हल निकाला जाना होता है। वायु, मृदा एवं जल की रेडियोधर्मी प्रदूषण, वन आरोपण, पेड़ पौधों, जंतु समूह की क्षति, रेडियोधर्मी अपशिष्ट का निस्तारण आदि होता है। नेक्स्ट आता है कि अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन को प्रारंभ किया गया है 2015 के संयुक्त जलवायु परिवर्तन सम्मेलन में। कर्क एवं मकर रेखा के बीच स्थित देशों का एक समूह जो अपनी अपऊर्जा आवश्यकताओं के लिए सूर्य द्वारा प्राप्त ऊर्जा का उपयोग कर हेतु प्रतिबद्ध है, वह अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन आता है। गुरुग्राम हरियाणा में आईएसए का मुख्यालय है। अब आता है नेक्स्ट की ऊर्जा रासायनिक परिवर्तन द्वारा ठोस बायोमास का दहन योग्य जैसे मिश्रण में रूपांतरित होता है, बायोमास गैसीकरण है। जैव मास जैव भार गैसीकरण को भारत में ऊर्जा संकट के धारणीय हलों में से एक समझा जाता है। इस संदर्भ में सही कथन दिया गया है कि नारियल आवरण, मूंगफली का छिलका, धान की भूसी का उपयोग जैव भार गैसीकरण के लिए किया जाता है। नेक्स्ट आता है कि नारियल आवरण, मूंगफली के छिलके तथा धान की भूसी द्वारा उत्पन्न गैस का उपयोग बिजली पैदा करने वाले जनरेटर के रूप में उपयुक्त रूप से डिजाइन किए गए अंतर्दहन इंजन में किया जाता है, डीजल की जगह किया जाता है। बायोमास में अप्रत्यक्ष रूप से पाई जाती है सौर ऊर्जा।
कथन और कारण दिए गए, जिसमें कथन कहता है कि कोयला आधारित तापीय बिजली घर अम्ल वर्षा में अंशदायी और कारण कहता है कि कोयले के जलने पर कार्बन की ऑक्साइड उत्सर्जित होती है। तो आपका इसमें कथन और कारण दोनों सही है, जो कि एक दूसरे की व्याख्या नहीं करते हैं। नेक्स्ट आता है कि सल्फर डाइऑक्साइड के लिए उत्तरदायी है कोयले के सल्फर की उपस्थिति होना। सूक्ष्म जैविक ईंधन कोशिकाएं जो कि माइक्रोबियल फ्यूल सेल ऊर्जा का धारणीय स्रोत समझी जाती है, क्योंकि यह जीवित जीवों के उत्प्रेरकों के रूप में प्रयुक्त कर कुछ सबस्टेंटों से विद्युत उत्पादन करती है। विविध प्रकार के अजैविक पदार्थ सबस्टेंट के रूप में प्रयुक्त होती है और ये जल का शोधन विद्युत उत्पादन करने के लिए अपशिष्ट जल शोधन संयंत्रों को स्थापित की जा सकती है। नेक्स्ट आता है कि जैव परिवर्तन सब्सटेंस में उपलब्ध राष्ट्रीय रासायनिक ऊर्जा को सीधे विद्युतीय ऊर्जा में परिवर्तित कर देती है। सूक्ष्म जैविक ईंधन कोशिकाएं आती हैं। भारत में संप्रति उपलब्ध प्रौद्योगिकी स्तर को देखते हुए सौर ऊर्जा का सुविधा के उपयोग किया जा सकता है। आवासीय भवनों को गर्म पानी की पूर्ति करने के लिए, लघु सिंचाई परियोजना हेतु जल की पूर्ति के लिए और सड़क प्रकाश व्यवस्था के लिए इसका उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट आता है कि भारत में जैविक डीजल के उत्पादन के लिए जेट्रोफा कर के अलावा पोंगामिया पिनाटा को भी क्यों एक उत्तम विकल्प माना जाता है? क्योंकि भारत में अधिकांश शुष्क अधिकांश शुष्क क्षेत्रों में भारत के अधिकांश शुष्क क्षेत्रों में पोंगामिया पिनाटा प्राकृतिक रूप से उगता है और पोंगामिया पिनाटा के बीजों में लिपिड अंश बहुतायत में होता है, जिसमें लगभग आधा ओलिक अम्ल भी होता है। नेक्स्ट आता है आपका कि भूतापीय ऊर्जा के स्रोत नहीं पाए गए हैं गंगा डेल्टा में। पृथ्वी की भूपर्पटी में पाए जाने वाले उष्ण जल से प्राप्त होने वाली वह ऊर्जा जिसका उपयोग मानव अपने विभिन्न कार्यों के लिए करता है, वह भूतापीय ऊर्जा कहलाती है। नेक्स्ट आता है कि भारत में भूतापीय ऊर्जा के प्रमुख क्षेत्र आते हैं, जैसे हिमालय, खंबात की खाड़ी, सोनाटा, जो कि सो S O N A T के संदर्भ में देखा जाए तो सोन, नर्मदा, तापी ये प्रमुख नदियों को संदर्भित करता है सोनाटा। पश्चिमी घाट, तो गोदावरी बेसन और आपका महानदी बेसन आता है। खनिज दिए गए हैं, समाप्त होने योग्य दिया गया है, जैसे सौर ऊर्जा असमाप्त होने वाले हैं और एक बायोगैस जो है वह मीथेन तथा कार्बन डाइऑक्साइड होता है, वह वनारोपण से अपरोपण से वर्षा होती है, तो इसके संदर्भ में होता है। नेक्स्ट है कि जैव मूल एसफाल्ट या बायो एसफाल्ट या मूल सीमा शुल्क की पूरी छूट प्रदान की गई है। यह पदार्थ का महत्व है जिसमें पारंपरिक एसफाल्ट के विपरीत बायो एसफाल्ट जीवाश्म ईंधनों पर आधारित नहीं होता है। बायो एसफाल्ट ये अपशिष्ट पदार्थों से निर्मित हो सकता है और बायो एसफाल्ट से सड़कों की ऊपरी सतह पर बिछाना पारिस्थितिकी के अनुकूल होता है। बायो एसफाल्ट डामर का विकल्प होता है जिसका निर्माण नवीनीकरण स्रोतों से किया जाता है जो कि गैर पेट्रोलियम पर आधारित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका प्रदूषण का। प्रदूषण के अंतर्गत आपका पहला है कि हवा में तैरते हुए श्वसनीय सूक्ष्म कणों का आकार होता है पाँच माइक्रोन से कम होता है, जो प्रायः दो दशमलव पाँच माइक्रोन के लगभग होता है। जलवायु एवं स्वच्छ वायु गठबंधन में विभिन्न देशों, नागरिक समाजों, निजी क्षेत्रों का एक वैश्विक प्रयास है जो कि अल्पजीवी जलवायु प्रदूषकों के लिए न्यूनीकृत कर प्रतिबद्ध है, जिसमें वायु की गुणवत्ता को बेहतर बनाने हेतु है। C C A C climate and clean area air coalition केंद्रित होता है। मीथेन, काला कार्बन एवं हाइड्रोफ्लोरोकार्बन को कम करने के संदर्भ में यह केंद्रित है। नेक्स्ट आता है राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम केंद्र द्वारा प्रारंभ किया गया वर्ष 2019 में। सामान्यतः और प्रयुक्त किए गए उसमें संभावित पदार्थ जैसे लिपस्टिक में सीसा पाया जाता है, शीतल पेय में ब्रोमिनेट वनस्पति तेल पाया जाता है, चाइनीज फास्ट फ़ूड में मोनोसोडियम ग्लूटामेट पाया जाता है। यह प्रकृति में घटित होने वाले जैव निम्नीकरण प्रक्रिया का ही संवर्धन कर प्रदूषण को स्वच्छ रखने की तकनीक है, वह जैवोपचारण या बायो रेमेडिएशन होता है। नेक्स्ट आता है कि जैवोपचारण के लिए विशेषता अभिकल्पित सूक्ष्म जीवों को सृजित करने के लिए उपयोग किया जाता है आनुवांशिक इंजीनियरिंग को। मानव जनित पर्यावरण प्रदूषण कहलाता है। एंथ्रोपोजेनिक बायो पदार्थ जो प्रदूषण फैलाते हैं वह प्रदूषक होते हैं। मल पदार्थ, कीटनाशक, मूत्र या घरेलू अपशिष्ट में बायोडिग्रेडेबल प्रदूषक नहीं होते, वह कीटनाशक है। जैव निम्नीकरण रहित प्रदूषक मुख्यतः पर्यावरण में प्रदेश प्रवेश करते हैं, वह मानव जनित या एंथ्रोपोनोजिक प्रदूषण के कारण होते हैं। धुआँ या स्मॉग आवश्यक रूप से वायुमंडल में जिसकी उपस्थिति के कारण होता है वह नाइट्रोजन और सल्फर के ऑक्साइड होते हैं। धुआँ में आंखों को प्रभावित करने वाले शक्तिशाली उत्तेज होता है पैराक्सी एसिटाइल नाइट्रेट होता है। Smog carbon dioxide, carbon monoxide तथा फ्लाई एश में वह जो द्वितीयक प्रदूषक है वह स्मॉग है। पारा प्लास्टिक एस्बेस्टिक बाहित मल में वह जो जैव विघटित प्रदूषक होता है वह बाहित मल होता है। ऐसे प्रदूषक जो सूक्ष्म जीवों जैसे जीवाणु आदि के द्वारा समय के साथ प्रकृति में सरल हानि रहित तत्वों में विघटित कर दिए जाते हैं वह जैव विघटित प्रदूषक आते हैं। नेक्स्ट आता है कोयला, पेट्रोल, डीजल आदि का दहन मूल स्रोत है वायु प्रदूषण का। जब मानवीय तथा प्राकृतिक कारणों से वायुमंडल में उपस्थित गैसों के निश्चित अनुपात में अवांछनीय परिवर्तन होता है तो इसे वायु प्रदूषण कहा जाता है। बेंजीन प्रदूषण का कारण होता है कि स्वचालित वाहन द्वारा निष्कासित पदार्थ, लकड़ी का जलना, तंबाकू का धुआं, रोगन किए गए लकड़ी के फर्नीचर का उपयोग, पॉलीयूथेरिन से निर्मित उत्पादों का उपयोग करना होता है। नेक्स्ट आता है आपका कि वायु प्रदूषण के दो स्रोत होते हैं, जिसमें पहला आता है प्राकृतिक स्रोत, दूसरा आता है मानव जनित स्रोत। वनाग्नि तथा ज्वालामुखी उद्गार जैविक पदार्थों के सड़ने गलने से निकलने वाली गैसें जैसे सल्फर डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन के ऑक्साइड इत्यादि इसमें शामिल होते हैं। इसे प्राकृतिक स्रोत के अंतर्गत आता है। सीवेज, प्लास्टिक, एस्बेस्टस, पॉलीथीन में वह जो जैव अपघटनीकरण के लिए प्रदूषक है वह सीवेज होगा। प्रकाश रासायनिक धूम कोहरे के बनने के समय उत्पन्न होती है नाइट्रोजन ऑक्साइड। प्रकाश रासायनिक धूम कोहरा शब्द होता है स्मोक तथा फॉग के सम्मिलने से स्मोक बनता है। जहाँ पर अधिक यातायात रहता है वहाँ पर गर्म परिस्थितियों तथा तेज सूर्य विकिरणों से निर्माण होता है प्रकाश रासायनिक धूम्र कोहरा। नाइट्रोजन के ऑक्साइड, ओजोन तथा पैराक्सीएटल नाइट्रेट या प्रकाश रासायनिक धूम्र कोहरे के अंतर्गत होते हैं। प्रकाश रासायनिक धूम्र का बनना किनके बीच अभिक्रिया का परिणाम होता है? NO2, N3, O3, peroxy acetyl nitrate के बीच सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति होती है। घर में सूक्ष्म तीव्र सौर विकिरण में महासागरों में वायुमंडलीय हाइड्रोकार्बन, वाहनों तथा बिजली संयंत्रों में निकलने वाले नाइट्रोजन ऑक्साइड सूर्य के प्रकाश में अभिक्रिया करके कई सारे द्वितीयक प्रदूषक बनाते हैं, जैसे ओजोन, फार्मेल्डिहाइड और पेरोक्सी एसिटिनाइट या पेन आदि इसके अंतर्गत वे प्रदूषक निर्माण करते हैं। नेक्स्ट आता है कि कुछ अभिक्रियाओं को प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं क्योंकि इनमें दोनों शामिल होते हैं, सूर्य का प्रकाश और रासायनिक प्रदूषक दोनों शामिल होते हैं।
ऑक्सीजन व नाइट्रोजन के मिलने से नाइट्रिक ऑक्साइड बनती है और यह गैस वायुमंडल से मिलकर नाइट्रोजन डाइऑक्साइड का निर्माण करती है। वह NO2 है, भूरे रंग की तीक्ष्ण गैस होती है। नेक्स्ट आता है कि नवजात ऑक्सीजन सूर्य के तीव्र प्रकाश की उपस्थिति में ऑक्सीजन के एक अणु से क्रिया करके वह ओजोन थ्री का निर्माण करती है। ऑक्सिल मूलक या ऑक्सीजन के अणुओं से मिलकर ओजोन बना लेते हैं अथवा नाइट्रोजन पराक्साइड से मिलकर निर्माण करते हैं, पैरा एक्सी एसिटिल नाइट्रेट या इसे पेन का निर्माण करते हैं। यह क्लोरोप्लास्ट को नुकसान पहुंचाता है और इस वजह से प्रकाश संश्लेषण की क्षमता एवं पौधों का विकास कम हो जाता है। यह कोशिका के माइटोकॉन्ड्रिया में होने वाले इलेक्ट्रॉन यातायात प्रणाली को बाधित करता है। यह एंजाइम प्रणाली को प्रभावित करता है। यह कौन सा होता है? पेन होता है। इसे पैराक्सी एसिटिल नाइट्रेट कहा जाता है। नेक्स्ट आता है आपका कि फेफड़ों के अवरोध को भेद कर रक्त प्रणाली में प्रवेश करने वाले पार्टिकुलेट मैटर कौन से है? PM two point five. वायु में ओजोन की अत्यधिक मात्रा में उत्पन्न होती है दमा। मनुष्य की आंखों में बहुत ज़्यादा जलन या उत्तेजना पैदा करता है पेन। पेन तथा ओ थ्री मिलकर छोटी छोटी बूंदें बना लेते हैं और वायु में मिलकर पेन तथा ओ थ्री धुंध बना लेते हैं और अधिक धुंध कोहरे की निर्माण में दृश्यता को घटा देता है। नेक्स्ट आता है कि भारी ट्रक यातायात, निर्वाचन सभाएं, पॉप संगीत तथा जेट उड़ान में अधिकतम ध्वनि का कारण होता है जेट उड़ान। किसी वस्तु से उत्पन्न सामान्य आवाज को ध्वनि कहा जाता है। ध्वनि की इकाई डेसिबल होती है। अनियोजित औद्योगिक विकास, अत्यधिक मोटर वाहनों का प्रयोग तथा यांत्रिक दोषयुक्त विभिन्न प्रकार के वाहनों का परिचालन योगदान देता है ध्वनि प्रदूषण करने के लिए। ध्वनि की गति तेज चलने के लिए जेट विमानों से उत्पन्न शोर को कहा जाता है सोनिक बूम कहा जाता है। सोनिक बूम को व्यक्त किया जाता है मैक इकाई के द्वारा। जो वस्तुएं ध्वनि की रफ्तार में चलती है उससे उत्पन्न शोर को मैक फर्स्ट कहा जाता है। सामान्य स्थितियों में वातावरण में प्रदूषण उत्पन्न करने वाली गैस कौन सी होती है? Carbon monoxide. कार्बन मोनोऑक्साइड जो कि एक रंगहीन तथा अति विषैली गैस होती है, यह एक प्रमुख प्राथमिक वायु प्रदूषक होती है। सीओ वायुमंडल में कम समय के लिए रहती है और इसका ऑक्सीकरण हो जाता है सीओ टू के लिए। पीएएन या पेन, स्मॉग, सल्फर डाइऑक्साइड और ओजोन में से एक द्वितीयक प्रदूषक नहीं है। आपकी सल्फर डाइऑक्साइड एक द्वितीयक प्रदूषक नहीं है, बल्कि यह प्राथमिक प्रदूषक के अंतर्गत आती है। वायु प्रदूषण के नियंत्रण हेतु वायु वी ए वाई यू प्रणाली का शुभारंभ किया गया है दिल्ली में। सामान्य परिस्थितियों में वृक्ष के पत्तों की सरसराहट का डेसिबल स्तर होता है बीस डेसिबल। ये वायु प्रदूषक जो प्रदूषक स्रोत से सीधे वायु में मिलते हैं वह प्राथमिक प्रदूषक कहलाते हैं और ऐसे वायु प्रदूषक जो प्राथमिक वायु प्रदूषकों तथा संधारण वातावरणीय पदार्थों की क्रिया के परिणाम स्वरूप उत्पन्न होते हैं वह द्वितीयक वायु प्रदूषक होते हैं। पीएएन या पेरोक्सी एक्सेटल नाइट्रेट और ओजोन स्मॉग कौन से प्रदूषक हैं? द्वितीयक प्रदूषक आते हैं। सल्फर के ऑक्साइड मुख्यतः सल्फर डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन के ऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड प्राथमिक प्रदूषक है। अधूरे प्रज्वलन के कारण मोटर कार तथा सिगरेट से निकलने वाली रंगहीन गैस होती है कार्बन मोनोऑक्साइड। यह रक्त के हीमोग्लोबिन के साथ क्रिया करके एक स्थायी यौगिक बना लेती है जिससे हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन के ऊतकों तक नहीं पहुंचता पाता और यह मानव स्वास्थ्य के लिए अत्यंत हानिकारक होता है। यह आपका कार्बन मोनोऑक्साइड है।
नेक्स्ट आता है आपका कि मोटर वाहनों से निकलने वाली निम्नलिखित में से कौन सी एक मुख्य प्रदूषक गैस है? कार्बन मोनोऑक्साइड। वाहनों में पेट्रोल के जलने से वायु धातु को प्रदूषित करती है, वह लेड होती है। इंजन में नॉकिंग को रोकने के लिए प्रयुक्त लेड होती है। बच्चों के दिमाग के विकास में बाधा पहुंचाने और उनकी बुद्धि लब्धि लेवल को घटाता है और यह वयस्कों में हृदय और श्वसन संबंधी बीमारियों को उत्पन्न करता है, वह लेड है। वायु प्रदूषकों में से जो रक्तधारा को दुष्प्रभावित कर मौत उत्पन्न कर सकता है, कार्बन मोनोऑक्साइड आती है। वायु प्रदूषक ऑक्सीजन की अपेक्षा अधिक शीघ्रता से रक्त के हीमोग्लोबिन में घुल जाता है, वह कार्बन मोनोऑक्साइड है। यह गैस हीमोग्लोबिन अणुओं के ऑक्सीजन की तुलना में 240 गुना से 300 गुना अधिक तेजी से संयुक्त होती है, जिस कारण वायु में पर्याप्त ऑक्सीजन होने पर सांस लेने में कठिनाई होती है और यह घुटन महसूस करती है, वह आपकी कार्बन मोनोऑक्साइड गैस होती है। नेक्स्ट आता है कि ozone, hydrogen sulphide, carbon dioxide तथा कार्बन मोनोऑक्साइड में से जो वायु प्रदूषक सर्वाधिक हानिकारक होती है वह कार्बन मोनोऑक्साइड। भूमिगत जल को दूषित करने के लिए अजैविक प्रदूषक आपका आर्सेनिक है। भारत में कई जगहों पर भूमिगत जल आर्सेनिक से संक्रमित होते हैं। यह संक्रमण मुख्यतः प्रकृति में पाए जाने वाले उत्पन्न आर्सेनिक से उत्पन्न होता है या उत्पन्न होता है बेड रॉक से। नेक्स्ट आता है कि आर्सेनिक के लगातार संपर्क से बीमारी होती है ब्लैक फुट की। नेक्स्ट आता है कि वर्ष 2011 में जारी विश्व स्वास्थ्य सर्वेक्षण के मानक के अनुसार पेयजल में आर्सेनिक की मात्रा 0.01 से 0.5 मिलीग्राम प्रति लीटर रही है। धान का पौधा बेहतर अवशोषक माना जाता है आर्सेनिक का। भूजल के जरिए आर्सेनिक अनाज में पहुंच रहा है, इससे प्रभावित हो रहा है समूची खाद्य श्रृंखला। उर्वरक के अत्यधिक प्रयोग से होता है आपका मृदा प्रदूषण, जल प्रदूषण और वायु प्रदूषण होता है। यह प्रदूषण विभिन्न प्रकार के फसलों के माध्यम से मानव पशुओं के आहार श्रृंखला में भी पहुंचता है तथा विभिन्न प्रकार की गंभीर बीमारियों से मनुष्य तथा पशुओं को ग्रस्त करता है। यह उर्वरक है। अकार्बनिक पोषक जैसे फास्फेट, नाइट्रेट घुलकर जलीय पारिस्थितिकी तंत्र में आ जाते हैं। यह जलीय पारिस्थितिकी तंत्र बढ़ाता है, आपका सुपोषण या यूट्रोफिकेशन होता है। सुपोषण सुपोषण के संदर्भ में सही कथन दिया गया है। यह जल निकायों में पोषण तत्व संवर्धन की घटना होती है। यह जल में घुलित ऑक्सीजन को कम करता है। नेक्स्ट आता है कि अकार्बनिक उर्वरक तथा कीटनाशक अवशेष मृदा के रासायनिक गुणों को बदल देते हैं और यह विपरीत प्रभाव डालते हैं भूमि के जीवों पर। औद्योगिक मामले में सर्वाधिक रासायनिक प्रदूषण होता है। चमड़ा उद्योग में सर्वाधिक रासायनिक प्रदूषण पर होता है। नेक्स्ट आता है कि जल प्रदूषण और मृदा प्रदूषण के लिए प्रमुख रूप से यही उद्योग उत्तरदायी होता है, वह चमड़ा उद्योग आता है। नेक्स्ट आता है आपका कि अम्ल वर्षा निम्नांकित रूप से वायु प्रदूषण के कारण होती है, नाइट्रस ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड के कारण। सामान्यतः ऐसी वर्षा जो पीएच फाइव से कम होती है वह अम्ल वर्षा है। नेक्स्ट आता है कि वातावरणीय प्रदूषण औद्योगिक निसर्तों प्रकृति में होने वाले विभिन्न क्रियाओं के फलस्वरूप उत्पन्न सल्फर डाइऑक्साइड तथा नाइट्रस ऑक्साइड जैसे वायुमंडल में पहुंचकर ऑक्सीजन और बादल के जल में रासायनिक अभिक्रिया पर क्रमशः सल्फ्यूरिक अम्ल तथा नाइट्रिक अम्ल बनाकर वर्षा के साथ पृथ्वी पर गिरती है। इसे पृथ्वी पर होता है अम्ल का जमा होता है। अम्लीयता का लगभग आधा हिस्सा वायुमंडल में पृथ्वी पर स्थानांतरित होकर जमा होता है सूक्ष्म रूप में। मरुस्थलीय क्षेत्र में सूक्ष्म से आर्द्र निक्षेप में अनुपात उच्च रहता है क्योंकि वहाँ ज़्यादा होता है सूक्ष्म जमाव। इन से इन।
सीनरेटर्स का प्रयोग किया जाता है कूड़ा कचरा को जलाने के लिए। अम्लीय वर्षा, अम्लीय कोहरे, अम्लीय धुंध को सम्मिलित किया जाता है अम्ल निक्षेप में। अम्ल वर्षा के लिए उत्तरदायी गैसें आती है आपकी नाइट्रस ऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड आती है। उद्योगों, यातायात के उपकरणों, निःसृप्त नाइट्रस ऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड जैसे गैसें वायुमंडल में स्थित जलवाष्प से प्रतिक्रिया करके सल्फ्यूरिक तथा नाइट्रिक अम्ल बनाती हैं तथा ओस अथवा वर्षा की बूंदों के रूप में पृथ्वी पर गिरने लगती है, यही कहलाती है आपकी अम्ल वर्षा। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सल्फर के उत्सर्जन में कमी का प्रयास किया गया, हेलसिंकी प्रोटोकॉल उन्नीस सौ पचासी के तहत किया गया। मथुरा के तेल शोधन कारखानाओं में उत्सर्जित एसओ टू से उत्पन्न अम्ल वर्षा क्षति पहुंचा रही है ताजमहल के सौंदर्य को। ताजमहल पर अम्ल वर्षा से जनित हानिकारक प्रभाव को रोकने के लिए भारत सरकार द्वारा विकसित किया गया है ताज ट्रेपिजियम जोन को। एसओ टू को क्रैकिंग गैस के भी कहते हैं क्योंकि यदि लगातार यह पत्थर पर प्रवाहित की जाए तो यह पत्थर हो जाता है, छत पर हो जाता है। अधिक अम्लता के कारण अम्ल वर्षा में हाइड्रोजन आयन तथा मृदा के पोषक धनायन के बीच आदान प्रदान होता है। इसके फलस्वरूप पोषक तत्वों का निक्षालन हो जाता है एवं इसकी समाप्ति मृदा की उर्वरकता होती है। अम्ल वर्षा में वे प्रदूषक जो वर्षा जल तथा हिम को प्रदूषित करते हैं वह सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड होते हैं। अम्ल वर्षा होती है बादल के जल सल्फर डाइऑक्साइड प्रदूषक की मध्य प्रतिक्रिया के फलस्वरूप होती है। शंकुधारी वृक्षों के घने कैनोपी में पत्तियों के भूरे रंग के लिए उत्तरदायी है अम्ल वर्षा का निक्षेप। अम्ल वर्षा से कम हो जाता है मृदा के पीएच मान कम हो जाता है। नेक्स्ट आता है कि अम्ल वर्षा जहरीली धातुओं को उनके प्राकृतिक रासायनिक यौगिकों से टूटने में मदद करती है और ये धातु पीने योग्य जल मृदा में प्रवेश करती है बच्चों के तंत्रिका तंत्र पर। वर्षा के पानी में घुलने और वर्षा की पानी अम्लीय या अम्ल वर्षा होती है सल्फर डाइऑक्साइड के कारण। एक वायु प्रदूषक गैस है जो जीवाश्म ईंधन के ज्वलन के स्वरूप उत्पन्न होती है सल्फर डाइऑक्साइड। वायु प्रदूषण से संबंधित नहीं है यूट्रोफिकेशन। जल में जब जैविक और अजैविक दोनों प्रकार के पोषक तत्वों की वृद्धि होती है तो इस घटना को सुपोषण कहा जाता है। सुपोषण से जल में घुलित ऑक्सीजन की मात्रा कम होती है। अत्यधिक पोषक में उपस्थित शैवालों का विकास तेजी से होने लगता है, इसे शैवाल बूम या एल्गी बूम कहा जाता है। एस्बेस्टस फाइबर से घिरे वातावरण में ज्यादा देर हो रहने से होता है एस्बेस्टोसिस होता है। फ्लाई एश एक ऐसा प्रदूषक दहन उत्पाद होता है जो जलाने पर प्राप्त होता है कोयले या पत्थर के कोयले से। कोयले के दहन से उत्पन्न प्रदूषक आपका फ्लाई एश है। कोयला आधारित ताप विद्युत घरों में उत्पन्न होने वाले इस सूक्ष्म पाउडर से जीवों में होते हैं श्वसन संबंधी रोग, जिसे वायु में गिरने से रोकने के लिए इलेक्ट्रोस्टैटिक अवक्षेपक या प्रेसिपिटेटर या अन्य कण निस्यंदन उपकरणों का प्रयोग किया जाता है, वह आपका फ्लाई एश होता है। ग्रीन मफलर संबंधित होता है आपका ध्वनि प्रदूषण से। विशालकाय हरे पौधे अधिक ध्वनि प्रदूषण वाले क्षेत्रों में रोपित किए जाते हैं क्योंकि उनमें ध्वनि तरंगों को अवशोषित करने की क्षमता होती है। ध्वनि प्रदूषण को नियंत्रित करने वाले ये हरे पौधे कहलाते हैं ग्रीन मफलर। नेक्स्ट आता है कि भोपाल गैस त्रासदी मिथाइल आइसोसाइनेट मिक रिसाव की घटना कब हुई थी? तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को। भोपाल में यूनियन कार्बाइड फैक्ट्री में जिस गैस रिसी थी वह गैस कौन सी थी? Methyl isocyanate. Bhopal gas त्रासदी में जिस गैस के रिसने में बड़े पैमाने पर मृत्यु हुई थी वह एमआईसी थी। भोपाल गैस त्रासदी से संबंधित यौगिक का नाम क्या था? Methyl isocyanate. पॉलीथीन की थैलियों को नष्ट नहीं किया जाता है क्योंकि वे बनी होती हैं पॉलीमर से।
मूलतः कार्बन और हाइड्रोजन के अणुओं के मिलने से बनता है और यह एथिलीन सी टू एच फोर का पॉलीमर या बहुलक होता है, वह पॉलीथीन है। इसकी खोज उन्नीस सौ तिरपन में इटली के एक रसायन शास्त्री गिलियो नत्ता और कार्ल जिगलर जर्मनी ने की थी। इन्हें सर्वप्रथम देखा कि कार्बन एवं नाइट्रोजन हाइड्रोजन के कण आपस में एक श्रृंखला बनाते हैं तथा एकल बंध या द्विबंध के रूप में स्थापित हो जाते हैं। इस खोज के लिए गिलियो नत्ता या कार्ल जिगलर ने उन्नीस सौ तिरसठ में रसायन का पुरस्कार इसके संदर्भ में जीता था, वह पॉलीथेन हो था। नेक्स्ट आता है आपका कि भारत में सबसे बड़े चरखे के संदर्भ में सही कथन दिया गया है कि इसका उद्घाटन नोएडा में हुआ था और यह उपयोग किए गए प्लास्टिक कचरे से बना है। वस्तु जो कि जीवाणुओं को नष्ट नहीं होती है वह प्लास्टिक है। जैव निम्नीकरण रबड़ होता है। वे पदार्थ जो जैविक प्रक्रम द्वारा अपघटित होते हैं जैव निम्नीकरण कहलाते हैं। लकड़ी का टुकड़ा, चमड़े का जूता, कपड़ा, प्लास्टिक थैला, प्लास्टिक का थैला में से जिसके क्षय होने में सबसे अधिक समय होता है वह प्लास्टिक का थैला है। वायु प्रदूषण के जैविक सूचक का कार्य करता है लाइकेन। शैवाल या कवक के द्वारा लाइकेन का निर्माण होता है। वायु प्रदूषण का सबसे अधिक प्रभाव लाइकेन पर पड़ता है क्योंकि ये बड़े संवेदनशील होते हैं। प्रदूषक संकेतक का पौधा एक लाइकेन होता है। लाइकेन सबसे अच्छे सूचक होते हैं वायु प्रदूषण के। वायु प्रदूषण के जैविक सूचक का प्रसिद्ध उदाहरण आपका लाइकेन है। जैविक ऑक्सीजन आवश्यकता एक प्रकार का प्रदूषण किसका सूचकांक है? जलीय वातावरण का। बीओडी अधिक दर्शाता है जल के संक्रमित होने को। कार्बन अपशिष्ट की मात्रा बढ़ने से अपघटन की दर बढ़ जाती है तथा सी ओ टू का उपयोग भी इसी के साथ साथ बढ़ जाता है। इसके फलस्वरूप मात्रा घटती है, उसे घुली ऑक्सीजन कहा जाता है। कुछ सहनशील प्रजातियों के जीव तथा कुछ कीटों के डिम्ब बहुत ही अधिक प्रदूषित और कम डीओ वाले जल में जीवित रहते हैं, जैसे एनेलिड होता है। जिस जलाशय में डीओ का मान zero eight point zero M G L minus one से नीचे होता है उसे कहा जाता है संक्रमित जल की श्रेणी में। किसी जल क्षेत्र में बीओडी की अधिकता संकेत देती है उसके सीवेज में प्रदूषित हो रहा है। नदी में जल प्रदूषण के निर्धारण के लिए घुली हुई मात्रा होती है, ऑक्सीजन की मात्रा आती है। जैवोपचारण या बायो रिमेडिएशन से तात्पर्य होता है जीवों द्वारा पर्यावरण में विषैले पदार्थों के निष्कासन से। इसके द्वारा किसी विशेष स्थान पर पर्यावरणीय प्रदूषकों के हानिकारक प्रभाव को समाप्त किया जा सकता है। यह जैव रासायनिक चक्र के माध्यम से होती है, इसे जैव उपचारण कहा जाता है। जैवोपचारण यदि प्रदूषण प्रभावित क्षेत्र में किया जाता है तो इसे कहा जाता है स्वस्थानीय जैवोपचार कहा जाता है। यदि प्रदूषित पदार्थ को किसी अन्य जगह पर ले जाकर इस तकनीक पर का प्रयोग किया जाता है तो इसे बाह्य स्थानीय जैवोपचार या फिर एक्स सीटू बायोरिमेडिएशन कहा जाता है। प्रदूषकों को जड़ों एवं पत्तियों में संग्रहित कर जैवोपचार की जो क्रिया होती है उसे फाइटो निष्कर्षण कहा जाता है। जल प्रदूषक नहीं है सल्फर डाइऑक्साइड। हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल में से वह राज्य जहाँ आर्सेनिक ज़्यादा जल प्रदूषण सर्वाधिक है वह आपका पश्चिम बंगाल आता है। नेक्स्ट आता है आपका कि भारत के गंगा ब्रह्मपुत्र मैदानी इलाकों में बांग्लादेश की पद्मा मेघना के मैदानी इलाकों में भूमिगत जल अत्यधिक प्रदूषित होता है आर्सेनिक प्रदूषण से।
आर्सेनिक प्रदूषक जल पाया जाता है अर्जेंटीना, चिली, चीन, बांग्लादेश, भारत, मैक्सिको, यूएसए में। भारत के सात राज्यों जिसमें पश्चिम बंगाल, झारखंड, बिहार, उत्तर प्रदेश, असम, मणिपुर, छत्तीसगढ़ के राजनांदगांव में भूमिगत जल की अत्यधिक प्रभावित हुआ है आर्सेनिक प्रदूषण से। चेरनोबिल दुर्घटना संबंधित है आपकी नाभिकीय दुर्घटना से। वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, ऊष्मीय प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण में से नाभिकीय ऊर्जा का उपयोग प्रायः कारक होता है ऊष्मीय प्रदूषण का। नेक्स्ट आता है तत्कालीन सोवियत संघ रूस के चेरनोबिल स्थित परमाणु केंद्र में नाभिकीय दुर्घटना हुई। यह कब हुई थी यह दुर्घटना? 26 अप्रैल उन्नीस सौ छियासी को। विकिरणों के प्रभाव से आनुवंशिक गुणों का पता पड़ता है हानिकारक प्रभाव। विघटित होते रेडियो एक्टिव न्यूक्लाइड से उत्पन्न होने वाला विकिरण आपका रेडियो एक्टिव प्रदूषण होता है। जैवीय रूप से अपघटित होता है आपका मल अपघटित होता है। स्वचालित वाहन निर्यातक का सबसे आविषालु धातु प्रदूषक आपका लेड है। स्वचालित वाहनों में एंटी नॉकिंग एजेंट के रूप में कार्य किया जाता है लेड का या सीसा का। केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, मस्तिष्क, पाचन तंत्र इत्यादि प्रभावित होते हैं लेड के कारण। पेयजल में कैडमियम की अधिकता होती है इटाई डाई रोग से। पारा या मरकरी युक्त जल पीने से मेटा, मेटा रोग हो जाता है। वर्ष उन्नीस सौ सतासी में इस अधिनियम में ध्वनि प्रदूषण को भी शामिल किया गया। वायु प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम उन्नीस सौ इक्यासी तहत जनवरी माह में उत्पन्न मौसमी कारक था कि जो उत्तर भारत में असाधारण ठंड का कारण बना, लालिना आया। अपने प्रदूषकों के कारण जैविक मरुस्थल कहलाता है आपका दामोदर नदी। यमुना, गोमती, सई, तमसा में से कौन सी उत्तर प्रदेश की नदियां हैं जो पर्यावरण प्रदूषण के लिए जैविक आपदा घोषित हो गई हैं? तो ये आपकी यमुना और गोमती नदी को जैविक आपदा घोषित किया गया। नेक्स्ट आता है कि सरसों के बीज में अपमिश्रक के रूप में सामान्यतः निम्नलिखित में से किसे प्रयोग किया जाता है? आर्जीमोन के बीज को। आर्जीमोन मैक्सिमाना मैक्सिको में पाई जाने वाली पोस्ते की एक प्रजाति है। सरसों के तेल में इसकी मिलावट से जो महामारी फैल जाती है वह कौन सी कहलाती है? ड्रॉप्सी। नेक्स्ट आता है कि भारत में समुद्री जल में हानिकारक शैवाल प्रस्फुटन में हो रही वृद्धि दर चिंता व्यक्त की गई। इस समृद्धि के कारण तत्व हो सकते हैं ज्वार नदमुख में पोषक तत्वों का प्रसार होना और मानव मानसून से भूमि जल प्रवाह समुद्रों में उत्प्रवाह का होना। एशियाई भूरा बादल 2002 में अधिकांशतः रहा है, दक्षिण एशिया में यह फैला हुआ था। नेक्स्ट आता है आपका कि एशियाई ब्राउन क्लाउड या एशियाई भूरा बादल उत्पन्न होता है वायु प्रदूषण के कारण। कथन और कारण दिए गए हैं जिसमें कथन कहता है कि जाड़े की ऋतु में दिल्ली में वायु प्रदूषण उच्च स्तर पर रहता है। कारण कहता है कि मोटर गाड़ियों में दहन प्रक्रिया जाड़े में बढ़ जाती है। एक रंगहीन गंधहीन रेडियो एक्टिव अक्रिय गैस होती है आपकी रेडॉन आती है। फेफड़ों का कैंसर अथवा रक्त कैंसर होने की संभावना रेडियो रेडॉन गैस में होती है। घरेलू गतिविधियों के कारण उत्पन्न होने वाली वायु प्रदूषण को कहा जाता है घरेलू वायु प्रदूषण। डब्ल्यू एच ओ के अनुसार प्रतिवर्ष लाखों की मृत्यु होती है घरेलू वायु प्रदूषण के कारण। नेक्स्ट आता है कि सिगरेट के धुएं से मुख्य वायु प्रदूषक होता है कार्बन मोनोऑक्साइड या मैग्नीज बेंजीन। शरीर में श्वास अथवा खाने से पहुंचा सीसा स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। पेट्रोल में सीसे का प्रयोग प्रतिबंधित होने के बाद से अब सीसे की विषाक्तता उत्पन्न करने वाला स्रोत आपका प्रगलन इकाइयां या पेंट होती हैं। घरों में पुताई के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले पेंट में असुरक्षित स्तर तक होता है सीसे की मात्रा। मनुष्य में केंद्रीय तंत्रिका तंत्र मनुष्य मस्तिष्क को नुकसान पहुंचाता है सीसे की अधिकता से। वायु प्रदूषक को प्रभावित अंग होता है जिसमें एस्बेस्टिक धूल, फेफड़ा, सीसा आपका मस्तिष्क को, पारा उदर को प्रभावित करता है। एस्बेस्टस जहरीला पदार्थ और इसकी धूल से होता है फेफड़े का कैंसर। पारे की विषाक्तता से उत्पन्न होता है उदर संबंधी बीमारियां होती हैं।
फिर आता है प्रदूषक और प्रभाव। कार्बन मोनोऑक्साइड जो कि आपके लीवर और किडनी को क्षति पहुंचाता है, नाइट्रोजन के ऑक्साइड कैंसर होता है इससे, धूल के कण से श्वास संबंधी रोग होता है और सीसा से आपका केंद्रीय नर्वस सिस्टम वीक होता है। रक्त में घुलकर कोष की यह श्वसन को बाधित करता है और हृदय को क्षति को पहुंचाता है, कार्बन मोनोऑक्साइड है। मानव शरीर में कैंसर उत्पन्न कर सकते हैं, नाइट्रोजन के ऑक्साइड आते हैं। भारत में इस्पात उद्योग द्वारा मुक्त किए जाने वाले महत्वपूर्ण प्रदूषकों में चारों ही शामिल है, कार्बन मोनोऑक्साइड, सल्फर के ऑक्साइड, नाइट्रोजन के ऑक्साइड तथा कार्बन डाइऑक्साइड आते हैं। धान की फसल का स्रोत कौन सा है? मीथेन और नाइट्रस ऑक्साइड आता है। नेक्स्ट आता है आपका कि सूची एक और दो को सुमेलित करने के लिए, जिसमें घटना और यौगिक है, जिसमें घटना अम्ल वर्षा आपकी सल्फर डाइऑक्साइड, प्रकाश रासायनिक धुंध, संतृप्त हाइड्रोकार्बन, हीमोग्लोबिन के साथ संयोजन कार्बन मोनोऑक्साइड में ओजोन परत का क्षरण क्लोरोफ्लोरोकार्बन से होता है। अम्ल वर्षा को क्या कहा जाता है? झील कातिल, जो कि लेक किलर कहा जाता है। चीन, जापान, नॉर्वे, संयुक्त राज्य अमेरिका में से जिस देश में सर्वाधिक अम्लीय वर्षा होती है वह आपका नॉर्वे है। उत्सर्जन ऊष्मीय शक्ति संयंत्रों में कोयला दहन से उत्पन्न सर्जित होता है कार्बन डाइऑक्साइड, मोनो नाइट्रोजन के ऑक्साइड, सल्फर के ऑक्साइड आते हैं। ईंधन के रूप में कोयले का उपयोग करने वाले शक्ति संयंत्रों से प्राप्त फ्लाई ऐश के संदर्भ में सही है कि आपका फ्लाई ऐश का उपयोग भवन निर्माण के लिए ईंटों के उत्पादन में किया जाता है और फ्लाई ऐश का उपयोग कंक्रीट के कुछ पोर्टलैंड सीमेंट के अंश के स्थानापन्न के रूप में किया जा सकता है। कोयला आधारित विद्युत संयंत्रों में विद्युत उत्पादन के फलस्वरूप उत्पाद के रूप में प्राप्त होता है फ्लाई ऐश। यह सूक्ष्म पाउडर होता है जो वायु के साथ दूर तक यात्रा करता है, जिसमें सीसा, आर्सेनिक, कॉपर जैसी जहरीली भारी धातुओं के कण होते हैं। तो इसके अंतर्गत आपका फ्लाई ऐश है। अनाजों और तिलहनों के अनुपयुक्त रखरखाव और भंडारण के परिणाम स्वरूप आवेशों का उत्पादन होता है, जिन्हें एफ्लाटॉक्सिन के नाम से जाना जाता है। जो सामान्यतः भोजन बनाने की आम विधि द्वारा नष्ट नहीं होता है, उसे उत्पादित होते हैं, वह फफूंदी होता है। मुख्यतः एस्परजिलस फ्लेवर्स के द्वारा उत्पन्न होता है एफ्लाटॉक्सिन। नेक्स्ट आता है कि एफ्लाटॉक्सिन एक कैंसरजनक पदार्थ होता है जो कि उत्पन्न होता है यकृत कैंसर से। वायु प्रदूषण की रोकथाम की एक यांत्रिक विधि नहीं है, साइक्लोन डिवाइडर। कारखानों की चिमनियों से निःसृत धुएं कालिख के साथ मिश्रित करके पदार्थों को अलग करने के लिए प्रयोग किए जाने वाले विशिष्ट फिल्टर को कहा जाता है बैग फिल्टर। नेक्स्ट आता है कि रेडियोधर्मी प्रदूषण से संबंधित सही कथन है कि यह पशुओं में आनुवंशिक परिवर्तन लाता है, यह रक्त संचार में व्यवधान पैदा करता है और यह कैंसर पैदा करता है। यह तेलीय पंख बिखरे हुए तेल के उपचार हेतु पारिस्थितिकी के अनुकूल विकसित प्रौद्योगिकी ऑयल जैपर कहलाता है। नेक्स्ट आता है कि ऑयल जैपर एक बैक्टीरिया संकाय है जो कि पांच बैक्टीरिया को मिलाकर विकसित किया गया है। इसकी उपस्थिति बैक्टीरिया तेल में मौजूद हाइड्रोकार्बन यौगिकों को अपना भोजन बनाते हैं तथा उनको परिवर्तित कर देते हैं। हानि रहित है सी ओ टू और जल में। अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है आपका? लंदन में इसका मुख्यालय है। नेक्स्ट आता है आपका कि संयुक्त राष्ट्र संघ की विशेष एजेंसी जिस पर अंतर्राष्ट्रीय नौवहन सुरक्षा संबंधी उपाय करने और पोतों से होने वाले समुद्री प्रदूषण की रोकथाम की जिम्मेदारी है। यह संस्था उत्तरदायी और मुआवजा से संबंधित वैधानिक मामलों को देखने के अलावा अंतर्राष्ट्रीय समुद्री यातायात को सुविधाजनक बनाने का कार्य करती है। तो यह अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन है। नेक्स्ट आता है कि जैव शौचालय प्रणाली जो कि अपशिष्ट पदार्थों को विखंडित कर उसे पानी और गैस में परिवर्तित करती है, अवायवीय जीवाणु है। जैव शौचालय प्रणाली में पानी को टैंक में जमा कर उसे क्लोरीन की मदद में साफ कर दिया जाता है, जबकि गैस बाष्पीकृत हो जाती है।
भारत के कुछ भागों में पीने के जल में प्रदूषक के रूप में पाए जाते हैं आर्सेनिक, फ्लोराइड और यूरेनियम। नौकनी संलक्षण उत्पन्न होता है फ्लोराइड के प्रदूषण के द्वारा। पानी में अल्प मात्रा में उत्पन्न उपलब्ध होता है जो मसूड़ों और दांतों को संरक्षण प्रदान करता है, परंतु इसका अत्यधिक संग्रहण फ्लोरोसिस नामक रोग के कारण बनता है। अत्यधिक फ्लोराइड को ग्रहण करने के लिए परिणाम स्वरूप संभावना बढ़ जाती है कुबड़ पीठ होने की। पैरों के मुड़ने के कारण होता है जिसे नॉक्सी संलक्षण कहते हैं, उच्च फ्लोराइड संग्रहण होता है। बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड या बीओडी किसके कारण एक मापदंड है या जलीय पारिस्थितिकी तंत्र में प्रदूषण की जांच के लिए। कैल्शियम पादप प्लवक की वृद्धि और उत्तरजीविता प्रतिकूल रूप से प्रभावित होती है। प्रवाल भित्ति की वृद्धि उत्तरजीविता प्रतिकूल रूप से प्रभावित होती है। कुछ प्राणी डिम्भक या पादप फलकीय होते हैं क्योंकि उत्तरजीविता प्रतिकूल रूप से प्रभावित होगी, तो यह महासागरों के अम्लीकरण के कारण होता है। जल या रोकथाम प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम को बनाया गया उन्नीस सौ चौहत्तर में। सीओ टू के लिए एक भंडार गृह की तरह कार्य करता है आपका समुद्र होता है। यूरो उत्सर्जन नियम उत्सर्जन के मानक और ये एक वाहन से उत्सर्जन की सीमा निर्धारित करने के पैकेज प्रदर्शित करते हैं। इसके अंतर्गत आच्छादित है कार्बन मोनोऑक्साइड, हाइड्रोजन और नाइट्रोजन ऑक्साइड आता है। यूरोपीय देशों में वर्ष उन्नीस सौ बानवे में यूरो मानक फर्स्ट और वर्ष उन्नीस सौ संतानवे में लागू किया गया यूरो मानक सेकेंड। वाहनों से निकलने वाले प्रदूषकों को नियंत्रित करने के लिए चरणबद्ध रूप से यूरो मानकों को भारत में क्रियान्वित करने की संस्तुति की गई थी मार्सेलकर समिति के द्वारा। स्वच्छ परिवहन एवं अंतर्राष्ट्रीय परिषद ने भारत में इस बात पर छूट दी है कि वर्ष 2020 में यूरो फाइव के बदले अपना सकता है सीधे यूरो सिक्स को। B S six, B S four Bharat में लागू किया था एक अप्रैल 2017 को और बी एस सिक्स को भारत में लागू होने की तिथि एक अप्रैल 2020 निर्धारित की गई है। नेक्स्ट आता है आपका कि यूरो सेकेंड मानकों को पूरा करने के लिए अति अल्प सल्फर डीजल में सल्फर की मात्रा होनी चाहिए जीरो पॉइंट जीरो फाइव प्रतिशत इससे कम। यूरो नॉर्म्स स्वचालित वाहनों की एक गैस उत्सर्जन की मात्रा की सीमा को निश्चित करता है, यह गैस आपकी कार्बन मोनोऑक्साइड है। नेक्स्ट आता है कि हमारे देश के शहरों में वायु गुणवत्ता सूचकांक का परिकलन करने में साधारणतः वायुमंडलीय गैसों में विचार लिया जाता है कार्बन मोनोऑक्साइड, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड का। भारत में आठ मुख्य वायु प्रदूषकों के आधार पर बनाया गया है वायु गुणवत्ता सूचकांक को। शहरों में बढ़ते वायु प्रदूषण को रोकने के लिए पर्यावरण एवं वन मंत्रालय द्वारा राष्ट्रीय वायु गुणवत्ता सूचकांक जारी किया गया यह सत्रह अक्टूबर 2014 को। यह सूचकांक शहरी क्षेत्रों में वायु प्रदूषण का स्तर बताने की संख्या एक रंग एक विवरण के रूप में कार्य करता है। इसमें उल्लेखनीय इस पहल को आरंभ किया गया स्वच्छ भारत अभियान के तहत। ग्रीन पीस इंडिया जनवरी 2020 में जारी रिपोर्ट के अनुसार झरी अनुसार भारत में दो सौ सतासी नगरों में सर्वाधिक प्रदूषित नगर आपका झरिया रहा है। वाहनों में उत्सर्जित कार्बन मोनोऑक्साइड को कार्बन डाइऑक्साइड में परिवर्तित करने वाली उत्प्रेरक परिवर्जन की सिरेमिक डिस्क से स्तरित होती है, पैलेडियम या प्लेटिनम या रोडियम से होती है। कथन और कारण दिए गए, जिसमें कथन कहता है कि मृदा प्रदूषण औद्योगिक प्रदूषण की अपेक्षा अधिक खतरनाक है। कारण कहता है कि उर्वरक कीटनाशक भोजन की श्रृंखला में प्रवेश करते हैं। तो ये और आर दोनों सही है जो कि एक दूसरे की व्याख्या करते हैं। नेक्स्ट आता है कि कृषि मृदाएं पर्यावरण में निर्मुक्त होती है नाइट्रोजन के ऑक्साइड के कारण। उर्वरक, पीड़कनाशी, कीटनाशक, शाकनाशी मृदा के प्राकृतिक भौतिक रासायनिक गुणों को नष्ट करके मृदा को बेकार कर देते हैं और रासायनिक उर्वरक नष्ट करते हैं मृदा के सूक्ष्म जीवों के।
भारत में जिस महासागर में प्रतिदिन सर्वाधिक ठोस अपशिष्ट उत्पन्न होता है वह मुंबई दिल्ली में होता है। कई घरेलू उत्पादों जैसे गद्दों, फर्नीचर की गद्दियों में ब्रोमीन युक्त ज्वाला मंदकों का प्रयोग किया जाता है। उनका उपयोग चिंता का विषय, उनमें पर्यावरण में निम्नीकरण के प्रति उच्च प्रतिरोधकता है जो कि मनुष्य और पशुओं के लिए संचित हो सकते हैं। रासायनिक जैविक फोटोलिटिक प्रक्रियाओं द्वारा पर्यावरण निम्नीकरण के प्रति प्रतिरोधी कार्बनिक यौगिकों को कहा जाता है, उसे पॉप्स कहा जाता है। परसिस्टेंस ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट अर्थात चिरस्थायी कार्बनिक प्रदूषक होते हैं। नेक्स्ट आता है आपका कि स्थानीय जैव प्रदूषकों में स्टॉकहोम अभिसमय द्वारा कुछ चिरस्थायी कार्बनिक प्रदूषकों की सूची में कामिल, शामिल किया गया है। ब्रोमीन युक्त ज्वाला मंदकों के कारण विभिन्न उत्पादों के निर्माण में उद्योगों द्वारा प्रयुक्त होने वाले कुछ रासायनिक तत्वों में नैनोकणों के बारे में कुछ चिंता है, क्योंकि ये पर्यावरण से संचित हो सकते हैं, जल और मृदा को संदूषित कर सकते हैं, खाद्य श्रृंखलाओं में प्रविष्ट हो सकते हैं और मूल मूलकों के उत्पादकों को विमोचित कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है कि विस्तारित उत्पादन दायित्व या EPR extended producer responsibility आरंभ किया गया है भारत में ई अपशिष्ट प्रबंधन और हस्त नियम 2011 के अंतर्गत। नेक्स्ट आता है आपका जल संरक्षण के संदर्भ में कि झारखंड राज्य गंगा नदी संरक्षण प्राधिकरण गठित किया गया वो 2009 में। जल प्रदूषण निवारण और नियंत्रण अधिनियम लागू किया गया वर्ष उन्नीस सौ चौहत्तर में और इसे उन्नीस सौ अट्ठासी में संशोधित किया गया था। विश्व जल संरक्षण दिवस मनाया जाता है 22 मार्च को। विश्व जल दिवस 2022 की थीम रही है भूजल आदर्श को दृश्यमान बनाना। नेक्स्ट आता है विश्व जल दिवस 2023 का मुख्य विषय रहा है एसिलरेटिंग चेंज रहा है। शुद्ध जल, कोयला, पेट्रोलियम, मछली में से कौन सा जैविक संसाधन नहीं है? शुद्ध जल आता है। भारत सरकार द्वारा केंद्रीय गंगा प्राधिकरण का गठन किया गया उन्नीस सौ पचासी में। सितंबर उन्नीस सौ पंचानवे में इसका नाम बदलकर राष्ट्रीय नदी संरक्षण प्राधिकरण कर दिया गया। यह केंद्रीय गंगा प्राधिकरण का नाम वर्तमान में इसे राष्ट्रीय नदी संरक्षण प्राधिकरण के नाम से जाना जाता है। इसके अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं और यह केंद्रीय गंगा प्राधिकरण के अंतर्गत होता है। नदी तल में बहुत अधिक बालू खनन का संभावित परिणाम होता है भौमजल का प्रदूषण और भौमजल स्तर के नीचे चले जाना। नेक्स्ट आता है कि national Ganga river basin authority की स्थापना की गई है फरवरी 2009 में। केंद्रीय बजट 2014 में समन्वित गंगा संरक्षण अभियान को कहा गया था नमामि गंगे। गंगा नदी बेसिन प्राधिकरण का गठन फरवरी 2009 में किया गया। नेक्स्ट आता है कि NGBRA का लक्ष्य था कि गंगा कोन के प्रवाहित होने वाले औद्योगिक अपशिष्ट और अशोधित सीवेज जल से मुक्ति दिला दी जानी चाहिए। वह वर्ष 2020 तक था। केंद्रीय भूजल प्राधिकरण का गठन पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के अंतर्गत किया गया। नेक्स्ट आता है आपका कि वर्ष 2009 में भारत में स्वच्छ गंगा गंगा में स्थापित किया गया राष्ट्रीय गंगा नदी तलहटी प्राधिकरण को, जिस पर्यावरण को जल पुरुष के नाम से जाना जाता है वह राजेंद्र सिंह है। तरुण भारत संघ नामक गैर सरकारी संगठन के चेयरमैन राजेंद्र सिंह हैं। पीने के पानी को शुद्ध करने के लिए प्रयोग में लाया जाता है क्लोरीन को। नेक्स्ट आता है कि मरुस्थल क्षेत्रों में जलह्रास को रोकने के लिए पर्ण रूपांतरण है कठोर एवं मौमी पर्ण का, लघु पर्ण का पर्णहीनता और पर्ण की जगह कांटों में।
रेगिस्तान में पाए जाने वाले पौधों की पत्तियां जलहानि को रोकने के लिए प्रायः बदल जाती हैं कांटों में। गंगा नदी डॉल्फिन की समष्टि में ह्रास के लिए शिकार चोरी के अलावा और क्या कारण संभव है? नदियों पर बांधों और बराजों का निर्माण, संयोग से मछली पकड़ने के जालों में फंस जाना, नदियों में आसपास के फसल खेतों में संश्लिष्ट उर्वरकों और अन्य कृषि रसायनों का इस्तेमाल होना है। आयुषी ने इसे रेड लिस्ट सूची में संकटग्रस्त किया है, वह गंगेटिक डॉल्फिन है। नेक्स्ट आता है कि भारत और एशिया का प्रथम डॉल्फिन शोध केंद्र एनडीआरसी की स्थापना की जा रही है। पटना में गंगा नदी तट पर। कई डॉल्फिन संयोग से मछली पकड़ने वाले जाल में फंस जाती है, इसे कहा जाता है बाई कैच कहा जाता है। गंगा नदी डॉल्फिन का वैज्ञानिक नाम प्लाटेनिस्टा गैंगेटिका है। गंगा नदी डॉल्फिन संरक्षण का आरंभ किया गया था वर्ष उन्नीस सौ संतानवे में, और यदि राष्ट्रीय जल मिशन सही ढंग से पूर्णतः लागू किया जाए तो यह देश पर प्रभाव पड़ेगा। शहरी क्षेत्रों को जल आवश्यकताओं की आंशिक आपूर्ति अवशिष्ट जल के पुनर्चक्रण से हो सकेगी। ऐसे समुद्र तटीय शहर जिनके पास जल के अपर्याप्त वैकल्पिक स्रोत हैं कि जल आवश्यकताओं की आपूर्ति ऐसे समुचित प्रौद्योगिकी व्यवहार में लाकर ही की जा सकेगी, जो कि समुद्री जल को प्रयोग को लायक बना सकेगी। नेक्स्ट आता है इसके अंतर्गत कि 30 जून 2008 को जलवायु परिवर्तन पर राष्ट्रीय कार्य योजना को आरंभ किया गया है, जो कि इस कार्य योजना का भाग है राष्ट्रीय जल मिशन का। वाटर या prevention and control of pollution cess act लागू किया गया 1977 में। नेक्स्ट आता है कि चेन्नई, कानपुर, कोलकाता, मुंबई में से पेयजल में संख्या प्रदूषण सर्वाधिक है कोलकाता में। नेक्स्ट आता है कि ग्रामीण आबादी को पानी के संरक्षण हेतु सक्षम बनाने के लिए केंद्र द्वारा प्रायोजित योजना आपकी हरियाली योजना आती है। नेक्स्ट आता है आपका कि जल शुद्धिकरण प्रणालियों में पराबैंगनी अल्ट्रावायलेट विकिरण की भूमिका रहती है। यह जल को उपस्थित नुकसानदेह सूक्ष्म जीवों को निष्क्रिय या नष्ट कर देती है। पराबैंगनी विकिरण एक प्रकार का विद्युत चुम्बकीय विकिरण होता है। जल को जीवाणु मुक्त करने के लिए प्रयुक्त होता है ओजोन, ओजोन, क्लोरीन डाइऑक्साइड, क्लोरीमीन आता है। यमुना एक्शन प्लान औपचारिक रूप से प्रारंभ किया गया था उन्नीस सौ तिरानवे में। यमुना कार्य योजना तथा गोमती कार्य योजना अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे में अनुमोदित की गई थी गंगा कार्य योजना के द्वितीय चरण के तहत। श्री श्री रविशंकर की संस्था आर्ट ऑफ लिविंग द्वारा वर्ल्ड कल्चर फेस्टिवल आयोजित किया गया था 11 से 13 मार्च 2016 के बीच। वर्तमान में मैली से निर्मित यमुना पुनरुद्धार योजना 2017 चलाई जा रही है। स्वच्छता सर्वेक्षण की महत्वपूर्ण भूमिका निभाई जाएगी यमुना की। राष्ट्रीय गंगा नदी बेसिन प्राधिकरण की प्रमुख विशेषता है कि गंगा नदी बेसिन बेसिन योजना प्रबंधन की इकाई यह राष्ट्रीय स्तर पर नदी संरक्षण प्रयासों की अगुवाई करता है। इसके अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं और उनके राज्यों के मुख्यमंत्री जिसे गंगा होकर बहती है इस प्राधिकरण के सदस्य होते वह प्राधिकरण है राष्ट्रीय गंगा नदी बेसिन प्राधिकरण आता है। प्रदूषण नियंत्रण के उद्देश्य से राष्ट्रीय झील संरक्षण योजना के अंतर्गत जिन शहरों में पड़ने वाले जलमग्न भूमि को चुना गया है उसमें आता है भोज मध्य प्रदेश, सुखना चंडीगढ़ और पिचौला राजस्थान में स्थित है। उड़ीसा की यह झील जो कि N C L N एल सी पी के अंतर्गत आती है, वह बिंदु सागर है। राष्ट्रीय झील संरक्षण परियोजना के अंतर्गत सम्मिलित किया गया है भीमताल को। फरवरी 2013 में राष्ट्रीय झील संरक्षण परियोजना और राष्ट्रीय नम भूमि कार्यक्रम को समन्वित करने के लिए आर्थिक मामले पर मंत्रिमंडलीय समिति द्वारा स्वीकृति दी गई है। वह राष्ट्रीय जलीय पारिस्थितिकी तंत्र संरक्षण योजना। यहाँ पर हमारे सभी मेजर टॉपिक फिनिश होती है। अब इसका विविध या मिसलेनियस का टॉपिक आता है, जहाँ पर ये इसके बाद ये आपका लास्ट ही चैप्टर होगा, जिसमें पहला दिया गया है कि विश्व पर्यावरण दिवस 2021 का मुख्य विषय इकोसिस्टम रिस्टोरेशन है। विश्व पर्यावरण दिवस 2020 का मुख्य विषय जैव विविधता रहा है। विश्व पर्यावरण दिवस 2023 का जो मुख्य विषय है प्लास्टिक प्रदूषण के समाधान है, जो कि सॉल्यूशन टू प्लास्टिक। तो आपको तीसरा वाला याद करना है कि 2023 की थीम क्या रही, प्लास्टिक प्रदूषण के समाधान, सॉल्यूशन टू प्लास्टिक पॉल्यूशन। मुख्यमंत्री वृक्षारोपण योजना कब शुरू की गई थी? 1 जून 2021 को। डब्ल्यू एच ओ की स्थापना 7 अप्रैल 1948 को की गई। भारत सरकार के विपणन और निरीक्षण निदेशालय द्वारा जारी एक गुणवत्ता प्रमाणन चिन्ह एग मार्क है। नेक्स्ट आता है आपका कि जिसे दक्षिणी गंगोत्री के नाम से जाना जाता है, भारत का प्रथम अंटार्कटिका शोध केंद्र है। वर्ष उन्नीस सौ तिरासी से चौरासी में स्थापित भारत का प्रथम अंटार्कटिका शोध केंद्र की स्थापना दक्षिणी गंगोत्री है। भारत ने अपने दूरसंचार केंद्र मैत्री की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ अट्ठासी से नवासी में की है। वर्ष 2012 में स्थापित अंटार्कटिका में भारत का तृतीय शोध केंद्र भारती स्थापित किया गया। भारती की स्थापना की गई वर्ष 2012 में। दो हज़ार इक्कीसवीं सदी की विश्व पर्यावरण संरक्षण हेतु एक कार्य योजना एजेंडा 21 है। सतत विकास के संदर्भ में संयुक्त राष्ट्र की गैरबद्ध स्वैच्छिक कार्य योजना एजेंडा 21 आती है। वह कार्य योजना जो वर्ष उन्नीस सौ बानवे में ब्राजील के रियो डी जेनेरियो में संपन्न पर्यावरण एवं विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन के दौरान सृजित की गई थी, वह एजेंडा 21 है। एजेंडा 21 आपका सतत विकास से संबंधित रहता है। सूची एक और दो को सम्मिलित करने के लिए किया गया, जिसमें त्वचा कैंसर आपका पराबैंगनी प्रकाश से होता है, ध्वनि प्रदूषण डेसिबल से, वैश्विक तापन कार्बन डाइऑक्साइड से और ओजोन छिद्र में आपका क्लोरोफ्लोरोकार्बन के कारण होता है। उत्तर प्रदेश में प्रथम बायोटेक पार्क स्थापित किया गया है आपका लखनऊ में। नेक्स्ट आता है कि राष्ट्रीय पोषण संस्थान स्थित है हैदराबाद में, भारतीय वन्यजीव संस्थान देहरादून में, राष्ट्रीय आयुर्वेदिक संस्थान जयपुर में स्थित है, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ नेचुरोपैथी आपकी पुणे में स्थित है। ये 2023 का भारत के कितने स्थल को यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर स्थल का दर्जा प्राप्त हुआ है? 40 को। यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में सम्मिलित की गई इमारत आपकी महाबोधि मंदिर है। सुनामी की उत्पत्ति जिसके द्वारा होती है वह समुद्र के भीतर उत्पन्न होने वाले भूकंप से होती है। अप्रैल 2023 तक भारत में कितने समुद्र तटों को ब्लूमबर्ग में सर्टिफिकेशन दे दिया गया है? इसमें 12 आते हैं। सही सुमेलित करने के लिए दिया गया है कि पारिस्थितिकी विज्ञानों का केंद्र बेंगलुरु, भारतीय वन्य प्राणी संस्थान देहरादून, भारतीय वन प्रबंधन संस्थान भोपाल आता है। प्रत्येक वर्ष में दिए जाने वाले इंदिरा गांधी राष्ट्रीय पर्यावरण पुरस्कार का आधार होता है पर्यावरण के क्षेत्र में सार्थक योगदान देने के संदर्भ में। नेक्स्ट आता है आपका सही सुमेलित करने को कि एपिको आंदोलन पी हेगड़े के द्वारा चलाया गया, चिपको आंदोलन एस एल बहुगुणा के द्वारा, नर्मदा बचाओ आंदोलन मेधा पाटकर, शांति घाटी योजना डॉक्टर सलीम अली के द्वारा। नॉर्मन बोरलॉग को वर्ष 1970 में नोबेल पुरस्कार शांति के क्षेत्र में दिया गया। भारत में रैली फॉर वैली प्रोग्राम का आयोजन निम्नलिखित में से जिस समस्या को उजागर करने के लिए दिया गया था वह विस्थापितों के पुनर्वास की समस्या थी। नेक्स्ट आता है कि भारत में मिट्टी बचाओ आंदोलन का प्रारंभ होशंगाबाद मध्य प्रदेश में शुरू किया गया। वर्ष 2023 में विश्व पर्यावास दिवस अक्टूबर माह के प्रथम सोमवार को मनाया जाता है। विश्व तंबाकू निरोध दिवस प्रतिवर्ष इकतीस मई को मनाया जाता है। विश्व तंबाकू निरोध दिवस 2023 की theme we need food not tobacco रहा है। दिसंबर 2022 में न्यूजीलैंड में अगली पीढ़ी के लिए धूम्रपान पर प्रतिषेध प्रतिबंध लगाने वाला विश्व का पहला कानून पारित किया गया। न्यूजीलैंड का लक्ष्य था ये 2025 तक धूम्रपान मुक्त होना है। 19 नवंबर जिस दिवस को मनाया जाता है वह कौन सा दिवस है? विश्व शौचालय दिवस। नेक्स्ट आता है कि विश्व पर्यावरण दिवस आपका 5 जून को मनाया जाता है। विश्व वानिकी दिवस 21 मार्च को, विश्व पर्यावास दिवस अक्टूबर के प्रथम सोमवार को, विश्व ओजोन दिवस आपका 16 सितंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट आता है राज्य संवर्धित ऊर्जा क्षमता मिशन 2009 में स्टार्ट हुआ, राष्ट्रीय जल मिशन 2011 में, राष्ट्रीय हिमालयी पारिस्थितिकी संपोषण 2014 और राष्ट्रीय सतत कृषि मिशन 2010 में। जैव विविधता दिवस मनाया जाता है 22 मई को। अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता की थीम जो रही है वह समझौते से कार्यवाही तक जैव विविधता का पुनर्निर्माण रहा है। भारत में प्रधानमंत्री ने स्वच्छ भारत अभियान आधिकारिक रूप से प्रारंभ किया है गांधी जयंती पर। डायनासोर जीवाश्म राष्ट्रीय पार्क की स्थापना जिस जिले में की जाती है वह धार मध्य प्रदेश है। केंद्रीय सूक्ष्म क्षेत्र अनुसंधान संस्थान काजरी अवस्थित है जोधपुर में। Central arid zone research zone जो है आपका जोधपुर में। Indian Institute of Ecology and Environment अवस्थित है नई दिल्ली में। एगमार्क एक्ट भारत में लागू हुआ वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस में। विज्ञान का वह क्षेत्र जो कि एक बोरलाग पुरस्कार के रूप में जाना जाता है वह कृषि होता है। नेक्स्ट आता है भारत का जलीय प्रणाली प्राणी आपका जलीय गंगा नदी डॉल्फिन है। भारतीय मौसम विज्ञान परीक्षण के लिए जिनको गुब्बारों को भरने के लिए उपयोग किया जाता है वह हीलियम है। मानवीय जनसंख्या के श्रेष्ठतर जीवन यापन के लिए जो कदम सर्वाधिक महत्वपूर्ण है वह वनारोपण है। अगर किसी क्षेत्र का लैंडसेट आंकड़ा आज मिलता है तो उसके पश्चिम में स्थित क्षेत्र का आंकड़ा कब उपलब्ध होगा? उसी समय स्थानीय समय के अनुसार कुछ दिनों बाद। वह हरिकेन जिसे सन 2012 में यूएसए के उत्तर पूर्व और पूर्वी तटीय प्रांतों को दुष्प्रभावित किया था वह सैंडी था। अंतर्राष्ट्रीय पृथ्वी दिवस आपका 22 अप्रैल को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय पृथ्वी दिवस 2023 की मुख्य theme invest in our planet है। यह नए शास्त्रों के प्रादुर्भाव को रोकने के लिए रासायनिक उद्योग का अनुरक्षण करता है। यह राज्यों को रासायनिक आयुध के खतरों के विरुद्ध रसायन सहायता और संरक्षण प्रदान करता है। तो वह राष्ट्रीय आयुध निषेध संगठन इसके अंतर्गत आता है। इस समय एक सौ तिरानवे सदस्य देश हैं और जो विश्व की रासायनिक हथियारों से मुक्त करने के लिए प्रतिबद्ध है वह ओ है। विश्व की अंठानवे प्रतिशत जनसंख्या भूभाग रासायनिक कारखानों का प्रतिनिधित्व करती है ओपीसीडब्ल्यू के सदस्यों का। हरित भारत मिशन के उद्देश्यों में सर्वोत्तम रूप से वर्णित है वन आच्छादन की पुनर्प्राप्ति और संवर्धन करना, अनुकूलन या एडेप्टेशन या न्यूनीकरण या मिटिगेशन के संयुक्त प्रयासों को जलवायु परिवर्तन के लिए प्रत्युत्तर करना है। प्रतिष्ठित टाइलर पुरस्कार जिस क्षेत्र में दिया जाता है वह पर्यावरण सुरक्षा है। राजीव गांधी पर्यावरण पुरस्कार दिया जाता है श्रेष्ठतर योगदान के लिए स्वच्छ प्रौद्योगिकी एवं विकास के लिए। ग्लोबल 500 पुरस्कार प्रदान किया जाता है पर्यावरण प्रतिरक्षा के लिए। संयुक्त राष्ट्र के सर्वोत्तम पर्यावरण सम्मान चैंपियन ऑफ द अर्थ 2000 पुरस्कार 2022 के विजेता रहे हैं। लेबनान के आर्सेन पेरू के कॉन्स्टेंटिनो ओका चुटास, कैमरून की सेसली बिबियाने जेबिट, ब्रिटेन के सर पार्थ दास गुप्ता, भारत की डॉक्टर पूर्णिमा देवी बर्मन इसके प्रमुख पुरस्कार प्राप्त करता रहे। नेक्स्ट आता है आपका कि प्राकृतिक आपदा ह्रासीकरण का अंतर्राष्ट्रीय जो दशक है वह 1990 से 1999 रहा है। प्रत्येक मास के अंतिम शनिवार को स्वच्छ राष्ट्रीय स्वच्छ दिवस स्वच्छता दिवस मनाया जाता है सेरा लियोन में, जिसे मेगा डाइवर्स देश के रूप में जाना जाता है वह ऑस्ट्रेलिया है, जिसे डायनासोरस का कब्रिस्तान कहा जाता है वह मोंटाना है। नेक्स्ट आता है आपका कि इकोमार्क की योजना उन्नीस सौ इक्यानवे में उत्पादों को, ऐसे उत्पादों को खरीदने के लिए प्रोत्साहित करने हेतु आरंभित की गई थी जिनका पर्यावरणीय प्रभाव कम हानिकर हो। उपभोक्ता उत्पादों में इस योजना के अंतर्गत अधिसूचित है साबुन अपमार्जक, कागज एवं प्लास्टिक, सौंदर्य प्रसाधन एवं एरोसोल। भारत में पूर्व संवेष्टित वस्तुओं के संदर्भ में खाद्य सुरक्षा और मानक पैकेजिंग एवं विनिमय 2011 के अनुसार किसी निर्माता को मुख्य लेबल पर सूचना अंकित करना अनिवार्य है। संघटकों की सूची जिसमें संयोजी शामिल है और पोषण विषयक सूचना शाकाहारी एवं मांसाहारी इसके अंतर्गत आते हैं। मानव जनित जीवों का एक उदाहरण है फसली भूमि, जो भारतीय वैज्ञानिक यूनेप द्वारा फादर ऑफ इकोनॉमिक Ecology अभियंत है, वह कौन रहे हैं? एम एस स्वामीनाथन। यह क्रिया आधारित अनुसंधान जो कि शिक्षा एवं लोक जागरूकता के माध्यम से प्रकृति को बचाने का प्रयास करता है। यह आम जनता के लिए प्रकृति खोज यात्राओं, शिविरों का आयोजन एवं संचालन करता है। वह बम्बई नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी आता है। सदाबहार फल वृक्ष के अंतर्गत आता है आपका लोकाट है। मौसम अनुश्रवण युक्ति सोडार स्थापित किया गया है कैदगा और कलपक्कम में। देश में विंटर लाइन की प्राकृतिक परिघटना जिस नगर में दृश्यमान होती है वह मसूरी है। प्रायद्वीपीय भारत निम्न हिमयुगों में से जिस युग में हिमानीकृत हुआ है वह प्लेस्टोसीन हिमयुग है। नेक्स्ट आता है कि यदि आप ग्रामीण क्षेत्र से होकर गुजरते हैं तो आपको यह देखने को मिल सकता है कि अनेक प्रकार के पक्षी चढ़ने वाले पशुओं या भैंसों के पीछे पीछे चलते हैं। उनके घास के चलने से अशांत होने वाले कीटों के पकड़ते हैं। ऐसा पक्षी कौन सा है? वह साधारण मैना आता है। यह हिमालय के दक्षिण में उष्णकटिबंधीय एशिया में पाया जाने वाला पक्षी है, जिसका मुख्य आहार आर्द्रभूमि के छिछले जलीय स्थलों में पाई जाने वाली छोटी मछलियां होती हैं। यह चित्रित बलाक है या पेंटेड स्ट्रोक होता है। यह तिब्बत के पठार, भूटान, भारत के अरुणाचल प्रदेश, लद्दाख आदि में पाया जाता है। यह सर्वभक्षी जो पौधों की जड़ों, कंदमूल, आलू, कीड़े मकोड़े, मछलियां, मेढक, अनाज सभी कुछ खाता है, किंतु मुख्य रूप से कटाई के पश्चात खेतों में अन्न के अवशेषों को अपने आहार के रूप में प्रयोग करता है। यह काली गर्दन वाला सारस होता है, ब्लैक नेकेड क्रेन है। शीतोष्णकटिबंधीय वन, उष्णकटिबंधीय वन और शीतोष्णकटिबंधीय वन घास प्रदेश उष्णकटिबंधीय सवाना में से जिसकी औसत शुद्ध प्राथमिकता सबसे कम है वह आता है आपका शीतोष्णकटिबंधीय घास प्रदेश। भारत का सामुदायिक राष्ट्रीय सामुदायिक पार्क स्थित है, तो इसको बताना है, यह आपका कच्छ की खाड़ी में स्थित है। भीतरकनिका जिसे विश्व धरोहर स्थल सूची में शामिल किया गया है वह आपका उड़ीसा है। भारत के सबसे बड़े चरखे के संदर्भ में सही है कि इसका उद्घाटन नोएडा में हुआ है और यह इसका उपयोग किए हुए प्लास्टिक कचरे से बना हुआ है। यहाँ पर यह सेशन फिनिश होता है, जिसके अंतर्गत हमने अभी पर्यावरण एवं सतत विकास, पारिस्थितिकी, जैव विविधता, हरित गृह प्रभाव और जलवायु परिवर्तन, ओजोन संरक्षण, वन एवं वन्यजीव अभ्यारण्य एवं जैवमंडल रिजर्व, वैकल्पिक ऊर्जा, प्रदूषण, जल संरक्षण विविध, इन सबसे रिलेटेड सभी टॉपिक को फिनिश किया, जो कि पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी के सभी टॉपिक को कवर करता है। इससे बाहर आपका कोई क्वेश्चन आएगा नहीं। इस वीडियो को अगर आप बार बार देखते हैं, एक से दो बार ही देख लेंगे तो आपके क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चाहे वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।